Myself Rinkesh Kumar Gupta, Mathematics faculty at CLC Sikar. Today we will discuss next topic binomial theorem. आज बेटा अपन डिस्कस करेंगे JEE मेंस का नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है, प्रीवियस ईयर का Binomial Theorem. तो देखो इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाँ रीड करो सभी। If the fractional part of the number two की पावर 403 अपॉन 15 इज, मतलब आपको क्या बोला गया है कि 2 की पावर 403 को जब आप 15 से डिवाइड करोगे तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट बताना है। मतलब इस नंबर का क्या 15 से डिवाइड करोगे तो जो रिमाइंडर है ना उसको 15 से डिवाइड करना है, वो उसका फ्रैक्शनल पार्ट हो गया। मतलब आपको इसका क्वोशेंट और इसका क्या होगा रिमाइंडर, या क्वोशेंट नहीं ऐसे समझो उसको आप, सॉरी, कि 2 की पावर 403 अपॉन 15 का क्या बताना है फ्रैक्शनल पार्ट, वो किसके इक्विवेलेंट बोला गया है के अपॉन 15 के इक्विवेलेंट। तो आपको के की वैल्यू बतानी है। तो इसका मीनिंग क्या है कि 2 की पावर 403 को आप जब 15 से डिवाइड करोगे तो उसका जो रिमाइंडर है वो क्या होगा, क्या होगा ना, इधर भी तो क्या लिखा है के बाई फिफ्टीन। तो आपको क्या करना है, के का मीनिंग क्या है कि 2 की पावर 403 को 15 से डिवाइड करोगे तो आपको उसका क्या फाइंड आउट करना है, रिमाइंडर। अब देखो रिमाइंडर को फाइंड आउट कैसे करते हैं Binomial Theorem से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो कैसे करोगे आप। इसका जो न्यूमरेटर है उसको लिखो e इक्वल टू कितना है 2 की पावर 403। थोड़ा ढंग से समझना, 15 से डिवाइड करना आपको, तो क्या करो आप, ये 2 की पावर 403 को क्या करना है, इसको Binomial Theorem की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है, मतलब a प्लस बी है a माइनस बी की पावर n में, और उसमें 15 क्रिएट करोगे a प्लस बी है a माइनस बी में, जिससे क्या होगा जब उसका एक्सपेंशन अप्लाई करोगे ना, एक्सपेंशन ओपन करेंगे आप, तो सब में क्या कॉमन आ जाएगा 15। तो देखो कैसे करोगे, इधर आओ। सबसे पहले ये 403 है, आपको 2 को लाना है 15 प्लस समथिंग। तो एक बात बताओ, इसमें 2 की जगह अगर 16 हो, क्या हो 16, तो 16 को क्या लिख सकता हूं मैं 15 प्लस 1। एक बार दोबारा सुन लो, जब भी आपसे रिमाइंडर पूछे तो आप क्या करोगे, जो नंबर है उसको कन्वर्ट करना है a प्लस बी की पावर n या a माइनस बी की पावर n। और इसमें भी कंडीशन क्या है कि a और b में से ट्राई करो कि एक नंबर तो 1 होना चाहिए और सेकंड नंबर क्या होना चाहिए जिससे आप डिवाइड करते हो रिमाइंडर के लिए। तो देखो मैं क्या करूंगा, एक तो 15 लाना है अपन को ए और बी में और एक 1 लाना है, तो देखो 15 प्लस 1 क्या होता है 16, तो 2 की पावर 4 लेना है। तो एक काम करो, ये 240 ना, तो 2 की पावर 3 तो कर दो उसमें से सेपरेट, और 2 की पावर 400, क्यों किया 400, क्योंकि 400 से 4 को अपन कॉमन ले सकते हैं। तो ये क्या आ गया देखो, 8 ब्रैकेट में 16 की पावर 100। बोलो आया ना, जो मैंने बोला है उस बातों को सुनना ढंग से। तो 8 तो बाहर आ गया, और इसको क्या लिख सकता हूं बताओ सभी, 15 प्लस 1 की पावर 100। मैंने दो ही बात बोली थी आपको कि जो नंबर है ये वाला, इसको अपन को a plus B की पावर n या a minus B की पावर n में क्या करना बेटा, कन्वर्ट। और कन्वर्ट करते टाइम आपको दो बातें ध्यान रखनी है कि a और b में से एक नंबर तो बेटा वन होना चाहिए, मतलब ट्राई करो कि वन आ जाए, अदरवाइज उसको आगे सोल्व करना पड़ता है। और सेकंड जो नंबर है वो क्या होना चाहिए, जिससे आप डिवाइड करते हो उसको लाने की ट्राई करोगे। करके देखना आप क्वेश्चंस को ऐसे ही करना है। तो ये आ गया e इक्वल टू कितना, एट। चलो अब लगा दो उसमें a plus B की पावर n का फॉर्मूला, तो क्या लिखोगे बोलो, हंड्रेड सी जीरो फिफ्टीन की पावर हंड्रेड प्लस कितना, हंड्रेड सी वन फिफ्टीन की power ninety nine up to so on. और देखो लास्ट की दो टर्म बताता हूं। सबसे पहले लास्ट टर्म तो क्या आएगी बोलो, हंड्रेड सी हंड्रेड फिफ्टीन की पावर जीरो, और इससे जस्ट प्रीवियस टर्म क्या होगी बोलो बेटा, हंड्रेड सी नाइनटी नाइन कितना, फिफ्टीन। ये ध्यान रखना है, अपन को यूज करना है x प्लस वाई की पावर n का एक्सपेंशन। क्या होता है x प्लस वाई की पावर n का एक्सपेंशन, n सी जीरो x की पावर n माइनस जीरो y की power zero plus n C one x की power n minus one y की पावर वन। मतलब आपको जो x प्लस वाई की पावर n है इसकी जनरल टर्म यूज करनी है। सिग्मा क्या क्या होती है general term, n C R x की power n minus r y की पावर r। मतलब जब r को जीरो लोगे तो x की मैक्सिमम पावर क्या होगी, इसकी प्रीफिक्स इक्विवेलेंट, और बाद में तो कुछ नहीं करना, x की पावर को तो एक एक से कम करते चलो और y की पावर को वन वन से इंक्रीज करते चलो, और बस x और y की पावर का सम क्या आता है ऑलवेज, ये प्रीफिक्स आना चाहिए सबका, ठीक है। चलो ये जनरल टर्म का फॉर्मूला याद होना चाहिए। अब देखो अपन को क्या करना है, इसको 15 से डिवाइड करना है। तो देखो क्या होगा, इधर आओ, ये फर्स्ट से लेके सेकेंड लास्ट तक देखो सब में 15 कॉमन आ रहा है। क्या कॉमन आ रहा है, 15। देखो मैं क्या कर रहा हूं इस क्वेश्चन में, फर्स्ट से लास्ट में 15 कॉमन लेके, एक बार बताओ ये सारे एनसीआर है ना, तो दिस पार्ट की वैल्यू एक इंटीजर क्वांटिटी होगी, ये सारा पार्ट कैसा है, एक इंटीजर। तो फर्स्ट से लेके सेकंड लास्ट तक ये कैसा नंबर है, एक इंटीजर नंबर है, और ये भी आपका इंटीजर वन है, ये तो ऑलरेडी वन है, ठीक है। तो देखो इसमें से क्या करो, उस अंदर वाले पार्ट में से 15 तो लो कॉमन, 8 को ले जाओ अंदर, तो ये आ गया एट एम प्लस एट। बोलो हाँ है ना, मैंने क्या किया दोबारा सुनो, सॉरी गलत लिख दिए। आप क्या करो, 8 से मल्टीप्लाई कर दो फर्स्ट से लास्ट, और लास्ट को सेपरेट कर दो 8 से मल्टीप्लाई। अब तो आ गया समझ में, मैंने क्या किया है, 8 को मल्टीप्लाई किसी किया फर्स्ट टर्म से लेके लास्ट टर्म तक, और प्लस इससे मल्टीप्लाई करने पे तो 8 आ गया। अब ये जो फर्स्ट से लास्ट टर्म है, फर्स्ट से सेकेंड लास्ट टर्म, इन सब में कौन है, 15 कॉमन आ रहा है ना, तो उस 15 को आप बाहर लोगे और इसको अंदर ले जाओ तो उसको एक इंटीजर मान लो m, तो ये किस फॉर्मेट में आ गया, फिफ्टीन एम प्लस एट। तो देखो दोबारा सुनो, मैंने क्या किया, फर्स्ट से लास्ट को एट से मल्टीप्लाई किया, या एट इंटू फर्स्ट से लास्ट प्लस लास्ट टर्म को एट से मल्टीप्लाई किया। अब जो ये ब्रैकेट है इसमें ये वाली तो टर्म है ना फर्स्ट से लेके लास्ट तक, इन सारी टर्म में कौन कॉमन आ रहा है, फिफ्टीन। तो फिफ्टीन तो कॉमन लो, एट को अंदर ले जाओ, और एट को अंदर लेके जाओगे तो जो नंबर है उसको मैंने नया नाम दे दिया एम। तो ये आ गया, मतलब ये जो नंबर है आपका ये किस टाइप का होगा, फिफ्टीन एम टाइप का प्लस एट। अब आप इस नंबर को किससे डिवाइड करोगे, फिफ्टीन से। तो जब आप इसको फिफ्टीन से डिवाइड करोगे तो इसका क्वोशेंट तो आ गया एम और इसका रिमाइंडर कितना आ गया एट। तो अपन से यही बोला था ना, तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या आ गया, के बाय फिफ्टीन, तो के कितना आ गया से बोलो एट। तो मतलब इनडायरेक्टली आपको सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है इसका रिमाइंडर। तो सिंपल क्वेश्चन है, बस ये मेथड फिक्स है कि जिस नंबर को डिवाइड करना है जिससे भी आप क्या करो, उसमें उस ए की पावर एन को कन्वर्ट करोगे ए प्लस बी की पावर एन में, और ए प्लस बी की पावर एन में कन्वर्ट के लिए क्या करना है, ए और बी को टू पार्ट में स्प्लिट करना है, उस नंबर को टू पार्ट में स्प्लिट करना है, ए प्लस बी और ए माइनस बी में। उसमें क्या ध्यान रखना है, ट्राई करो कि ए और बी में एक नंबर तो वन आना चाहिए और सेकंड नंबर क्या आना चाहिए जिससे आप क्या करते हो उसको डिवाइड, बस। चलो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अगला क्वेश्चन देखो बेटा, सेकंड क्वेश्चन क्या है, the coefficient of t की power four in the expansion of this part. इसके एक्सपेंशन में आपको टी की पावर फोर का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना था। देखो क्या करो, ये एक्सपेंशन क्या है, सबसे पहले काम करो इस क्यूब इसका सेपरेट अप्लाई कर दो, तो वन माइनस टी की पावर सिक्स का क्यूब और अपॉन में क्या आएगा वन माइनस टी की पावर थ्री, इसको भी न्यूमेटर में ले आओ आप, तो माइनस थ्री आ गया ना। अब आपको उसमें से क्या लेना है, taking the coefficient of t की पावर फोर। अब एक बात बताओ, आपको टी की पावर फोर का कोफिशिएंट लेना है, ये क्या है टी की पावर सिक्स, तो जब आप इस ब्रैकेट में से टी की पावर फोर का कोफिशिएंट लोगे तो वो ओनली वन ही आएगा ना, क्योंकि जब इसका क्यूब करोगे तो a cube plus b cube minus three a b square up to so on. तो जब ये पावर टी फोर से ग्रेटर है तो इसका क्यूब करोगे, मतलब इसको ओपन करोगे तो ये वाली पावर तो और ग्रेटर होगी ना टी फोर से, तो इसमें से तो कुछ मिलने वाला नहीं है। मतलब इससे जो क्वेश्चन मिलेगा आपको टी की पावर फोर, फोर का जो कोफिशिएंट तो वन हो जाएगा ना। सिंपल सी बात क्या है कि जो भी एक्सपेंशन गिवन हो आपको और जिसका क्या निकालना कोफिशिएंट, जैसे इसमें टी की पावर फोर का कोफिशिएंट चाहिए तो उससे ग्रेटर वाली पावर को तो जीरो में शिफ्ट कर दो आप, क्योंकि उससे तो आपको टी की पावर फोर का क्या नहीं मिलेगा कोफिशिएंट, उससे तो ग्रेटर पावर का कोफिशिएंट मिलेगा, तो इसको तो रिमूव कर दो उसमें से, तो क्वेश्चन क्या रहेगा, ये तो वन हो गया ना। तो वन माइनस टी की पावर माइनस थ्री और taking the coefficient of t की पावर फोर। इसमें से आपको टी की पावर फोर का क्या लेना है, कॉफिशिएंट। तो अब देखो कैसे करोगे। अब इसके लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला है जिसको रिमेंबर दिस, ये सबने पढ़ा होगा कि वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन में एक्स की पावर आर का कॉफिशिएंट, क्या वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन में एक्स की पावर आर का कॉफिशिएंट क्या होता है बेटा, ये फॉर्मूला है, इसको रट लेना सभी, n plus r minus one C r. क्या आता है बोलो, n plus r minus one C r. ये क्या है, वन माइनस एक्स की पावर एन में एक्स की पावर आर का कॉफिशिएंट। ये फॉर्मूला बहुत यूजफुल है, इसको जनरली Binomial Theorem के अंदर पढ़ाया जाता है और इसका सबसे ज्यादा यूज आता है परमुटेशन कॉम्बिनेशन में। जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन में पढ़ते हैं लास्ट पार्ट मल्टीनोमियल थ्योरम, उसमें बहुत यूज है इसका। तो ये फॉर्मूला आप याद करो, ऐसे तीन चार फॉर्मूले उनको सबको याद रखना है। वन माइनस ऐसे देखो ये, चलो तो देखो इसमें एन कितना है, इसमें एन कितना है, ये एन है और ये इसका आर है। तो ये माइनस को मत लेना, माइनस का जो यूज था ना वो तो इसके फॉर्मूले के डेरिवेशन में आ चुका है, ध्यान रखना, ठीक है। चलो तो इसमें क्या फॉर्मूला लगाओगे आप, एन प्लस एन का मीनिंग तो थ्री लेना है, प्लस आर का meaning four minus one C four, तो कितना आ गया six C four, six C four का मतलब सिक्स सी टू, तो सिक्स फाइव अपॉइंट टू, तो कितना आ गया फिफ्टीन आंसर आ गया। बोलो हाँ है ना, तो क्या आंसर आएगा इसका, सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको एक फॉर्मूला यूज करना था इसमें जो आप सब याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ध्यान रखना। और Binomial Theorem में तो इसका यूज बहुत कम है, इसका मेन यूज है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में। चलो बेटा उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या देखो, if the third term in the binomial expansion of this part equals to two five six zero then possible values, then possible value of x। मतलब जिसके एक्सपेंशन में आपको थर्ड टर्म गिवन है टू फाइव सिक्स जीरो, तो आपको x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखो कैसे, पहली बात तो ध्यान रखना x के अंदर पॉजिटिव होगा क्योंकि लॉग के अंदर आ रहा है x, ठीक है ना। चलो तो देखो इधर आओ सभी, आपको कोई भी एक्सपेंशन गिवन है लेट a प्लस बी की पावर n, और उसमें आपको कोई भी टर्म इस एक्सपेंशन में आपको एनी टर्म का मतलब कोई भी टर्म फाइंड आउट करनी है, तो आप जनरल टर्म का फॉर्मूला क्या होता है टी आर प्लस वन, इसका मीनिंग क्या है आर प्लस वन है टर्म का फॉर्मूला क्या लिखते हैं बोलो, एन सी आर ए की power n minus r into y की पावर आर। ये रिमेंबर दिस, ये जनरल टर्म का फॉर्मूला है। तो एक काम करो, आपसे क्या पूछा गया है, आपको थर्ड टर्म गिवन है T three equal to क्या गया मैंने third term T three equal to कितनी, टू फाइव सिक्स जीरो। तो टी थ्री को लिखो आप पहले टी टू प्लस वन, क्योंकि जो जनरल टर्म का फॉर्मूला है वो टी आर का फॉर्मूला नहीं है, वो टी आर प्लस वन का। तो टी आर प्लस वन में, तो टी थ्री में आर का मीनिंग क्या है, इसमें टू है, ध्यान रखना थ्री मत यूज करना इसको, टू फाइव सिक्स जीरो। चलो तो इसके एक्सपेंशन में लिखो T two plus one term क्या होगी, तो फाइव सी आर, क्या लिखा था फॉर्मूला लिखा था एन सी आर एक्स की power n minus r into y की पावर है। ये किसमें था, एक्स प्लस वाई की पावर एन में एक्सपेंशन का जनरल टर्म का फॉर्मूला है। T r plus one term कौन सी टर्म देता है, T r plus one th term. चलो तो आ जाओ सभी, तो आर इसमें टू है, ध्यान रखना। तो फाइव सी टू, एक्स का मीनिंग कितना है बोलो वन, सॉरी इसमें फर्स्ट टर्म तो वन है ना, तो वन की पावर समथिंग इज वन, और ये आ गया एक्स की power log x base five की पावर कितनी, आर, आर का मीनिंग टू, बोलो यस, इक्वल टू टू फाइव सिक्स जीरो। सबसे पहले आप इसमें general term T three term लिखो क्या होगी। अब तो इसको सोल्व करके आपको क्या फाइंड आउट करना है, एक्स। देखो फाइव सी टू की वैल्यू क्या होती है टेन, तो टेन से जीरो कैंसिल, तो क्या आ गया x log x base, sorry गलत कर दिया, टू बेस एक्स है ना, log of two base x, क्या लिखना था, लॉग ऑफ का होल स्क्वायर इक्वल टू आ गया टू फिफ्टी सिक्स। देखो टू फिफ्टी सिक्स का मीनिंग क्या पता है, टू की पावर एट, टू की पावर टेन का मीनिंग एक हजार चौबीस, टू से डिवाइड करोगे तो पांच सौ बारह, मतलब टू की पावर नाइन, और पांच सौ बारह को दोबारा डिवाइड करोगे तो कितना आता है, पांच सौ बारह को आप दो से डिवाइड करके देखो, सही है कि दो सौ छप्पन, एक सेकंड रुकना, दो पच्चीस गुना पचास, हाँ ठीक सही है। तो ये आ गया टू की पावर एट, सिंपल। अब टू को स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर रूट ले लो आप, तो क्या आ गया एक्स की power log of two base x equal to two की पावर फोर का मीनिंग सिक्सटीन, या टू की पावर फोर ही रखो, चलो ये आ गया टू की पावर फोर। एक्स फाइंड आउट करना है तो देखो ये पावर में आ रहा है ना एक्स में, तो इसका टेकिंग बोथ साइड लॉग, आप दोनों तरफ क्या लोगे लॉग, और बेस में क्या लेना है टू लेना है आपका। तो देखो जब इसका लॉग लोगे तो देखो क्या आ गया लॉग ऑफ, चलो मैं इसी के अंदर ले लेता हूं, एक लाइन बच जाएगी मेरी, ये टू की पावर फोर था ना, इसका जब बोथ साइड लॉग लोगे आप तो देखो इसके आगे लॉग लगा दो आप ऐसे यूं, और इधर भी क्या लगा दोगे लॉग टू बेस, सही है ना। तो देखो ये लॉग का नंबर है तो ये पावर तो जाएगी मल्टीप्लाई में, तो क्या गया ये log two base x log two base x, तो आ गया लॉग टू बेस एक्स का होल स्क्वायर, बोलो यस, इक्वल टू क्या जाएगा बेटा ये फोर आगे आ गया और log two base two one हो गया, तो ये आ गया log two base x का whole square equal to four. Then again square root लोगे तो log two base x आ गया बेटा प्लस माइनस टू, तो x क्या आ गया बोलो टू की पावर प्लस माइनस टू। तो सोल्व करने पे आ गया या तो x four होगा प्लस लेने पे और माइनस लेने पे आ गया वन बाई फोर। तो इसने यही पूछा क्वेश्चन में देन पॉसिबल वैल्यू, तो इसकी टू पॉसिबल वैल्यूज हैं फोर एंड वन बाई फोर। तो व्हाट अपने पास ऑप्शन क्या गिवन है वन बाई फोर, सिंपल। तो आपको क्या करना था, थर्ड टर्म गिवन थी तो टी थ्री लिखो, जनरल टर्म से टी टू प्लस वन के फॉर्मूले से आप ये वैल्यू लिखो, फाइव सी टू टेन तो कैंसिल, टू की पावर फिफ्टी सिक्स का मीनिंग टू की पावर एट, स्क्वायर रूट लोगे तो फोर आ गया, मतलब टू की पावर फोर। उसके बाद मैंने दोनों साइड लॉग लिया क्योंकि ये x की पावर में लॉग आ रहा है, तो लॉग लेने से क्या आ गया लॉग टू बेस x का square equal to four, then log two base x plus minus two, तो x आ गया two four and one by four. चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या बोला गया है, sigma i equal to one से twenty, twenty C I minus one upon twenty C I plus twenty C I minus one का cube equal to k by twenty one, then k equal to. चलो करते हैं सॉल्व। देखो कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, I equal to one है ना। सबसे पहले क्या करो आप, इस न्यूमेटर और डिनोमिनेटर में क्या कॉमन लो, twenty C I minus one. तो twenty C I minus one जब कॉमन लोगे आप तो क्या आ गया वन अपॉन कितना, twenty C I upon twenty C I minus one plus one. ये ऐसा क्यों किया गया वो देखो सब मेरी तरफ पहले, ऐसा इसलिए किया गया है, देखो अब आई की जगह आर मान लो तो फॉर्मूला बन गया ना twenty C R upon twenty C R minus one का एक फॉर्मूला होता है वो सबको आना चाहिए, N C R upon N C R minus one. क्या होता है N C R upon N C R minus one का formula, N minus R plus one upon R. Remember this, ये जितने फॉर्मूले बताए जा रहे हैं सब याद होने चाहिए। N C R upon N C R minus one का फॉर्मूला क्या होगा, N minus R plus one upon R. मैं प्रॉपर लिख देता हूं दोबारा, N C R upon N C. और देखो ऐसे याद करो उसको आप, सिंपल सा है, इन दोनों का प्रीफिक्स सेम है, ये आर है तो ये आर माइनस वन, मतलब ये फाइव है तो ये एक कम होना चाहिए इससे, फोर आ गया ना, मतलब ऊपर आर ये ग्रेटर ये लेस है, ये फाइव है तो ये फोर, ये सिक्स है तो ये फाइव। और क्या लिखना है, prefix minus this is R, ये आर नहीं है ये वाला आर, जैसे ये सी फाइव और सी फोर है तो आर आपका कितना है फाइव, तो N minus suffix sorry prefix minus suffix plus one upon suffix, ये लिखना है, है ना। थोड़ा ध्यान रखो कैसे भी अपने अकॉर्डिंग। तो इसको सोल्व करने पे देखो क्या गए, Sigma I equal to one से ट्वेंटी, इस पे क्यूब भी लगाना था, तो कितना जाएगा देखो, किया जाएगा, देखो मैं इसको अलग से बता देता हूँ ना, एन को तो लेना है ट्वेंटी और आर की जगह लेना आई, तो क्या आ गया देखो twenty minus I plus one upon I, ये सुनो तो ये और प्लस वन अलग से करना है, ये लो सब कुछ बताता हूँ मैं आपको अलग से। प्लस वन तो आई आई इधर चला गया ना, तो कितना आ गया ओनली ट्वेंटी वन आ गया ना, मतलब ट्वेंटी वन अपॉन आई आ गए। बोलो हाँ है ना। आप सबसे पहले इसकी जगह क्या लिखोगे, twenty minus I plus one upon I और plus one this part. I को एलसीएम लिया आपने तो आई से आई कैंसिल, तो ये आ गया ट्वेंटी वन अपॉन आया, तो ट्वेंटी वन अपॉन आई ये वाला पार्ट है, तो उसका रेसिप्रोकल लोगे तो क्या आ गया आई अपॉन ट्वेंटी वन का क्यूब, तो आई क्यूब, आई का क्यूब और वन बाय ट्वेंटी वन का क्यूब तो मैंने बाहर ले दिया। बोलो कोई डाउट है इसमें किसी को? ठीक है, सिंपल हो गए। अब तो कुछ नहीं है, ये क्या है, वन लेने पे one cube plus two cube plus twenty cube, मतलब वन से लेके ट्वेंटी के क्यूब का सम फाइंड आउट करना है। तो क्या फॉर्मूला था, direct simple one by twenty one का क्यूब, कौन सा formula, n into n plus one by two का होल, सॉरी वन से लेके एन के क्यूब का सम क्या होता है बेटा, n into n plus one by two का होल स्क्वायर, तो i into i plus one का होल स्क्वायर, और आई की जगह क्या रखना है, twenty into twenty one upon two का होल स्क्वायर, तो कितना जाएगा बताओ सभी। तो इसको सोल्व करो, चलो करते हैं सोल्व, और क्या है। हम्म, ये तो टेन आ गया, टेन का स्क्वायर तो हंड्रेड हो गया, और ट्वेंटी वन का स्क्वायर तो ये आ गया हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी वन, ठीक है ना। चलो अब क्वेश्चन ने क्या बोला गया है कि ये हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी वन किसकी इक्विवेलेंट है, के वाई ट्वेंटी वन की इक्विवेलेंट, तो इक्वल टू लिखोगे के वाई ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन कैंसिल, तो इससे के क्या आ गया हंड्रेड। तो इसने ये पूछा था देन के इक्वल टू, तो इसका क्या आंसर होगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था, बस मेन पार्ट क्या था इसमें, सबसे पहले मैंने twenty C I minus one common लिया, तो ये आ गया twenty C I upon twenty C I minus one, मतलब N C R upon N C R minus one का फॉर्मूला यूज करो, उसको सोल्व करोगे तो कुछ ये ब्रैकेट वाला पार्ट क्या आ गया था, आई आई अपॉन ट्वेंटी वन का क्यूब, तो ट्वेंटी वन का क्यूब तो बाहर आ गया, तो कितना आ गया था वन बाय ट्वेंटी वन का cube, sigma I equal to one से ट्वेंटी आई क्यूब, तो आई को वन टू थ्री पुट करोगे तो क्या आ गया वन से लेके ट्वेंटी के क्यूब का सम, तो एक से लेके एन नंबर के क्यूब का सम क्या होता है n into n plus one by two, तो इसमें आप एन की जगह पुट कर दो ट्वेंटी। चलो चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा अपन क्या है। The positive value of lambda for which the coefficient of x square in the expansion of this part, इसके एक्सपेंशन में आपको एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना गिवन है 720, तो आपको लैम्डा की क्या फाइंड आउट करनी है पॉजिटिव वैल्यू। तो इधर सुनो, आपको इस कंप्लीट पार्ट में एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट फाइंड आउट करना है। तो देखो इसके अंदर क्या हो रहा है बेटा, ये जो बाइनोमियल एक्सपेंशन है इसमें एक्स स्क्वायर ऑलरेडी मल्टीप्लाई है ना, तो जब एक्स स्क्वायर ऑलरेडी मल्टीप्लाई है और इस कंप्लीट में से आपको क्या लेना है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, तो फिर बताओ इस बाइनोमियल एक्सपेंशन में से किसका कोएफिशिएंट फाइंड आउट करोगे, एक्स की पावर जीरो का, मतलब टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। किसका, टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। तो आपको क्या लिखना है कि root x plus lambda upon x square की पावर टेन में क्या लिखना है, एक्स की पावर जीरो। मतलब जब भी किसी बाइनोमियल एक्सपेंशन में आपको एक्स से क्या करनी है, इंडिपेंडेंट टर्म को क्या करना है फाइंड आउट, तो उसका क्या प्रोसीजर है, सबसे पहले लिखते हैं अपन उसकी general term T R plus one term. क्या लिखोगे, इसकी जनरल टर्म लिखोगे टी आर। ये एक रेगुलर क्वेश्चन है जो आता रहता है एग्जाम में कि जब भी आपसे बाइनोमियल एक्सपेंशन में क्या पूछना चाहता है वो उसकी कांस्टेंट टर्म या एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म। तो सबसे पहले आप क्या करो, उसकी लिखो T R plus one term. तो देखो उसकी T R plus one term क्या होगी, ten C R root x की पावर कितनी, एन माइनस आर, तो टेन माइनस आर, और ये आ गया लैम्डा अपॉन एक्स स्क्वायर की पावर ऑफ आर. बोलो किसी को डाउट है क्या? अब ये जो जनरल टर्म है, इस जनरल टर्म का मीनिंग क्या है, आर को जीरो लोगे तो फर्स्ट टर्म होगी, टू वन लेने पे second term up to so on. तो आपको इस जनरल टर्म में एक टर्म कौन सी है, एक्स से इंडिपेंडेंट, मतलब उसमें एक्स की पावर क्या होनी चाहिए, जीरो। तो आप क्या करो, इस जनरल टर्म को प्रॉपर फॉर्मेट में लिखो। प्रॉपर फॉर्मेट का मीनिंग क्या है, इसमें एक्स की सारी पावर को एक साथ लिखो आप। एक्स की ऑल पावर को एक साथ लिखने के बाद उस एक्स की पावर को क्या लाना है, जीरो ही तो लाना है आपको। तो जब आप एक्स की पावर को जीरो लिखोगे तो उससे फाइंड आउट हो जाएगा आर की वैल्यू क्या होगी। तो चलो उसको लिखते हैं अपन। तो टी आर प्लस वन क्या आ गया बोलो बेटा, टेन सी आर लैम्डा की पावर are, सब कुछ सेपरेट कर देता हूं मैं, लैम्डा की पावर are, और इससे तो आ गया एक्स की पावर, ये रूट एक्स है ना, तो बाई टू आ गया, एक्स की power ten minus R by two, और इससे क्या आ गया एक्स की पावर टू आर, तो न्यूमीटर में जाके आ गया एक्स की पावर माइनस टू आर। अब इन दोनों एक्स को भी एक साथ आप अरेंज कर दो तो क्या आ गया बोलो, टेन सी आर, ठीक है बेटा, लैम्डा की पावर आर इंटू एक्स की पावर टू से मल्टीप्लाई तो आ गया टेन माइनस कितना फाइव आर बाई टू। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? अब ये आपकी जनरल टर्म को मैंने प्रॉपर फॉर्मेट में लिख दिया। जब भी जनरल टर्म से कुछ भी क्वेश्चन करना है, एक्स से इंडिपेंडेंट टर्म पूछे या find the coefficient of x square x cube up to so on, तो आप सबसे पहले उसकी जनरल टर्म लिखो, और उसमें जो x है, जो भी वेरिएबल है, उसकी ऑल पावर को एक साथ आप अरेंज करोगे। तो देखो ये फिक्स मेथड है, ऐसे करो आप। तो देखो ये आ गया ना एनसीआर, ये कांस्टेंट और ये x की, देखो x की ऑल पावर को आपने एक साथ अरेंज कर दिया। अब आपसे जो भी पूछता वो कर सकते हो। मैं पूछता कि find the coefficient of x की पावर फोर, तो इसको फोर के इक्वल कर दो, क्योंकि ये पावर फोर आनी चाहिए, तो आपको आर पता चल जाएगा। तो अभी आपको क्वेश्चन में क्या करना है, एक्स की पावर जीरो, मतलब ये पावर क्या करनी है जीरो, तो इसको जीरो करोगे आप तो आर कितना जाएगा बताओ, टू आ गया ना। मतलब आर को टू लेने पे ये तो एक्स की पावर जीरो, तो ये कौन सी टर्म मिलेगी, कांस्टेंट टर्म, यस और नो। तो आर को टू पुट करने पे इसे कांस्टेंट टर्म क्या आ गई बेटा, ten C two lambda square. और ये जो कांस्टेंट टर्म है, मतलब इस कंप्लीट में तो आपसे पूछा था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो इस कंप्लीट में एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट के लिए आप क्या करोगे, दिस पार्ट में निकालोगे कांस्टेंट टर्म। तो इसकी कांस्टेंट टर्म क्या है, ten C two into lambda square, और ये वैल्यू किसके इक्विवेलेंट है, सेवन ट्वेंटी। तो क्या आ गया देखो, लैम्डा स्क्वायर इक्वल टू, हाँ टेन सी टू की वैल्यू पता है क्या होती है, ten C two ten nine by two forty five. तो सेवन ट्वेंटी को कर सकते हैं फोर्टी फाइव से डिवाइड करना रे, तो फाइव वन सही लिखा है कि देखना, फोर्टी फाइव माइनस करो बारह में से पांच के सात, पांच दो सत्ताईस, और ये कितनी बार जाएगा देखो, पांच, हाँ छह बार चला गया ना, सिक्स इंटू फाइव जीरो, तीन चौबीस और तीन सत्ताईस। तो सेवन ट्वेंटी को फोर्टी फाइव से डिवाइड करने पे क्या आ गया, सिक्सटीन आ गया। तो इससे लेमडा क्या आ गया, प्लस माइनस फोर, क्या आ गया बोलो, lambda equal to plus minus four. But आपको लेमडा की कौन सी वैल्यू फाइंड आउट करनी है अभी क्वेश्चन में, पॉजिटिव वैल्यू, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बट केयरफुली करो क्वेश्चन को, ध्यान रखना इस बात को। चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन is, next question क्या है पढ़ो सभी। हाँ, if sigma this part equal to K fifty C twenty five then K equal to, मतलब सिंपल सी बात है, सिग्मा को आपको सॉल्व करना है। क्या करना है, सिग्मा को सॉल्व। तो देखो कैसे करना है, ये ध्यान रखना है। जब भी सिग्मा के के अंदर जो एनसीआर की टर्म है, सिंगल टर्म हो या डबल, डबल टर्म हो, आप सबसे देखो सिंगल टर्म है फिर तो अपन डायरेक्ट भी कर सकते हैं। जो बाइनोमियल कोफिशिएंट की जो स्टैंडर्ड रिजल्ट उनको आप याद रखोगे, N C zero plus N C one plus N C two dot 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 N C N, इसकी वैल्यू क्या होती है, टू की पावर एन। सी जी देखो प्रीफिक्स तो सबका एन है और सफिक्स कहां से स्टार्ट हो रहा है, जीरो से लेके प्रीफिक्स का मतलब एन तक। तो N C zero plus N C one plus इनको बोलते हैं बाइनोमियल कोफिशिएंट एनसीएन। इसका सम क्या होता है, टू की पावर एन। अगर आपको क्या करना है, इसमें प्लस माइनस लगा दिया, C zero minus C one plus C two minus C three, तो इसका सम क्या होता है, जीरो। ये पता होना चाहिए, चार रिजल्ट है। और इवन बाइनोमियल कोफिशिएंट का सम, इवन का मतलब C zero plus C two plus C four plus C six dot dot dot, इसकी वैल्यू क्या होती है, टू की पावर एन माइनस वन। और सिमिलरली ऑड बाइनोमियल कोफिशिएंट मतलब C one plus C three plus C five, इसका सम भी क्या होगा, टू की पावर एन माइनस वन। तो ये चारों फॉर्मूले सबको पता होने चाहिए। तो अब देखो इस क्वेश्चन में क्या करना है आपको, तो जब भी बाइनोमियल कोफिशिएंट सिंगल दे रखे हो तो फिर तो वो चार में से कोई ना कोई फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। उसके मेथड है काफी सारे जो आपने सबने पढ़े होंगे। अभी क्या करना है देखो, इसमें टू बाइनोमियल कोफिशिएंट मल्टीप्लाई में है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, क्वेश्चन को करने के दो मेथड है। एक तो मेथड है कोफिशिएंट से सॉल्व कर सकते हैं और एक उसको प्योरली Binomial Theorem के फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। तो अभी तो मैं बाइनोमियल से कर देता हूं, वो सिंपल हो जाएगा उससे आपके लिए। Sigma r equal to zero से ट्वेंटी फाइव, आप इसमें यूज करो एनसीआर का फॉर्मूला, तो कितना आ गया देखो, फैक्टोरियल फिफ्टी अपॉन फैक्टोरियल कितना, fifty minus r into factorial. बोलो किसी को डाउट है क्या, इंटू कितना आ गया, इसको भी ओपन करो, factorial fifty minus r upon कितना एनसीआर, तो twenty five minus r into this minus this twenty five. देखना कोई गलती तो नहीं है इसमें, इसका भी वैल्यू इसकी इक्विवेलेंट है, वो बाद में कर देना सब, उससे क्या मिल जाएगा आपको। अब देखो इसमें हो क्या रहा बेटा, ये वाला पार्ट तो कैंसिल आउट हो गया ना, ठीक है, सिंपल। तो देखो रिमेनिंग पार्ट क्या गया, sigma r equal to zero से twenty five factorial fifty upon factorial twenty five और इंटू आ गया कितना, factorial twenty five minus r into factorial r. Simple. इधर समझो करना कैसे क्वेश्चन को। एनसीआर का मीनिंग क्या होता है, factorial n upon factorial n minus r into factorial. तो देखो डिनोमिनेटर में फैक्टोरियल एन माइनस आर और आर है, तो न्यूमीटर में क्या आना चाहिए, फैक्टोरियल एन। क्यों? क्योंकि इससे इसमें कन्वर्ट हो जाएगा एनसीआर में। तो इधर सुनो, ये तो कांस्टेंट है, ये आ रहा है ट्वेंटी फाइव माइनस आर का फैक्टोरियल इंटू आर, तो इधर अगर मल्टीप्लाई में आ गया ट्वेंटी फाइव का फैक्टोरियल, तो किसका फॉर्मूला बन गया, factorial n upon factorial n minus r into factorial, this is twenty five C R. तो आप क्या करो, इसको फैक्टोरियल ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई भी करोगे और डिवाइड, तो डिवाइड करने पे स्क्वायर हो गया ना, बोलो हाँ है ना।
सिंपल। इतना लिखने के बाद देखो इधर आओ, ये वाली चीज पता है क्या है, इसका मीनिंग क्या है, factorial 50 upon factorial 25 into factorial 25, this is 50 C 25। Open करके देख लो आप, दिख जाएगा सबको। ये क्या आ गया, 50 सी 25। बोलो हाँ है ना। सिग्मा क्या है, सिग्मा आर इक्वल टू 0 से 25 और this is 25 C R. तो फाइनली कितना आ गया देखो, 50 सी 25। हाँ भाई, आर को 0 लोगे तो क्या आ गया, 25 C zero plus 25 C one plus कितना, 25 सी 25। तो मैंने यही बताया था ना आपको भी कि प्रीफिक्स तो सबका सेम है और सफिक्स 0 से स्टार्ट होके प्रीफिक्स से जा रहा है, मतलब C zero plus C one plus C twenty five, तो इसकी वैल्यू क्या होती है, 2 की पावर एन। तो क्या आ गया, 2 की पावर 25। तो 50 सी 25 2 की पावर 25। बोलो कोई डाउट? ये वैल्यू आपको किसकी इक्विवेलेंट है, के ऑफ this part. तो 50 सी 25 से कैंसिल हो गया, तो के क्या आ गया, 2 की पावर 25। तो इस टाइप से क्वेश्चन को आपको क्या करना था, सोल्व करना है। बोलो किसी को डाउट है क्या? एक बार दोबारा समझ लो। सबसे पहले क्या करो, दोनों को एनसीआर के फॉर्मूले से आपने ओपन किया, ओपन करने से ये वाला पार्ट कैंसिल, तो कितना रह गया, फैक्टोरियल 50 अपॉन फैक्टोरियल 25, और डिनोमिनेटर में ये दोनों टर्म्स हैं आपकी। तो मैंने क्या किया, इसको फैक्टोरियल 25 से मल्टीप्लाई और डिवाइड, तो डिवाइड करने पे स्क्वायर आ गया, और ये किसका फॉर्मूला बन गया, एनसीआर का। तो कितना आ गया, सिग्मा आर इक्वल टू 0 से 25, 25 सी आर, और इसका मीनिंग क्या है, factorial 50 upon factorial 25 factorial 25, this is 50 C 25। आपने सिग्मा ओपन किया तो ये वैल्यू क्या है, 2 की पावर एन। चलो तो सिंपल क्वेश्चन था ये। उसके बाद अपन देखते हैं next question is the value of R for which this part is maximum. ये जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट के मल्टीप्लाई का समेशन है, ये वाला पार्ट क्या होना चाहिए, मैक्सिमम। तो बताओ आर की वैल्यू क्या हो सकती है। अब देखो सबसे पहले आपको इस बाइनोमियल कोएफिशिएंट के मल्टीप्लाई के समेशन को क्या करना है, सॉल्व। तो सुन लो सभी, जब भी बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई में हो तो उसको सॉल्व करने का मेथड क्या है, ये पावर 20 है ना इसका प्रीफिक्स, तो सबसे पहले आप लिखो x 1 प्लस एक्स की पावर 20 का एक्सपेंशन, तो कितना आएगा ये 20 C zero plus twenty C one x plus dot dot dot. देखो कहीं बीच में ऐसे भी आ रहा होगा ट्वेंटी सी आर एक्स की पावर are, इसके जस्ट बाद कौन आएगा, देखो इसके जो सफिक्स है वो इंक्रीज करते हैं, तो इसके बाद आएगा twenty C R plus one x की पावर आर प्लस वन, तो इससे जस्ट प्रीवियस टर्म क्या होगी, twenty C R minus one x की power R minus one. Again क्या करो, इसी एक्सपेंशन को दोबारा लिख दो आप, तो twenty C zero plus twenty C one x plus dot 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 twenty C r minus one x की power r minus one plus twenty C r x की power r dot dot dot. ये प्रोग्रामिंग चलती रहेगी। अब आपको करना क्या, देखो ट्वेंटी सी आर के साथ लाना ट्वेंटी सी जीरो। तो देखो मैं क्या करता हूं, इस ट्वेंटी सी जीरो को इस ट्वेंटी सी आर से मल्टीप्लाई करोगे, मतलब दिस पार्ट को दिस पार्ट से मल्टीप्लाई करने पे क्या आ गया, twenty C zero twenty C r x की पावर आर, बोलो हाँ है ना। उसके बाद दिस पार्ट के लिए जब दिस पार्ट को आप इसकी प्रीवियस टर्म से मल्टीप्लाई करोगे दिस पार्ट से, तो क्या आएगा, twenty C r minus one twenty C one again x की पावर आर. सेम इस दिस पार्ट को इसकी प्रीवियस टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो वो हो जाएगा twenty C r minus two twenty C two x की पावर आर. मतलब इधर से इंक्रीज करना है इधर से डिक्रीज करना है। तो इसमें हो क्या रहा है कि जो इक्वेशन है फर्स्ट एंड सेकंड, ये लेट फर्स्ट इक्वेशन है और ये लेट आपकी सेकंड इक्वेशन है। तो जब फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को मल्टीप्लाई करोगे, सुनना बात को ढंग से, पहले आप देखो वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी का एक्सप्रेशन और अगेन लिखा आपने वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी का एक्सपेंशन और multiplying equation first and second. आप क्या करो, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है। क्यों? क्योंकि मल्टीप्लाई करने से ही तो बेटा बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई में आ सकते हैं ना। अब मल्टीप्लाई करने के बाद देखो क्या होगा, इसमें टोटल टर्म है ट्वेंटी प्लस वन और इसमें भी कितनी ट्वेंटी प्लस वन, मतलब इक्कीस इक्कीस टर्म है दोनों में। तो इनके मल्टीप्लाई में टोटल टर्म क्या होंगी, ट्वेंटी वन का, इसका मतलब चार सौ इक्कीस जो भी है। बट आपको रिक्वायरमेंट किसकी है, दिस पार्ट की। तो देखो इसमें क्या होगा, जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे और राइट साइड में मल्टीप्लिकेशन में, भाई देखो लेफ्ट साइड में तो क्या आ गया वन प्लस एक्स की पावर फोर्टी, और राइट साइड में आपके पास ये आती रहेंगी सारी टर्म ऐसे, ये सारी टर्म कितनी चार सौ इक्कीस टर्म है। अब राइट साइड में आपको लाना क्या है, दिस पार्ट. ये वाला पार्ट कब आया था अभी बताया था ना, जब दोनों के मल्टी, जब राइट साइड में जब दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो उसमें जो x की पावर r का कोफिशिएंट है, क्या है बेटा, राइट साइड में बहुत इक्वेशन के जो मल्टीप्लाई है उसके राइट साइड में x की पावर r का कोफिशिएंट कितना आया था, twenty C zero twenty C r twenty C one twenty C r minus one. मतलब दोनों के मल्टीप्लाई में राइट साइड में x की पावर r का जो कोफिशिएंट है वो क्या होगा, ये क्वेश्चन होगा। क्या होगा, x की पावर का कोफिशिएंट क्या होगा, ये क्वेश्चन होगा। उसके बाद एक बात और सुन लो, आप और किसी भी टर्म को इनके अलावा मल्टीप्लाई, इनको और इनको मल्टीप्लाई मत करो, बाकी किसी को किसी से मल्टीप्लाई करके देख लो आप, उसमें कभी भी क्या नहीं आ रहा होगा x की पावर r का कोफिशिएंट। तो यही तो बात हुई थी ना कि राइट साइड में टोटल टर्म है 421 और उन 421 में x की देखो उसमें कांस्टेंट टर्म भी आएगी 421 के अंदर, x की टर्म भी प्रेजेंट होंगी, एक्स स्क्वायर की टर्म भी प्रेजेंट होंगी, एक्स क्यूब की टर्म भी प्रेजेंट होंगी, और x की मैक्सिमम पावर क्या है 20 टू 20, x की पावर 40 की टर्म प्रेजेंट होगी। आपको क्या लाना है, उन सभी पावर में x की पावर r का कोफिशिएंट, तो उसमें x की पावर r का कोफिशिएंट क्या आएगा राइट साइड में, ये क्वेश्चन आ जाएगा आपका। तो राइट साइड में x की पावर r का कोफिशिएंट कितना है, ये क्वेश्चन है। तो फिर लेफ्ट साइड में भी आप क्या करोगे, इसमें दोनों के मल्टीप्लाई में both side taking the coefficient of x की पावर r। क्यों? क्योंकि x की पावर r का जब कोफिशिएंट लोगे तो राइट साइड में तो अपना क्वेश्चन आ गया और वो किसके इक्वल हो जाएगा, लेफ्ट साइड के इक्वल। तो क्या लिख दोगे आप कि क्वेश्चन ई इक्वल टू कितना, फोर्टीन सी आर। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? ये फिक्स है, दोनों आपको जो फाइंड आउट करना है ना उसके करस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाई करो तो आपको उससे पता चल जाएगा कि x की पावर क्या आने वाली है। रिमेनिंग किसी भी टर्म को किसी से मल्टीप्लाई करोगे ना तो x की पावर r उसमें प्रेजेंट नहीं होगा, वो पावर या तो r प्लस वन होगी या r माइनस वन होगी या एक्स स्क्वायर होगी, अप टू सो होगी। तो इन दोनों क्या, तो लिखना क्या है इसमें, multiplying equation first and second and taking the coefficient of x की power r in both side. ये कब लिखा है मैंने, पहले देखा था कि हाँ मल्टीप्लाई करने पे x की पावर r कि x की पावर क्या मिल रही है अपन को, ठीक है। उसके बाद मैंने लिखी बात कि multiplying equation first and second and taking the coefficient of x की पावर r in both side. तो राइट साइड में तो x की पावर r क्या होगा, ये क्वेश्चन आ गया e, और राइट लेफ्ट साइड में क्या आ गया फोर्टी सी आर। अब ये इसका समेशन आ गया, इसका क्या समेशन आ गया फोर्टी सी आर। अब ये वाला पार्ट क्या लाना है मैक्सिमम, तो भैया एनसीआर की वैल्यू मैक्सिमम कब होती है, एन अगर इवन है, एन क्या इवन, तो बाइनोमियल कोएफिशिएंट की वैल्यू मैक्सिमम क्या होती है एन सी एन बाई टू। तो बताओ आर क्या आएगा, एन बाई टू इज फोर्टी, तो फोर्टी सी ट्वेंटी इसकी वैल्यू क्या होगी मैक्सिमम। तो उसने यही तो पूछा था ना, देन आर इज, तो आर कितना आ गया ट्वेंटी आ गया ना, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा सेकंड। बोलो कोई डाउट है क्या? तो ऐसे करना था क्वेश्चन। तो एक तो मेथड हो गया ये। तो जब भी बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई में हो तो एक बार लिखो आप वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी का कोएफिशिएंट या वन प्लस एक्स की पावर एन का, और अगेन लिखना वन प्लस एक्स की पावर एन का। बस एक बात और सुन लो सभी, कुछ क्वेश्चनों में तो दोनों बार वन प्लस एक्स की पावर एन का लिखना है, और कुछ क्वेश्चन में क्या करना है, पहले तो लिखो वन प्लस एक्स की पावर एन का और बाद में लिखो एक्स प्लस वन की पावर एन का। ये आपको क्वेश्चन को देखने से पता चलेगा। ये मैंने किया हुआ था क्वेश्चन, इसलिए मेरे को पता था कि ऐसे करना है। अदरवाइज आपको देखना पड़ता है कि दोनों में सेम एक्सपेंशन लिखना है कि एक बार वन प्लस एक्स लिखना है कि एक बार एक्स प्लस वन, ठीक है ना, ध्यान रखना इस बात को। तो एक मेथड तो ये हो गया, और इसी क्वेश्चन को करने का एक सेकंड मेथड है, और वो शॉर्टकट मेथड क्या है वो सुन लो सभी, इधर आओ। इन दोनों को देखो, इनके प्रीफिक्स का मल्टी समेशन क्या फोर्टी, इधर भी फोर्टी, इधर भी फोर्टी और इधर भी फोर्टी, और इनका जो सफिक्स है उनका समेशन क्या आर, आर, आर और आर। तो फिक्स है क्वेश्चन में, तो प्रीफिक्स का समेशन तो आ रहा फोर्टी सी और सफिक्स का समेशन आर आ रहा है, तो फोर्टी सी आर ही आएगा हमेशा, फिक्स है, ठीक है ना। तो आप शॉर्टकट से भी कर सकते हो, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन इज, The sum of real values of x for which the middle term in the expansion of this part equal to 5670। Question का मीनिंग क्या है कि जो आपको बाइनोमियल एक्सपेंशन गिवन है इसमें जो इसकी मिडिल टर्म है उसका कोएफिशिएंट कितना है 5670। तो आपको जो x की वैल्यू फाइंड आउट करोगे आप इसको सोल्व करने से, तो उन सभी वैल्यूज का क्या फाइंड आउट करना आपको सम। ठीक है, तो चलो करते हैं इसको, सिंपल क्वेश्चन है। तो देखो सबसे पहले बात करोगे कि कोई भी एक्सपेंशन गिवन है तो मिडिल टर्म को कैसे फाइंड आउट करोगे आप। तो इसके दो केसेज हैं कि n अगर आपका ये जो पावर है x प्लस y की पावर n में n belongs to even, n आपका इवन है तो नंबर, सिंपल सी बात क्या है, x प्लस y की पावर n में नंबर ऑफ टर्म्स क्या होती है बेटा n प्लस वन। तो n अगर इवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी ऑड, और नंबर ऑफ टर्म्स ऑड है तो expansion has only one middle term, और वो वैल्यू किसके इक्विवेलेंट होती है t n by two plus one के इक्विवेलेंट। और अगर n आपका इवन है, n आपका ऑड है तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी इवन, और नंबर ऑफ टर्म्स आपकी इवन है तो then expansion has two middle term, एक तो क्या होगी t n by t n plus one by two and next is t n plus three by two. ठीक है, चलो तो अभी तो आपके क्वेश्चन में जो n है ये क्या है, एक इवन नंबर है, तो नंबर ऑफ टर्म्स ऑड होंगी तो मिडिल टर्म सिंगल होगी बेटा, और वो कौन सी होगी middle term t four plus one, क्योंकि n को एट पुट करोगे तो क्या आ गया टी फाइव, तो जो टी फाइव टर्म है वो क्या है इसकी मिडिल टर्म है। तो अपन को क्या करना है, टी टी फाइव को क्या लिखोगे t four plus one, t four plus one. इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या? तो जब भी आपको बाइनोमियल एक्सपेंशन में क्या फाइंड आउट करनी मिडिल टर्म, तो ये डिपेंड्स ऑन एन। तो एन इस क्वेश्चन में आपका इवन था, तो number of terms is odd, then this expansion has only one middle term और this is t n by two plus one. तो देखो इसमें करते हैं इसको सॉल्व, तो क्या जाएगा ये eight C four x cube upon three की पावर एन माइनस आर, तो ये फोर आ गया, और नेक्स्ट भी क्या आ जाएगा आपका फोर। ठीक है बेटा, ये वैल्यू आपको गिवन है फाइव सिक्स सेवन जीरो। तो इसको सोल्व करने से आपको क्या करना है, x की वैल्यूज को बेटा फाइंड आउट करना है। तो चलो इसको अपन सोल्व करते हैं। तो देखो एट सी फोर को सोल्व करो सेपरेट, तो क्या जाएगा factorial eight upon factorial four into factorial four. तो फैक्टोरियल फोर से फोर कैंसिल करो तो क्या आ गया eight seven six five upon twenty four, ये थ्री टाइम्स कैंसिल, और थ्री आने के बाद सॉरी फोर टाइम्स, फोर के बाद ये टू आ गया, तो सेवन फाइव टू सेवेंटी आ गया। कितना आ गया सेवेंटी, और ये देखो कितना आ गया, न्यूमेटर में क्या आएगा थ्री की पावर फोर, और डिनोमीटर में भी आ गया थ्री की पावर फोर, तो, तो कैंसिल हो गया ना भाई। न्यूमेटर में क्या आएगा थ्री की पावर फोर, और डिनोमीटर में भी क्या आ गया थ्री की पावर फोर, तो थ्री की पावर फोर से थ्री की पावर फोर क्या होगा कैंसिल। इसके बाद न्यूमेटर में क्या आ गया एक्स की पावर ट्वेल्व और डिनोमीटर में एक्स की पावर फोर, तो फाइनली आ गया एक्स की पावर ट्वेल्व में से four eight equal to five six seven zero. तो चलो उसको सॉल्व कर दो, तो x की पावर एट, जीरो से तो जीरो कैंसिल हो गया, तो ये आ गया एट्टी वन। x की पावर एट आपका एट्टी वन है, तो x की power four is nine, x square is three और एक्स स्क्वायर थ्री, तो x आ गया बेटा प्लस माइनस रूट थ्री। तो x की जो वैल्यू जो है वो क्या है, प्लस माइनस थ्री, तो इनका सम क्या होगा, जीरो। तो उसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ। और सिंपल सी बात है, इसी के बाद खत्म है यार। x की पावर एट एटी वन है, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट आंसर x क्या आएगा, प्लस माइनस समथिंग। क्या आएगा, प्लस माइनस समथिंग, एक प्लस में तो दूसरा माइनस में, तो सम क्या आ जाएगा, जीरो आपका, ठीक है। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था। तो बस आपको मिडिल टर्म पता होनी चाहिए कि मिडिल टर्म को कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो डिपेंड्स ऑन एन। उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ ये ठीक क्वेश्चन है। लेट एस एन आपको गिवन है one plus Q plus Q square plus dot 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 Q की पावर है। इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, वन टू थ्री से एन प्लस वन टर्म में ध्यान रखना है। ऐसे ही आपको टी एन गिवन है, where Q is a real number, Q not equal to one, if hundred C one plus hundred C two S one plus hundred and one C hundred and one S hundred equal to alpha T की पावर हंड्रेड। तो देखो क्या करना है इस क्वेश्चन में, इन्होंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी इसमें, ये प्लस के बाद डॉट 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 लगाना चाहिए था। क्या लगाना चाहिए था, डॉट डॉट डॉट। ध्यान रखना इस बात को, क्या लिखना है, hundred C one plus hundred C two S one plus dot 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 hundred C one C hundred and one S hundred. ठीक है बेटा, ये बीच में प्लस डॉट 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 लगाएगा, ठीक है। चलो तो अब देखो उसको क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व अपन। सिंपल क्वेश्चन है अदरवाइज। सबसे पहले तो एस गिवन है आपको, तो देखो जो एस एन गिवन है ये क्या एक जीपी है, तो जीपी के समेशन का फॉर्मूला क्या होगा, यह जाएगा S N equal to A bracket में आर की power N minus one upon R minus one. तो ए तो इसका वन है, आर क्या इसका क्यू, तो क्यू की पावर आ गया बेटा N plus one minus one upon R minus one. ठीक है, ये आ गया आपका S N. After that T N क्या, देखो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, ये वन है ना, तो वन से एन और ये एक्स्ट्रा टर्म वन है, तो टोटल टर्म भी इसमें क्या है एन प्लस वन। अगेन ये जीपी की टर्म है, ठीक है, तो जीपी की टर्म है तो अगेन टी एन का फॉर्मूला क्या लिखोगे बोलो, इसको मैं इधर ले देता हूं, यह जाएगा टी एन इक्वल टू कितना, ए का मीनिंग वन, तो R Q plus one by two की पावर एन, या फिर एक काम करते हैं इसको प्रॉपर सॉल्व करता हूं मैं एक बार स्पेस के लिए, इधर लिख देते हैं। देखो इससे एस एन तो आ गया था बेटा क्यू की power N plus one minus one upon Q minus one. Similarly बेटा इससे टी एन क्या होगा बोलो, T N equal to same procedure, A तो इसका वन है फर्स्ट टर्म, तो आर क्या है Q plus one by two की power n plus one minus one upon Q plus one by two minus one, ठीक है, इतना आ गए। अब एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो आप, फिर उसके बाद सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। तो देखो इससे टी एन क्या आ जाएगा, देखो इसको सेपरेट करोगे तो क्या आ गया, क्यू प्लस वन की पावर एन प्लस वन और एलसीएम लोगे तो टू की power n plus one upon में क्या आ गया, देखो एक तो आ गया इसका एलसीएम टू की पावर एन प्लस वन और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा क्यू माइनस वन और एक टू से एक टू कैंसिल, तो कितना जाएगा ये आप सोल्व करो आराम से, ये आ जाएगा फाइनली। ठीक, सीधी बात ये, ये आपका आ गया टी एन, ये एस एन आ गया टी एन। हाँ, अब क्या पूछा गया आपसे, hundred C one plus hundred and one, sorry hundred and one C one plus hundred and one C two S one plus hundred and one, ये बीच में इसको लिखना चाहिए plus hundred one C three S two dot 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 और दिस इज लास्ट टर्म, ठीक है, ये डॉट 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 लगाना भूल गया इसमें, ठीक है ना। हाँ, तो अब इस सीरीज की वैल्यू गिवन है आपको अल्फा टी हंड्रेड, तो बताओ अल्फा की वैल्यू क्या होगी। तो अपन तो एक काम करते हैं, एल एच एस को सोल्व करके टी हंड्रेड की फॉर्मेट में इसको कन्वर्ट करते हैं। तो देखो सभी कैसे करना है सोल्व, तो चलो वैल्यू पुट कर दो, या एक काम करते हैं hundred C one, hundred and one C one as it is, left part को सोल्व करते हैं अपन, hundred and one C one plus next is hundred one C two. हाँ, एस वन का मीनिंग क्या होगा, एन को जब आप वन लोगे, क्या लोगे, एन को वन, तो क्या आ गया Q square minus one upon Q minus one, क्या आ गया बोलो, Q square minus one upon Q minus one plus next term क्या होगी इसकी, hundred and one C three, hundred and one C three, this is S two, S two की वैल्यू क्या होगी, Q Q minus one upon Q minus one plus dot dot dot. एक लास्ट टर्म और लिख दो सभी, क्या है लास्ट टर्म बोलो, hundred and one C hundred and one और एस हंड्रेड का मीनिंग क्यू की पावर हंड्रेड एंड वन अपॉन ये आ गया क्यू माइनस वन। बोलो हाँ है ना, एस को आप एन को हंड्रेड लोगे तो क्या आ गया, क्यू की power hundred one minus one upon Q minus one. अब अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि सॉल्व करना कैसे, इसको टी हंड्रेड की फॉर्मेट में आपको कन्वर्ट करना है। तो देखो बेटा सभी, इसमें किसी को डाउट है क्या, ये आपको एक एक्सपेंशन गिवन था, hundred C one, hundred C two S one, S one के लिए एन को आपने वन पुट किया, हंड्रेड सी थ्री एस टू के लिए एन को टू पुट करोगे, up to last term is hundred and one C hundred one और एस हंड्रेड, एस हंड्रेड में एन को पुट करोगे आप हंड्रेड। अब देखो इसको सोल्व कैसे करना है, देखो सबके डिनोमिनेटर में आ रहा है क्यू माइनस वन, बस एक क्यू माइनस वन इधर रिक्वायरमेंट है ना, तो इस क्यू माइनस वन को आप ले लो एलसीएम। तो देखो क्या आ गया, hundred one C one Q minus one plus hundred and one C two Q square minus one plus hundred one C three Q की पावर थ्री माइनस वन और last is hundred and one C hundred one hundred one C hundred one Q की power one zero one minus one, ठीक है। और सबका एलसीएम क्या आ गया, क्यू माइनस वन, ये ध्यान रखना इसको। या फिर एक काम करते हैं, इसको अपन समेशन ई लेट कर देते हैं। तो क्या किया मैंने, जो इसका एलसीएम लिया था ना कितना, क्यू माइनस वन, उसको मैं इधर लिख देते हैं ताकि स्पेस थोड़ा बच जाएगा अपने पास, ठीक है। चलो अब देखो, तो इसका कार्यक्रम तो खत्म हो गया, अभी बाद में बता देना मेरे को जरूरत पड़े तो एस का मीनिंग क्या था। ये अपने टी एन लिख दिया ना, इस टी एन को एक काम करता हूँ मैं सेपरेट साइड में लिख देता हूँ कहीं। इसमें टी एन का मीनिंग क्या था, क्यू प्लस वन की power n plus one minus, या फिर एक काम करो ना, आपको राइट साइड में टी हंड्रेड आ रहा है ना, तो टी हंड्रेड की वैल्यू लिख दो साइड में कि टी हंड्रेड की वैल्यू क्या है इसमें। टी हंड्रेड के लिए एन को आप क्या पुट करोगे हंड्रेड, तो क्या जाएगा ये, बोलो सभी। तो इससे आ गया T hundred equal to Q plus one की पावर हंड्रेड वन माइनस टू की power hundred and one upon two की पावर हंड्रेड इंटू, ये आपका टी एन आ गया, ठीक है। ये टी हंड्रेड की वैल्यू लिख दी, बाद में एस एन और टी एन को हटा दो, उसका कोई यूज नहीं था, वो मैंने आपको क्वेश्चन में करके दिखा दिया, ठीक है। अब देखो इसको सोल्व कैसे करना अपन को, तो दिस पार्ट इक्वल टू, देखो सभी इसको इससे मल्टीप्लाई करो, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, मतलब जो क्यू वाला पार्ट है ना इसको सेपरेट कर दो, और minus hundred C one minus hundred C two minus hundred C three dot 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 minus hundred and one C hundred and one. तो देखो कितना आ गया बेटा ये hundred and one C one Q plus hundred and one C two Q square dot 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 last is बोलो बेटा hundred and one C hundred and one Q की पावर हंड्रेड एंड वन। तो देखो ये कंप्लीट सीरीज बन चुकी है, बट इसमें रिक्वायरमेंट किसकी है बोलो सभी, हंड्रेड सी जीरो की। किसकी रिक्वायरमेंट है बोलो, hundred and one C zero add करना और सब्ट्रैक्ट। तो देखो ये वन प्लस एक्स की पावर हंड्रेड एंड वन का एक्सपेंशन हो गया, ये किसका एक्सपेंशन हो गया, वन प्लस क्यू की पावर हंड्रेड एंड वन का। तो चलो इसको देखते हैं अपन, ये आपका टी हंड्रेड था, इसको याद रखना। माइनस, माइनस वाली टर्म क्या होगी बोलो, hundred and one C one plus hundred one C two dot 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 last is कितना, Hundred one C hundred and one. अब मैं अगली स्टेप में डायरेक्ट लिखूंगा इसको, तो थोड़ा समझना आप केयरफुली। ये क्या था, लेफ्ट साइड था Q minus one into E. देखो इसमें आप क्या करोगे, हंड्रेड वन सी जीरो ऐड कर दो और इधर hundred one C zero subtract करोगे आप। तो देखो hundred one C zero plus hundred C one, hundred and one C one Q plus dot dot dot, तो किसका एक्सपेंशन हो गया, वन प्लस क्यू की पावर हंड्रेड एंड वन का। क्या आ गया बोलो, वन प्लस क्यू की पावर हंड्रेड एंड वन माइनस, या आपने hundred and one C zero minus किया तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन, तो माइनस वन आ गया। ऐसे ही अगले में क्या होगा, देखो इसमें भी क्या करना है, देखो ये वन से लेके हंड्रेड वन तक जा रहा है, तो इसमें भी आप क्या करोगे, hundred and one C zero add करोगे और ये सब्ट्रैक्ट करोगे। तो ऐड करोगे तो क्या बन गया, टू की पावर हंड्रेड एंड वन, टू की पावर हंड्रेड वन, और ये भी क्या आ गया, माइनस वन। बोलो इसमें किसी को डाउट है? ये माइनस माइनस प्लस वन से प्लस माइनस वन कैंसिल, तो फाइनली इससे इक्वल टू क्या आ गया बोलो बेटा, क्यू प्लस वन की पावर हंड्रेड वन माइनस टू की power hundred and one upon Q minus one. ये आपका जो लेफ्ट साइड में एक्सपेंशन गिवन था उसकी वैल्यू आ चुकी है। और ये एक्सपेंशन क्वेश्चन ने किसके इक्वल बोला था, equal to alpha times of T hundred. T hundred की वैल्यू क्या बोलो, क्यू प्लस वन की पावर हंड्रेड एंड वन माइनस टू की power hundred and one upon two की पावर हंड्रेड ब्रैकेट में क्यू माइनस वन। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? तो देखो सभी ये जो पार्ट है ये इससे कैंसिल आउट हो गया ना, तो अल्फा आ गया टू की पावर हंड्रेड, इससे क्या आ गया अल्फा इक्वल टू टू की पावर। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको एक्सपेंशन को प्रॉपर सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या किया आपने, क्यू एन फाइंड आउट किया। क्यू एन के लिए क्या करना था, जो राइट साइड है वो एक जीपी थी जिसमें नंबर ऑफ टर्म थी एन प्लस वन, तो उससे क्यू एन क्या आ गया, सॉरी एस एन, एस एन क्या आ गया था, क्यू की power n plus one minus one upon Q minus one. ऐसे ही एक टी एन गिवन था आपको, क्या गिवन था बेटा, टी एन। तो टी एन के लिए आपने अगेन जीपी का फॉर्मूला यूज किया, तो आपको टी एन फाइंड आउट किया आपने। उसके बाद क्या करना था, जो एक एक्सप्रेशन गिवन था hundred and one C one plus hundred one C two S one up to so on, तो इसमें आप क्या करो S one S two S hundred की वैल्यू पुट की। अब आपको इसको सॉल्व करना, तो आप क्या करोगे, इसको ई लेट करके क्यू माइनस वन से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे सबका एलसीएम सेम आ गया।
तो ई क्यू माइनस वन और दिस पार्ट आ गया ये। उसके बाद क्या करो, ये जो प्लस वाली टर्म उनको एक साथ कर दो और माइनस वाली टर्म को एक साथ किया। ये दिखना चाहिए आपको कि इससे बेनिफिट क्या है। तो जो आपने माइनस टाइम्स किया, इसमें क्या किया आपने, hundred one C zero add किया और सब्ट्रैक्ट, तो किसका फॉर्मूला बन गया ये, C zero plus C one plus C two plus C N, two की पावर एन का। सिमिलरली इसमें भी क्या किया आपने, hundred one C zero add किया और सब्ट्रैक्ट किया, तो ये भी किसका फॉर्मूला बन गया, टू की power n minus one, sorry ये बन गया वन प्लस क्यू की पावर एन का एक्सपेंशन हो गया, ठीक है। उसके बाद आपने इसको सिंप्लीफाई किया तो ई आ गया, और ये जो ई की वैल्यू थी, मतलब जो लेफ्ट पार्ट की वैल्यू थी, किसके इक्विवेलेंट गिवन थी, अल्फा टी हंड्रेड। तो आपका जो टी एन था उससे आपने टी हंड्रेड की वैल्यू को फाइंड आउट किया और इस टी हंड्रेड की वैल्यू को अल्फा टी हंड्रेड में पुट किया, तो उससे अल्फा आ गया टू की पावर हंड्रेड। तो इसका देखो करेक्ट आंसर क्या होगा, एक सेकंड सॉरी, टू की पावर हंड्रेड, इसका आंसर जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है बेटा, क्या आएगा, फोर्थ ऑप्शन। बोलो किसी को डाउट है क्या? उसके बाद चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। लेट x प्लस टेन की power fifty plus x minus ten की power fifty equal to a naught plus a one x plus a two x square dot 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 a fifty x square fifty for all x belongs to R, then a two upon a naught. आपको एक एक्सपेंशन गिवन है जो किसकी इक्विवेलेंट है, a naught plus a one x plus a two x square up to so on, और ये x की ऑल वैल्यू को क्या करता है, सेटिस्फाई। ये x की ऑल वैल्यू के लिए डिफाइंड है आपका जो एक्सपेंशन है। Then a two upon a naught की वैल्यू को आपको फाइंड आउट करना है। देखो कैसे करोगे, सबसे पहले अपन क्या करते हैं, इसमें ए नॉट की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो ए नॉट की वैल्यू के लिए क्या करना है, देखो बेटा, ये जो एक्सपेंशन गिवन है आपको लेफ्ट और राइट, ये x की ऑल वैल्यू को क्या करता है, सेटिस्फाई। तो बताओ x की ऑल वैल्यू को सेटिस्फाई करता है तो x इक्वल टू जीरो को क्या करेगा, सेटिस्फाई। मैंने इसमें x को जीरो क्यों पुट किया है, क्योंकि x को जब जीरो पुट करोगे तो देखो ये सारी टर्म तो किसमें चली जाएंगी, जीरो में, तो ओनली आपके पास ए नॉट आ जाएगा, ओनली क्या जाएगा, ए नॉट. तो आप क्या करोगे इसमें put x equal to zero, तो x को जीरो लेने पे आ गया a naught equal to twice of, ये देखो टेन की पावर फिफ्टी और माइनस टेन की पावर फिफ्टी is also ten की पावर फिफ्टी, तो ट्वाइस ऑफ टेन की पावर फिफ्टी। आफ्टर दैट आपको फाइंड आउट करना है ए टू। तो ए टू के लिए देखो क्या करोगे, इसका आप करोगे टू टाइम डिफरेंशिएशन। ये जो एक्सपेंशन गिवन है लेफ्ट इक्वल टू राइट, इसका क्या करोगे, टू टाइम डिफरेंशिएशन। क्यों करना है देखो, जब एक बार करोगे तो ए नॉट इसमें गायब हो गया, तो क्या रह जाएगा, a one plus two a two x plus three a three x square up to so on. तो अभी भी देखो x को जीरो पुट करोगे आप तो किसकी वैल्यू मिलेगी, ए वन की, बट अपन को क्या निकालनी है, ए टू। तो आप एक बार और करोगे तो ए वन जीरो में चला गया क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन जीरो आ गया, तो क्या आ जाएगा two a two plus six a three x, और अब x को जीरो लेने पे ये सारी टर्म तो किसमें चली जाएंगी, जीरो में, तो सीधा आ गया टू ए टू, ठीक है, बोलो कोई डाउट। तो इसका क्या करना है, टू टाइम्स डिफरेंशिएशन, तो चलो कर देते हैं अगेन। तो वन टाइम करोगे तो क्या आ गया, a one plus two a two x plus three a three x square plus dot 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 equal to, इसका करोगे तो क्या आ गया, फिफ्टी एक्स प्लस टेन की power forty nine plus fifty x minus ten की पावर फोर्टी नाइन। तो देखो फिफ्टी तो कॉमन आ गया सीधा सब दोनों में, तो ये आ गया एक्स प्लस, या चलो बाद में ले लेना कॉमन, fifty into x plus ten की पावर फोर्टी नाइन, ठीक है बेटा, plus again fifty x minus ten की पावर फोर्टी नाइन, ये हो गया वन टाइम। अब इसका नेक्स्ट अगेन डिफरेंशिएशन करो तो ए वन का जीरो, तो क्या आ गया बोलो, two a two plus six a three x plus dot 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 equal to कितना आ गया बोलो, फिफ्टी इंटू फोर्टी नाइन, और इधर भी आ गया फिफ्टी इंटू फोर्टी नाइन, तो ये तो ले लो कॉमन आप, तो फिफ्टी इंटू फोर्टी नाइन को कॉमन लोगे तो क्या रह गया ब्रैकेट में बोलो, एक्स प्लस टेन की पावर फोर्टी एट प्लस कितना बेटा, एक्स माइनस टेन की पावर फोर्टी एट, बोलो कोई डाउट, सॉरी ये फाइनल आ गया आपका। अब इसमें अगेन क्या पुट करना है, put x equal to zero, इसमें आप अगेन x को जीरो पुट करोगे, आप क्या पुट करोगे, x को जीरो, इसमें पुट करना आपको लेफ्ट और राइट में, तो x को जीरो पुट करने पे क्या आ गया बोलो, two a two equal to ten की पावर फोर्टी एट और टेन की पावर फोर्टी एट, तो ट्वाइस ऑफ टेन की पावर फोर्टी एट, तो टू से टू कैंसिल करते हैं साथ के साथ, तो टू से टू को जब कैंसिल करोगे आप तो फाइनली कितना आ गया बोलो, a two equal to fifty forty nine ten की पावर फोर्टी एट। अब आपको क्वेश्चन में फाइंड आउट क्या करना था, a two by a naught, तो a two upon a naught क्या आ गया देखो, ए टू की वैल्यू क्या थी, फिफ्टी फोर्टी नाइन टेन की power forty eight upon twice of ten की पावर फिफ्टी, इसको कैंसिल करोगे तो क्या आ गया, टेन की पावर टू हंड्रेड, ये टू ट्वाइस बार कैंसिल तो टू इंटू टू फोर, तो फाइनली आ गया फोर्टी नाइन बाई फोर। बोलो कोई डाउट इसमें किसी को? तो फोर्टी नाइन को जब आप फोर्टी नाइन बाई फोर, ठीक है, तो फोर्टी नाइन को फोर से डिवाइड करो तो क्या आ गया, twelve point ten two five. तो देखते हैं इसका कौन सा आंसर करेक्ट है, फोर्थ आंसर आ गया, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था, इजीली कर सकते हैं इसको सॉल्व अपन। तो ए नॉट के लिए तो क्या करो, डायरेक्ट एक्स को जीरो पुट कर दो बोथ साइड, और ए टू के लिए क्या करोगे, इसका two time differentiation, again x को क्या पुट करना था इसमें जीरो, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, a ratio of fifth term from the beginning to the fifth term from the ending in the binomial expansion of this part. मतलब आपको इस बाइनोमियल एक्सपेंशन में स्टार्टिंग से फिफ्थ टर्म और एंडिंग से फिफ्थ टर्म का क्या फाइंड आउट करना है, रेशो। तो देखो आपको स्टार्टिंग से लिखनी है टी फाइव, टी फाइव का मतलब टी फोर प्लस वन टर्म। तो टी आर प्लस वन का फॉर्मूला क्या होगा, एन सी आर एक्स की power N minus R Y की पावर आर। जो आपके जनरल टर्म का फॉर्मूला है टी आर प्लस वन, ये स्टार्टिंग से होता है बेटा। किससे? जब भी आपको स्टार्टिंग से एनी टर्म लिखनी है तो आप किसका फॉर्मूला यूज करोगे, टी आर प्लस वन। उसके बाद अगर आपको किसी भी बाइनोमियल एक्सपेंशन में एंडिंग से एनी टर्म को लिखना है तो आप क्या करोगे, फॉर्मूला तो टी आर प्लस वन का यूज करो, क्योंकि एक ही फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। आप क्या करो, जो एक्सपेंशन में ये जो एक्स और वाई हैं इनको कर दोगे इंटरचेंज विद साइन। क्या करना है, इनको दोनों को इंटरचेंज करना है आपको विद साइन। इनको विद साइन आप क्या करोगे, इंटरचेंज। तो चलो करते हैं इसको सोल्व कैसे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो क्या करोगे आप, इसकी लिखोगे स्टार्टिंग से टी फिफ्थ टर्म। तो टी फिफ्थ टर्म क्या होगी बोलो, टेन सी आर, इसमें फोर है ना, तो टेन सी आर एक्स की पावर टेन माइनस आर, मतलब टू की पावर वन बाई थ्री की power six into one upon two dot three की पावर वन बाई थ्री की पावर फोर आ गया, ठीक है। इसमें किसी को डाउट है क्या? ये आ गई स्टार्टिंग से T four plus one term. ऐसे ही अब आप लिखोगे एंडिंग से फिफ्थ टर्म, इसको डैश लगा देता हूं मैं। एंडिंग से फोर्थ टर्म में क्या करोगे, same formula ten C four but this is x और दिस इज वाई. इसको वाई लेट कर दो, सॉरी इसको एक्स लेट कर दो, इसको वाई, मतलब आपको एक्सपेंशन में एक्स को वाई से प्लेस कर, इंटरचेंज कर दो एक्स और वाई को, बट विद साइन करना है, प्लस है तो प्लस के साथ और माइनस है तो माइनस के साथ। तो देखो नेक्स्ट क्या आ गया, अगेन ये एक्स हो गया ना इस बार, तो वन अपॉन टू इंटू थ्री की पावर वन बाई थ्री की होल पावर क्या होगी इस बार सिक्स, और ये आ जाएगा टू की पावर वन बाई थ्री की पावर आ गया फोर। अब आपको इनका क्या फाइंड आउट करना है, रेशो। तो देखो रेशो के लिए कैसे करोगे, सिंपल हो जाएगा, अब कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले स्टार्टिंग से टी फिफ्थ का फॉर्मूला यूज करो, टी फिफ्थ टर्म, और एंडिंग से टी फिफ्थ टर्म। तो स्टार्टिंग के लिए तो सीधा टी आर प्लस वन का फॉर्मूला यूज करो, एन सी आर एक्स की power N minus R into Y की पावर आर. और लास्ट के लिए क्या करोगे, पहले एक्सपेंशन में एक्स और वाई को इंटरचेंज करना है विद साइन, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, बीच में प्लस आ रहा था, अगर माइनस हो तो माइनस को भी। अब आपको इसका लेना है रेशियो, तो देखो रेशियो कैसे लोगे, ऐसे। तो देखो टेन सी फोर से तो ten C four cancel out हो गया ना, और इधर देखो सभी ये आ रहा है टू की power one by three six, और ये आ रहा है टू की power one by three into four, तो ये सिक्स है फोर है, तो ओनली न्यूमीटर में आ गया फोर पावर, तो ओनली टू पावर आ जाएगी, तो टू की पावर वन बाई थ्री का स्क्वायर। और डिनोमीटर में देखो क्या होगा, ये पावर फोर है, बेस तो सेम है ना, ये फोर है सिक्स है, तो अगेन डिनोमीटर में आ गया कितना, One upon two into three की पावर वन बाई थ्री का होल स्क्वायर। और अब एक बात सुनो, स्क्वायरिंग करोगे तो वन, और ये स्क्वायर अंदर जाके दोबारा न्यूमीटर में आ गया, मतलब सब कुछ किसमें आ गया, न्यूमीटर में। तो टू की power two by three into four into three की power two by three upon one, तो रेशो है ना, तो रेशो वन लगा दो उसमें। तो देखो उसको सोल्व करते हैं, तो फोर डॉट इन दोनों का की पावर सेम है तो बेस को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जैसे x की पावर n इंटू वाई की पावर n, क्या बेटा, x की पावर n इंटू वाई की पावर n, इसको क्या लिख सकते हो आप, x y की होल पावर n। तो देखो क्या गया है, four dot two into three six की power two by three ratio one, तो यही आंसर आना चाहिए, four dot six into two की टू बाई थ्री की power six into two by three ratio one. चलो एक बार देखो ऑप्शन में क्या है, हाँ, इसमें ऑप्शन में टू वाला है, फोर, फोर वाला कौन सा है, ये है ना, बट इसमें देखो थर्टी सिक्स की, तो एक काम करो इस टू को अंदर लेके चले जाओ, और क्या है, जब इस टू को अंदर लेके आओगे तो क्या है, फोर डॉट थर्टी सिक्स की पावर कितना, वन बाई थ्री रेशो वन आ गया, ठीक है। अब आराम से देख लो क्या आ गया, इस टू को अंदर लेके जाओगे तो थर्टी सिक्स, तो four dot four into thirty six की power one by three ratio one, तो इसका कौन सा आंसर होगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा, फर्स्ट आंसर करेक्ट होगा। तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको बस कैलकुलेशन को प्रॉपर करना था। उसके बाद चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, Question number twelve, N C four, N C five and N C six, N C four, N C five and N C six are in an AP, then N can be. ये आपको जो थ्री बाइनोमियल कोएफिशिएंट हैं, this part comma this part comma this part are in an AP, तो आपको एन की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो चलो करो सॉल्व, मतलब ये एपी में तो क्या लिखोगे, twice of N C five equal to N C four plus three number आपके एपी में, तो टू बी इक्वल टू क्या गया, ए प्लस सी। अब इसको आपको फर्दर सॉल्व करना है, तो चलो करते हैं सॉल्व, और क्या है, नॉर्मल मेथड है सॉल्व करने का। तो two dot factorial n upon, इसमें कैलकुलेशन करोगे आप, इक्वल टू क्या आ गया, factorial n upon factorial plus factorial n upon कितना, factorial n minus two factorial six, ठीक है, ये आ गया। देखो सॉल्व कैसे करोगे, फैक्टोरियल एन कैंसिल हो गया, टू अपॉन, देखो ये फोर फैक्टोरियल है, इसको लिखोगे फाइव इंटू फैक्टोरियल फोर, इसको लिखोगे five four factorial, sorry five six factorial four, तो फैक्टोरियल फोर से फैक्टोरियल फोर क्या होगा, कैंसिल, तो ये आ गया फाइव, ठीक है, इधर फाइव आ गया, इधर वन हो गया और इधर फाइव इंटू सिक्स आ गया। उसके बाद देखो ये सबसे लीस्ट है ना एन माइनस सिक्स, ये सबसे लीस्ट है, तो देखो एन माइनस फोर को तो क्या लिख सकते हो आप, एन माइनस फोर को क्या लिखोगे, n minus four, n minus five factorial n minus six. ऐसे ही एन माइनस फाइव के फैक्टोरियल को क्या लिख सकते हैं अपन, n minus five into factorial n minus six. तो देखो मतलब सबसे लीस्ट वाले को आप कैंसिल कर सकते हैं, तो इससे आगे two upon five n minus five equal to क्या आ गया, ये दोनों सबसे लीस्ट हैं तो ये तो सब कुछ कैंसिल हो गया, ठीक है। वन प्लस क्या आ गया बोलो, one upon six into five thirty factorial, sorry ये आ गया एन सबसे ये ग्रेटर है, सॉरी ये था n minus four into n minus five, ये जल्दी कर दी मैंने थोड़ी, ये आ गया one upon n minus four into n minus five plus one upon thirty, ये तो वन हो गया ना, क्योंकि एन माइनस सिक्स का फैक्टर तो क्या हो गया कैंसिल, ये आ जाएगा आपका सबका वन अपॉन, क्योंकि सबसे लीस्ट ये है तो ये कैंसिल, इन दोनों को ओपन करके लिख दो आप, सबसे लीस्ट फोर है फैक्टोरियल तो ये आ जाएगा five factorial four six five factorial four. अब इसको अपन को सोल्व करना है, तो देखो इसका एलसीएम क्या जाएगा, thirty n minus four into n minus five, क्या गया thirty n minus n minus four into n minus five. तो चलो उसको करते हैं सोल्व अपन, तो एलसीएम लेके सोल्व करोगे या क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आगे देखो थर्टी सिक्स बार तो ट्वेल्व आ गया, twelve into n minus four equal to, इधर ये दोनों टर्म तो प्रेजेंट है, ओनली थर्टी की रिक्वायरमेंट है, तो प्लस थर्टी, इधर थर्टी आ गया तो इन दोनों का मल्टीप्लाई आ गया, और क्या है ये आपको इसको क्या करना था क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। अब अपन इसको क्या करते हैं सॉल्व करते हैं, देखो सॉल्व करने पे क्या आ गया ट्वेल्व एन माइनस के फोर्टी एट, सिंपल है, गुणा भाग करना है आपको, ज्यादा कुछ है नहीं इस क्वेश्चन में। अब इक्वल टू थर्टी प्लस इधर आओ n into n, n square minus minus five n minus four n minus के नाइन एन प्लस ऑफ ट्वेंटी। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? इतना आने के बाद देखो अपन इसको एक तरफ ले आते हैं, तो एन स्क्वायर ये बनेगी एन में क्वार्टिक, तो एन स्क्वायर आ गया माइनस के नाइन एन और ये ट्वेल्व एन भी इधर आके माइनस के ट्वेंटी वन एन। बोलो कोई डाउट? और बेटा ये ट्वेंटी है और थर्टी फिफ्टी और फोर्टी एट भी प्लस हो जाएगा, तो फिफ्टी और फोर्टी एट नाइनटी एट, तो नाइनटी एट के फैक्टर क्या होंगे चौदह इंटू सात, फोर्टीन इंटू सात क्या होते हैं नाइनटी एट, तो उसको लिख सकते हैं अपन, मतलब सिंपल सी बात है, इसके फैक्टर हो जाएंगे एन माइनस फोर्टी एट और एन माइनस सेवन, चौदह सत्ते इक्यानवे, चौदह संते नाइनटी एट और इनका समेशन ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। तो इससे या तो एन सेवन हो सकता है या एन 14 हो सकता है। तो उसने बोला देन एन कैन बी, तो 7 तो ऑप्शन में है नहीं अपना, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा 14, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। तो सिंपल क्वेश्चन था, आपको इसको कैलकुलेशन से सोल्व करना था बस। देखो question number 13 is the total number of irrational terms in the binomial expansion of this part is. इसमें आपको टोटल इरेशनल टर्म्स को फाइंड आउट करना है। तो देखो कैसे करोगे। तो सबसे पहले इसमें मैं निकालूंगा नंबर ऑफ रेशनल टर्म। तो टोटल टर्म में से जब आप रेशनल टर्म को माइनस करोगे तो कौन सी बचेंगी इरेशनल टर्म। तो देखो इसकी पावर 60 है, तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी 61, नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी टोटल 61। अब देखो इधर आओ सभी, सिंपल सी बात क्या है, जब भी आपको बाइनोमियल एक्सपेंशन में x की पावर का कोएफिशिएंट फाइंड आउट करना हो, जैसे एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब, या फिर आपसे पूछे मिडिल टर्म बताओ, सॉरी मिडिल टर्म का तो चलो डायरेक्ट फॉर्मूला है, एक्स स्क्वायर पूछे आपसे, इंडिपेंडेंट टर्म को फाइंड आउट करना हो या फिर रेशनल टर्म या इरेशनल, तो आप सबसे पहले लिखोगे इसकी जनरल टर्म। क्या लिखोगे? जब भी आपको कोई भी स्पेशल काम करना हो, coefficient of x square, term independent of x, या फिर रेशनल और इरेशनल टर्म, तो आप क्या करो, सबसे पहले लिखो इसकी जनरल टर्म का फॉर्मूला। तो देखो सबसे पहले लिखोगे आप टी आर प्लस वन। तो देखो इसकी T R plus one term क्या होगी बोलो बेटा, सिक्सटी सी आर सेवन की पावर वन बाई फाइव की पावर एन माइनस आर, जैसे सिक्सटी माइनस आर, और ये आ गया माइनस थ्री की पावर वन बाई टेन की पावर आर। इसको थोड़ा प्रॉपर सिंप्लीफाई कर देते हैं अपन, तो कितना आ गया बोलो, सिक्सटी सी आर माइनस को तो सेपरेट कर दो, तो माइनस वन की पावर आर आ गया, तो ये आ गया सेवन की पावर वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई, तो twelve minus R by five, और ये आ गया थ्री की पावर आर बाई टेन। इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या? टोटल टर्म है 61, कितनी टर्म है टोटल 61। तो इधर आए सभी, देखो ये सेवन और three both are prime number. सुनना ढंग से, ये वाला जो पार्ट है ये तो ऑलवेज कैसा है, रेशनल। ये क्या बोलो, रेशनल बोल सकते हो, इंटीजर बोल सकते हो। सेवन और थ्री दोनों प्राइम नंबर है, ये दोनों प्राइम नंबर होना मस्ट है, अदरवाइज कभी कभार प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे लेट ये आ रहा है टू की पावर समथिंग और ये आ रहा है फोर की पावर समथिंग, तो ये दोनों कैसे नंबर नॉन प्राइम, तो इनका मल्टीप्लाई हो सकता है, एक रेशनल नंबर आ सके, ठीक है। चलो मेरे को समझ, जैसे यार ये पावर है वन बाई थ्री और ये power one by six, R by six कर दो ना, तो हाँ अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कभी कभार रेशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है, ठीक है। इसलिए जब भी आप क्या फाइंड आउट करो, रेशनल या इरेशनल टर्म, तो ये जो x and y both are prime number, क्या बनाना है इनको, प्राइम नंबर। जैसे क्वेश्चन में अगर ये लिख देते ना, जैसे बाई चांस नाइन होता तो पहले आप नाइन को लिखोगे थ्री की पावर टू, क्योंकि three and seven both are prime number. चलो अपन अब देखते हैं कैसे, ये छोटी छोटी बातें इनको ध्यान रखें आप। तो देखो इधर आओ, इस T R plus one term का मीनिंग क्या है कि आप आर की वैल्यू को जैसे चेंज करोगे वन बाई वन आपको इस एक्सपेंशन की सारी टर्म मिलती जाएंगी। जैसे आर को आपने जीरो लिया तो फर्स्ट टर्म मिलेगी, आर को टू लोगे तो second term up to so on. तो एक बात बताओ, ये कोई भी टर्म हो सकती है ना, तो इसमें ये वाला पार्ट तो रेशनल है। सेवन की पावर अगर ये टर्म, ये जो पावर है ये नॉन इंटीजर हुई, बोलो क्या हुई पावर, नॉन इंटीजर, तो सेवन की पावर नॉन इंटीजर, तो ये वैल्यू कैसी होगी, इरेशनल, और ये वैल्यू कैसी होगी, इरेशनल। अगर ये दोनों पावर क्या है, नॉन इंटीजर, तो सेवन की पावर नॉन इंटीजर इरेशनल और ये भी कैसा इरेशनल। तो दो डिफरेंट टाइप के इरेशनल का मल्टीप्लाई ऑलवेज बेटा एक इरेशनल नंबर होगा। सेम टाइप के इरेशनल नंबर का मल्टीप्लाई रेशनल भी हो सकता है और irrational, but two different type के इरेशनल नंबर है तो उनका मल्टीप्लाई ऑलवेज कैसा होगा, इरेशनल नंबर। तो एक बात बताओ, इसमें अगर सेवन की पावर और थ्री की पावर बोथ आर इंटीजर, ये दोनों पावर अगर इंटीजर हो तो सेवन की पावर इंटीजर इंटीजर और थ्री की power integer also integer, integer मतलब एक रेशनल नंबर होगा। और अगर ये जो पावर है ये दोनों पावर इरेशनल हो, सॉरी फ्रैक्शनल में हो, रेशनल नंबर, ये पावर क्या हो, बोथ आर रेशनल या any one of the rational, तो सेवन की पावर दिस इंटू थ्री की पावर दिस, इनका मल्टीप्लाई ऑलवेज कैसा नंबर होगा, इरेशनल। तो अभी तो आपको क्या लिखनी है, रेशनल टर्म। तो इस T R plus one term में टर्म रेशनल का होंगी when this power is integer and this power is also integer. तो देखो R by ten belongs to क्या आना चाहिए, इंटीजर, तो ये वैल्यू क्या होगी आर की इसमें zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty और सिक्सटी, क्योंकि आर की मैक्सिमम वैल्यू भैया सिक्सटी हो सकती है। और जब आर आपका दिस पार्ट है और सिमिलरली ये भी आपका इंटीजर है, बोथ आर इंटीजर साइमल्टेनियसली, ये वाला पार्ट इंटीजर होगा when r upon five is also integer, तो r upon five is also integer करोगे आप कि ये वाला पार्ट इंटीजर, तो इस बार आर क्या होगा, फाइव का मल्टीपल ऐसे। तो सिंपल सी बात ये है, तो आर की ये वैल्यू लोगे आप जीरो टेन ट्वेंटी, तो आर अपॉन टेन इंटीजर, और आर अगर फाइव का मल्टीपल है तो r upon five is also integer. आपको बोथ आर इंटीजर साइमल्टेनियसली, आपको दोनों को क्या लेना है एक साथ, तो इन दोनों में आर की कॉमन वैल्यूज क्या है, zero ten twenty forty fifty and sixty. इन दोनों में आर की कॉमन वैल्यू क्या है, zero ten twenty thirty forty fifty and sixty. तो इन वैल्यूज को जब आप कंसिडर करोगे जीरो टेन ट्वेंटी को, तो इस केस में जो टर्म्स हैं वो कैसी होंगी, रेशनल। तो टोटल टर्म कितनी है इसमें, रेशनल सेवन, तो रिमेनिंग टर्म क्या होंगी, इरेशनल। तो टोटल टर्म कितनी थी क्वेश्चन में, सिक्सटी वन, और उसमें सेवन कैसी है, रेशनल, तो कितना बच गया, फिफ्टी फोर। तो जो फिफ्टी फोर टर्म्स है वो क्या होंगी बेटा, इरेशनल। दोबारा सुन लो, आर को जीरो लेने पे आती है फर्स्ट टर्म, मतलब टी वन टर्म, टेन लेने पे इलेवन, ट्वेंटी वन, थर्टी वन, तो टी नोट का sorry T one, eleven, T twenty one, T thirty one, T forty one, T fifty one और टी सिक्सटी वन, ये सारी टर्म तो कैसी है, रेशनल है, और रिमेनिंग कैसी होंगी बेटा, इरेशनल। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, थर्ड। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था और ये ध्यान रखना बस, इसमें मेन पार्ट ये था कि जो ये x and y both are prime number, इसको अगर टू कर दें, इसको एट कर देना, तो आपको इसको भी टू में कन्वर्ट करना है। एट को लिखोगे टू की पावर थ्री, ये ध्यान रखना, बस यही मेन होता है रेशनल रेशनल में, अदरवाइज आंसर गलत हो जाएगा बेटा। ठीक है, चलो उसके बाद देखते हैं next question is the sum of the series this part equal to, आपको इस सीरीज का क्या फाइंड आउट करना है, सम। चलो करते हैं और क्या है, इस सीरीज का क्या फाइंड आउट करना है अपन को, सम। तो देखो सम कैसे फाइंड आउट करोगे आप, देखो सिंपल मेथड थे, आप इसका लिख दो सिग्मा, इसकी जनरल टर्म लिखो पहले, सिग्मा आर इक्वल टू, देखो twenty C naught twenty C one, इसको मैं लिख सकता हूं ट्वेंटी सी आर, क्या लिख दिया twenty C R. First term के साथ टू आ रहा है, ये टू फाइव एट इलेवन, ये देखो सब किसमें है, टू फाइव एट इलेवन, ये सारे नंबर देखो एपी में। तो एपी की जनरल टर्म लिखनी है आपको टी आर टर्म, तो क्या लिखोगे T R term, two plus R minus one into common difference, तो कितना आ गया थ्री आर माइनस वन आ गया। क्या आ गया, बट देखो आर को जीरो लेने पे आ रहा है ट्वेंटी सी आर, क्या आ गया, आर को जीरो लेने पे आ रहा है ट्वेंटी सी जीरो, वन लेने पे ट्वेंटी सी वन, बट इसमें आर को जीरो पुट करोगे तो क्या आ गया माइनस वन, अपन को क्या लेना, वन लाना है ना, इसमें क्या लाना है, टू लाना है। तो आप कैसे करोगे देखो सभी, इसको टी आर माइनस वन ना लिख के काम करो, इसको ये लिख दो ना भाई, ये थोड़ा आपको एडजस्ट करना है इसमें। अरे सिंपल सी बात क्या है, जीरो के साथ टू लाना है, वन के साथ फाइव लाना है। तो देखो इसमें आर को जीरो लोगे तो टू आ गया, आर को वन लोगे तो फाइव आ गया, टू लोगे तो एट आ गया, थ्री लोगे तो इलेवन आ गया। तो इसकी जनरल टर्म क्या लिखेंगे अपन, देखो सभी, sigma R equal to zero से ट्वेंटी, कितना three R plus two into twenty C R. अब आप इजीली देख लो, आर को जीरो वन टू थ्री पुट करके ये सारी टर्म मिली है आपको, जीरो वन टू देख लो और लास्ट टर्म ट्वेंटी पुट करोगे तो क्या गया sixty two twenty C twenty. ठीक है, अब इसको सॉल्व करना है। देखो सिंपल मेथड है, सिग्मा लिखने के बाद क्या करो आप इसको सेपरेट कर दो, मल्टीप्लाई, सेपरेट मल्टीप्लाई करो तो क्या गया सिग्मा, लिमिट तो लगा देना सब, three dot R dot twenty C R plus two dot twenty C R. Sigma क्या था जीरो से लेके ट्वेंटी तक, इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या भाई? सिंपल सी बात क्या है, आप सबसे पहले इस आर को देखो, इस पे सिग्मा जब सेपरेट करोगे तो ये तो क्या आ गया two dot sigma twenty C R, sigma और सिग्मा को ओपन करोगे तो क्या आ गया टू ब्रैकेट में twenty C zero plus twenty C one plus twenty C two dot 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 twenty C twenty. तो ट्वेंटी सी जीरो से लेके ट्वेंटी सी ट्वेंटी की वैल्यू क्या होगी टू की पावर ट्वेंटी। तो ये तो सिंपल।
क्योंकि इसमें अगर आपने लिमिट को डायरेक्ट पुट कर दिया तो अगेन वही प्रॉब्लम आ गई ना, कोफिशिएंट के आगे कुछ मल्टीप्लाई में आ गया तो अगेन अपन को कुछ नया सोचना पड़ेगा। और अगर ये कोफिशिएंट हट गया इसमें से आर, तो सिंपल सी बात है, जो आपने एक्सपेंशन पढ़े ना स्टार्टिंग में चार, C zero plus C one plus C two plus C N की वैल्यू टू की पावर एन, और प्लस माइनस है तो जीरो, और ओनली इवन कोफिशिएंट है तो टू की पावर एन माइनस वन, और ओनली ऑड कोफिशिएंट है तो भी टू की पावर एन माइनस वन। तो सुनो, एक फॉर्मूला सबने पढ़ा होगा, R dot N C R को क्या लिख सकते हैं, N dot N minus one C, ये इसका, इससे देखो क्या होगा, एन तो कांस्टेंट है बाहर आ गया और ओनली बाइनोमियल कोफिशिएंट रह जाएगा इसमें, ठीक है। तो चलो देखो मैं इसको सोल्व करता हूं आपके लिए। हम्म, तो देखो सब पे सेपरेट सिग्मा लगाओगे आप तो देखो क्या आ गया, थ्री इंटू ट्वेंटी या सीधा सिक्सटी लिख दो ना यार, तो कितना आ गया sixty dot nineteen C R minus one का सिग्मा जीरो से लेके ट्वेंटी। बोलो कोई डाउट? और प्लस इधर भी सिग्मा सेपरेट कर दो आप, सिग्मा जीरो से ट्वेंटी, ट्वेंटी सी आर। इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या? दोनों पे सिग्मा सेपरेट कर दिए मैंने, और R dot N C R को क्या लिखोगे, twenty dot N minus one C R minus one. कोई डाउट? तो देखो क्या आ गया है। अब इस पे दोनों पे सिग्मा ओपन करो आप, तो सिक्सटी ब्रैकेट में आर को जीरो, अब देखो ये जब आर माइनस वन आ गया, आर को जीरो लेने पे ये तो मीनिंगलेस आ जाएगा ना, मीनिंगलेस आ गया तो आप सीधा एक काम करो, इस लिमिट को वन से भी स्टार्ट कर सकते हो डायरेक्ट। तो सिक्सटी तो कॉमन, तो क्या आ गया ये नाइनटीन सी जीरो, वन लेने पे सी जीरो, टू लेने पे सी वन, तो nineteen C zero plus nineteen C one plus nineteen C two, और लास्ट में ट्वेंटी पुट करो तो आ गया नाइनटीन सी नाइनटी, मतलब सी जीरो से लेके सी नाइनटीन तक जा रहा है, तो इसका सम कितना आता है टू की पावर नाइनटीन। बोलो इसमें डाउट है क्या? प्लस ये तो टू था, और ये भी क्या जाएगा twenty C zero plus twenty C one plus twenty C two dot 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 twenty C twenty, this is also two की पावर ट्वेंटी। अब देखो उसको सोल्व कर दो ऑप्शन के अकॉर्डिंग, तो एक काम करो सभी, ये तो आ गया, देखो इसको लिख सकते हैं पंद्रह इंटू चार, तो चार को इसके साथ एडजस्ट करोगे तो कितना आ गया फिफ्टीन इंटू टू की पावर ट्वेंटी वन, और ये भी आ गया टू की पावर ट्वेंटी वन। बोलो हाँ है ना? इतना आने के बाद कितना आ गया फिफ्टीन इंटू सॉरी फिफ्टी, जब टू की पावर ट्वेंटी वन कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में क्या आ गया fifteen plus one is sixteen, sixteen into two की पावर ट्वेंटी वन, और सिक्सटीन का मीनिंग टू की पावर फोर, तो फाइनली आ गया टू की पावर ट्वेंटी फाइव। तो देखना कोई ऑप्शन है क्या इसका? हाँ है ना, थर्ड। तो सिंपल क्वेश्चन था। तो सबसे पहले आप इसका सिग्मा लिखो, बस सिग्मा के लिए सोचना है, इसका सिग्मा तो डायरेक्ट आ गया ट्वेंटी सी आर के अकॉर्डिंग, और टू फाइव एट इलेवन ये किसमें है, एपी में। तो पहले एपी से जनरल टर्म लिखो, बट उस एपी की जनरल टर्म में आर को वन लेने पे वो नेगेटिव में आ रही थी, तो आप क्या करो उसके कॉमन डिफरेंस को और ऐड कर दो। उसकी कितनी आ रही थी T N plus, sorry T N term क्या आ रही थी इसमें या टी आर टर्म क्या दी थी, थ्री आर माइनस वन। तो इसका कॉमन डिफरेंस क्या था, क्योंकि आर को वन लेने पे माइनस वन आ रहा है, हमको तो टू लाना है, तो उसका जो कॉमन रेशियो है उसको आप कॉमन डिफरेंस उसको दोबारा ऐड कर दो, तो थ्री आर प्लस टू, तो ये जनरल टर्म लेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, the sum of the coefficient of all even degree terms in x, मतलब एक्स की जो इवन डिग्री टर्म्स हैं उनके कोफिशिएंट का आपको सम फाइंड आउट करना है in the expansion of this part, मतलब इसके एक्सपेंशन में एक्स की इवन डिग्री है, इवन डिग्री मतलब एक्स की पावर जीरो टू फोर सिक्स, इनका सम फाइंड आउट करना है कोफिशिएंट का। तो देखो कैसे करोगे, तो सबसे पहले इस एक्सपेंशन को ओपन करें अपन, तो देखो सुनो मेरी तरफ, इसको ए लेट करो, इसको बी, ये ए और ये बी, तो क्या आ गया ये फर्स्ट तो आ गया ए प्लस बी की पावर सिक्स और नेक्स्ट आ गया ए माइनस बी की पावर सिक्स, मतलब ओनली किसका डिफरेंस है, प्लस और माइनस का। तो इसमें टोटल टर्म सेवन होंगी ना, कौन कौन सी, T one plus T two plus T three plus, और उसमें क्या होंगी, plus minus plus minus, second minus third minus, ये लो प्लस माइनस प्लस माइनस। और जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो क्या होगा, ये माइनस वाली टर्म क्या हो जाएंगी, कैंसिल। भाई उसमें तो ये ऐसे आएगा T one minus T two plus T three ऐसे, तो टी फोर टी टू और टी सिक्स टर्म क्या हो जाएंगी, कैंसिल आउट। तो फाइनली कितना रह जाएगा ये, twice of T one plus T three plus T five plus T seven. ठीक है, तो चलो करते हैं इसको सॉल्व। और क्या ये आ गया expansion E equal to twice of T one plus T three plus T five plus T seven. अब चलो इनको सोल्व कर दो आप, तो क्या आ गया E equal to twice of T one का meaning T zero plus one, remember this, अपन को फॉर्मूला यूज करना है टी आर प्लस वन का। तो टी वन में क्या आएगा बोलो, six C zero, six C zero x की पावर एन माइनस आर, तो सिक्स माइनस जीरो एक्स की पावर आ गया सिक्स, और बाद में तो क्या जाएगा ओनली जीरो, प्लस नेक्स्ट क्या होगा, टी थ्री का meaning six C two x की power six minus two four, और अगले की पावर वाई की पावर टू, मतलब रूट हट गया इससे, तो आ गया एक्स क्यूब माइनस वन। थोड़ा केयरफुली लिखना बस, इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। प्लस नेक्स्ट क्या लिखोगे, six C four, six C four x की पावर एन माइनस आर, तो एक्स स्क्वायर, और इधर क्या आ गया x cube minus one root की पावर फोर, तो स्क्वायर आ गया। मतलब इसमें तो दो दो पावर कम करनी है, इसमें एक एक पावर को इंक्रीज करना है। और लास्ट टर्म क्या जाएगी बेटा, six C six एक्स क्यूब माइनस वन की पावर थ्री, ये इसका अपन ने क्या लिख दिया, एक्सपेंशन, ठीक है। अब इसमें x की इवन पावर्स का क्या फाइंड आउट करना अपन को, सम। तो चलो अपन सोल्व करते हैं इसको। तो ये आ गया expansion E equal to twice of, देखो समय की तरफ सिक्स सी जीरो वन, तो ओनली आ गया x की पावर सिक्स प्लस, हाँ सिक्स सिक्स सी टू की वैल्यू क्या होती है फिफ्टीन, छः पाँच अपॉन टू फिफ्टीन आ गया, तो फिफ्टीन और साथ के साथ इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, तो कितना आ गया प्लस फिफ्टीन एक्स की पावर सेवन और माइनस फिफ्टीन कितना एक्स की पावर फोर प्लस, इसमें क्या करोगे देखो इसकी वैल्यू भी क्या होती है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर आ गया और इसकी स्क्वायरिंग भी कर दो आप, तो x की power six plus one minus two x cube, बोलो हाँ है ना, और ये आ गया फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, इसको मल्टीप्लाई करो तो फिफ्टीन एक्स की पावर एट प्लस फिफ्टीन, साथ के साथ मैंने मल्टीप्लाई भी कर दिया इसको, ठीक है, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर से, और माइनस के आ गया thirty, fifteen into fifty two, fifteen और टू थर्टी और एक्स की पावर फाइव और प्लस सिक्स सी सिक्स की वैल्यू क्या होती है वन, और इसका क्यूब करोगे तो क्या आएगा x की power six a cube minus b cube, a cube minus b cube, और नेक्स्ट आ जाएगा minus three plus three a square b, तो माइनस थ्री एक्स की पावर सिक्स और प्लस थ्री एक्स क्यूब, ये इसका आ गया एक्सपेंशन। एक्सपेंशन आने के बाद आपको क्या फाइंड करना है, sum of even power of x, x की इवन पावर का सम। तो देखो कितना जाएगा answer, E equal to sum of coefficient of x की पावर इवन, तो ये आ गया ट्वाइस ऑफ, देखो एक तो वन आ गया, ये पावर ऑड है तो फिर क्या आ जाएगा माइनस के फिफ्टीन प्लस के फिफ्टीन, अरे इवन पावर क्या है सिक्स फोर एट टू सिक्स और सिक्स, बोलो हाँ है ना, तो फाइनली कितना आ गया fifteen minus fifteen plus fifteen, again plus fifteen आ गया, प्लस वन आ गया और माइनस के थ्री आ गया। बोलो किसी को डाउट है क्या, तो कुछ बेनिफिट हुआ क्या? देखो माइनस फिफ्टीन से प्लस फिफ्टीन कैंसिल, पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह में से थ्री माइनस करोगे तो कितना आ गया फोर्टीन इंटू टू आ गया ट्वेंटी एट, बट ट्वेंटी एट तो ऑप्शन में नहीं है ना। तो देखो थोड़ी सी कुछ गलती की अपने जल्दीबाजी में, एक्सपेंशन में गलती तो नहीं। देखो x की power six plus one minus two x cube, तो कितना आ गया फिफ्टीन x की power eight, fifteen c x square minus thirty x five. हाँ क्यूब देखो, a cube plus b cube plus three a square b, तो माइनस थ्री एक्स की पावर सिक्स और ठीक है शायद। तो देखो कितना आ गया, one minus fifteen plus fifteen plus fifteen plus one और माइनस थ्री। हाँ एक ये रहा ना कांस्टेंट टर्म एक्स की पावर जीरो वाला, तो एक माइनस वन और लिखना है, ठीक है ना। तो कितना रह गया देखो, फिफ्टीन वन सिक्सटीन, सेवनटीन में से फाइव गए तो ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू ट्वेंटी फोर, ध्यान रखना थोड़ा। तो ट्वेंटी फोर क्या आ गया इसमें, x की इवन पावर का कोफिशिएंट है, ठीक है। चलो तो देखो ऑप्शन है क्या कोई ऐसा, हाँ तो थर्ड ऑप्शन आ गया ना, कौन सा आंसर आएगा इसका, थर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन है, बट करना था कैसे, बस सिंपल क्वेश्चन इसलिए हो गया क्योंकि इसमें जो एक्सपेंशन है वो क्या है, प्लस माइनस में गिवन था, तो इसमें से हाफ टर्म क्या हो जाएंगी, कैंसिल आउट। उसके बाद देखो next question is, if the fourth term in the binomial expansion of this part is one two hundred, इसके एक्सपेंशन में जो फोर्थ टर्म है वो क्या गिवन है two hundred, then the value of x is, तो आपको x की वैल्यू को फाइंड आउट करना है और कंडीशन क्या है, x आपका क्या आना चाहिए वन से ग्रेटर। तो चलो करते हैं सॉल्व। क्या बोला गया है, T four equal to two hundred, तो टी फोर का मीनिंग क्या लिखोगे सबसे पहले, T three plus one equal to two hundred, क्योंकि जो फॉर्मूला है वो किसका है, नॉट टी आर, वो टी आर प्लस वन का फॉर्मूला, ठीक है ना। तो चलो इसमें लिखते हैं एक्सपेंशन में क्या आएगा, तो सिक्स सी थ्री, ठीक है, वन अपॉन क्या, x की पावर वन प्लस लॉग कितना, टेन बेस एक्स की पावर थ्री, और रूट उठाओगे तो कितना जाएगा थ्री बाई टू इंटू कितना, x की पावर वन बाई ट्वेल्व का क्यूब, तो वन बाई ट्वेल्व का क्यूब करोगे तो क्या आएगा one by four equal to आपको गिवन है टू हंड्रेड। हाँ भाई सबसे पहले तो सिक्सटी थ्री की वैल्यू पता है क्या होगी, six factorial upon factorial three factorial three, तो कितना आ गया six five four upon six, तो ट्वेंटी आ गया। कितना आ गया बोलो, ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल करोगे, इसकी वैल्यू क्या लिखोगे ट्वेंटी, तो टेन रह गया राइट साइड में, क्या आ गया ओनली टेन। और इस थ्री बाई टू को मल्टीप्लाई कर दो आप साथ के साथ, तो क्या आ गया, अरे भाई ये एक्स की पावर है ना, ये एक्स की पावर में ध्यान रखना, ये एक्स की पावर है, तो इसको लिखोगे आप x की power three by two one plus log of ten base x into x की power one by four equal to ten. तो देखो x की पावर दिस पार्ट, x की पावर दिस पार्ट, तो बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड कर सकते हैं। तो क्या आ गया x की पावर फाइनली Three upon two one plus log of ten base x plus one by four equal to आ गया टेन। आपको x फाइंड आउट करना है, तो आप क्या करोगे, टेकिंग बोथ साइड लॉग। इसका जब दोनों साइड लॉग लोगे तो देखो क्या होगा, क्या होगा, आप इसके मल्टीप्लाई में लॉग लगाओगे और इधर भी लॉग लगाना है, और बेस में क्या लोगे टेन। तो जब आप इधर लॉग लगाओगे तो ये तो पावर है ना बेस नंबर की पावर, तो नंबर की पावर क्या होगी मल्टीप्लाई में। तो मैं देखो डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई में ले जाता हूँ साथ के साथ, तो ये आ गया three upon two one plus log of ten base x plus one by four, ये मल्टीप्लाई में आ गया, और ये आ गया लॉग ऑफ कितना ten base x equal to log ten base ten कितना आ गया वन। अब देखो इसको फर्दर सोल्व कैसे करना है, ये भी लॉग टेन बेस एक्स है, ये भी लॉग टेन बेस एक्स, तो आप एक काम करो थोड़ी देर के लिए लॉग टेन बेस एक्स को क्या कंसिडर कर लो थोड़ी देर के लिए टी लेट कर देते हैं। क्या लेट कर देते हैं बेटा, टी। तो इसको जब टी लेट करोगे तो क्वेश्चन क्या रहेगा बोलो, three upon two plus two t plus one by four into t equal to आ गया वन। तो देखो क्या करना है, पहले इस फोर को इससे मल्टीप्लाई कर दो और इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल सी बात क्या है, टू आ रहा है ना साथ में, तो टू की चलो टू से कर देते हैं, फोर से मल्टीप्लाई इसको करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, तो कितना आ गया twelve plus two plus two t into t. Four से मल्टीप्लाई किया इसको टू प्लस टू टी से मल्टीप्लाई, और जो उसका एलसीएम वो उनसे मल्टीप्लाई, तो एलसीएम कितना आएगा four into two plus two t. अब बोलो डाउट है क्या, तो फाइनली कितना आ गया fourteen t plus two t square equal to आ गया एट प्लस एट टी। सबको वन साइड लेके आओ तो क्या बनेगी टी में क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो कितना आ गया देखो बच्चों, वन साइड लेके आओगे तो क्या आ गया two t square fourteen t minus eight t plus of sixty minus eight equal to zero. बोलो हाँ है ना, इसमें से टू कैंसिल कर सकते हैं अपन, तो जब टू को कैंसिल करोगे तो क्या आ गया t square minus sorry t square plus three t minus four equal to zero. तो अब इसके फैक्टर बताओ क्या होंगे, t plus four into t minus one, क्या होंगे इसके factor, t plus four into t minus one. इधर लिख देता हूं मैं इसके factor, t plus four into T minus one equal to zero, तो इससे एक t की टू वैल्यूज होंगी, एक तो t आ गया माइनस फोर और एक t इक्वल टू आ गया वन। तो t का मीनिंग क्या था, लॉग टेन बेस x, तो लॉग टेन बेस x को माइनस फोर लोगे, t की जगह ये पुट करोगे लॉग टेन बेस x, तो इससे तो x क्या जाएगा टेन की पावर माइनस फोर और इससे x आ जाएगा टेन की power one is ten. But question ten की पावर माइनस फोर का मीनिंग है वन अपॉन टेन की पावर फोर। तो क्वेश्चन में क्या मेंशन था, x आपका वन से ग्रेटर है, तो क्या आंसर आएगा x की पावर वन, सॉरी टेन की पावर वन, मतलब x इक्वल टू क्या आ गया टेन। तो देखना कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ये तो कोई गलत है कि टेन की पावर माइनस फोर है, ऑप्शन में टेन की पावर फोर है, तो इसका आंसर आ जाएगा x इक्वल टू टेन। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। हाँ, इसमें थोड़ा सा ये जो क्वेश्चन है ना, इसमें थोड़ा मिसप्रिंट है लिखने में, क्योंकि देखो मैंने किया है ना सोल्व, तो ये x की पावर वन अपॉन है, तो ये, ये डंडा थोड़ा आगे चला गया इसमें, ये x की पावर में ये पूरा पार्ट ध्यान रखना इसको। मैं इसको दोबारा समझाता हूँ आपको। क्वेश्चन तो सिंपल है, आप टी फोर टर्म गिवन थी, टी थ्री प्लस वन का आपने फॉर्मूला यूज किया तो क्वेश्चन इजीली सोल्व हो गया लॉग लेके। इसमें थोड़ा मिसप्रिंट किया वो सुन लो सभी, ये प्रॉपर ऐसे लिखना था इनको, रूट ऑफ, ध्यान रखना बेटा सभी, x की पावर वन अपॉन ऐसे था, ये थोड़ा आगे चला गया, वन प्लस लॉग ऑफ, अब सही है, है ना, ये प्लस बाहर है इसके सबके। अरे मेरा सिंपल सा मीनिंग ये है, ये x की पावर दिस पार्ट है, इसमें तो ऐसे लग रहा है x की पावर ओनली दिस पार्ट है, ठीक है, ये थोड़ी मिस्टेक थी, इसको ध्यान रखना आप सभी, अदरवाइज सिंपल क्वेश्चन था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या आ गया था, टेन। उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन इज, उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the fourth term in the binomial expansion of this part is this part then a value of x। इस एक्सपेंशन में आपको टी फोर टर्म गिवन है आपके पास दिस पार्ट, तो आपको x को फाइंड आउट करना है। तो चलो करते हैं सॉल्व इसको, सिंपल क्वेश्चन है। तो टी फोर टर्म गिवन है, तो टी फोर का मीनिंग क्या लिखोगे, टी थ्री प्लस वन, तो आपको टी थ्री प्लस वन क्या गिवन है, ट्वेंटी इंटू एट की पावर सेवन। तो टी थ्री टर्म क्या होगी इसकी, बोलो six C three two upon x की पावर थ्री और इंटू आ गया x की power log of eight base x की power also three equal to twenty into eight की पावर सेवन। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? इसमें गिवन थी टी फोर का meaning T three plus one और टी थ्री का meaning six C three x की पावर सिक्स माइनस थ्री और वाई की power is three. Six C three की वैल्यू क्या होती है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी से ट्वेंटी क्या हो गया कैंसिल, अभी किया था ना इससे लास्ट क्वेश्चन में, सिक्स सी थ्री आ रहा है ट्वेंटी, तो कितना आ गया देखो सब, एट अपॉन X cube into x की पावर, इस थ्री को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो three log eight base x equal to आ गया एट की पावर सेवन। ये क्या टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री और एट की पावर सेवन, तो यह जाएगा टू की पावर फोर, ध्यान रखना सभी। तो फाइनली आ गया x की power three log eight base x equal to क्या, एट की पावर कितना थ्री, सॉरी एट है ना, ये एट, एट की पावर सिक्स आ गया, टू में मत करो कन्वर्ट, एट में रहने दो उसको आप, एट की पावर सिक्स इंटू एक्स क्यूब। इसमें कोई डाउट? और देखो ये क्यूब है ना इस पे, इसको मैं ऐसे समझा देता हूँ आपको और सिंपल करने के लिए। ये था x की पावर थ्री लॉग, इस क्यूब को मैं एक साथ लगाऊंगा तो क्या होगा, इस थ्री को हटा दो इधर से और ऐसे आ गया, ठीक है। चलो मैं इसको दोबारा लिखता हूँ समझाने के लिए प्रॉपर। ये आ गया एट तो कैंसिल, तो x की power log eight base x cube equal to आ गया बेटा एट की power six into x cube. तो इसका दोनों तरफ जब वन बाई थ्री करोगे या क्यूब रूट लोगे, क्या लोगे, क्यूब रूट, तो फाइनली कितना रह जाएगा ये? जब इसका दोनों तरफ क्यूब रूट लोगे तो थ्री हट गया, इधर टू आ जाएगा, उधर एक्स आ गया, तो ये आ गया एक्स की power log eight base x equal to eight square into x, क्या आ गया एट स्क्वायर इंटू एक्स आ गया। बोलो उसमें किसी को डाउट है क्या? इतना आने के बाद क्या करो, उसका टेकिंग बोथ साइड लॉग, इसका दोनों तरफ आपको लेना है लॉग। सबसे पहले ये लिखो आप, उसके बाद ये आपने एक्सपेंशन किया और फिर इसको थोड़ा मैंने इसको क्या कर दिया, फर्दर सोल्व कर दिया। बोलो उसमें किसी को डाउट है क्या? जब लॉग लोगे इसका तो क्या आ गया, log eight base x into again log eight base x equal to क्या आ गया, log eight base this part और लॉग ए बी को log a plus log b, तो फाइनली कितना आ गया two plus log eight base x. आप थोड़ी देर के लिए क्या करो, लॉग एट बेस एक्स को क्या कंसीडर करोगे, टी, तो क्या आ गया t square minus t minus two zero, तो उसके फैक्टर क्या होंगे बोलो, t minus two into t plus one. तो इससे क्या आ गया फाइनली, एक तो आ गया टी टू और एक आ गया t equal to minus one, क्या आ गया t equal to two and t equal to minus one. तो लॉग एट बेस एक्स को टू करोगे तो एक्स इक्वल टू आ गया एट स्क्वायर और माइनस वन करने पे एक्स आ गया वन बाई एट। बट क्वेश्चन में आपसे मेंशन किया था कि एक्स को वन से ग्रेटर लेना है, सॉरी एक्स को क्या लेना है, जीरो से ग्रेटर। हाँ तो उसने बोला ना देन ए वैल्यू ऑफ, तो कौन सी वैल्यू गिवन है, वन बाई एट तो है नहीं ना, तो ओनली एट स्क्वायर आंसर जाएगा। बोलो किसी को डाउट था क्या? दोबारा देख लो आप, आपसे क्वेश्चन में बोला गया था टी फोर टर्म, तो आपने टी फोर टर्म के फॉर्मूले से इसकी फोर्थ टर्म लिखी, सिक्सटी थ्री की वैल्यू ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल, तो फाइनली क्वेश्चन क्या आ गया एट अपॉन एक्स क्यूब जिसकी पावर क्यूब इक्वल टू एट की पावर सेवन। एक एट से एक एट कैंसिल किया तो एट की पावर कितना आ गया था सिक्स, और ये मैंने क्यूब को दोबारा लगा दिया और एक्स क्यूब कर दिया क्रॉस मल्टीप्लाई। ये क्यूब तो मैंने दोबारा ऐसे ही लगा दिया क्योंकि इसको क्यूब रूट लेना था बाद में। तो आ गया एट की पावर सिक्स एक्स क्यूब। जब इसका क्यूब रूट लोगे तो इधर से क्यूब हट गया, इधर क्यूब वन बाई थ्री करोगे तो स्क्वायर, और इधर से क्यूब से क्यूब हट गया। और अब इसका लेना है टेकिंग बोथ साइड लॉग, क्या लेना है टेकिंग बोथ साइड लॉग। तो जब और बेस में लगाना है एट, जब दोनों तरफ लॉग लोगे तो दिस पार्ट आ गया, और लॉग एट बेस एक्स को बाद में क्या कंसिडर करना था टी। चलो देखो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक सेकेंड, इफ दी, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 18, if some three consecutive coefficient in the binomial expansion of this part is in power of x r ratio this ratio this ratio this, मतलब इस बाइनोमियल एक्सपेंशन में कॉन्जिटिव थ्री बाइनोमियल कोफिशिएंट है, x के कोफिशिएंट है, उनका रेशियो गिवन है this this, then the average of these three coefficient is. तो आपको इन तीनों कोफिशिएंट का क्या फाइंड आउट करना बोलो, एवरेज। तो चलो करते हैं सोल्व, और क्या है। तो अपन एक काम करते हैं, थ्री कोफिशिएंट आप लेट कर दो, टी आर प्लस वन या T R, T R plus one, T R plus two कर लेते हैं, कोई कुछ भी लेट कर दो आप, पॉजिटिव होनी चाहिए, T R, T R plus one और टी आर प्लस टू, इनका रेशियो गिवन है। तो देखो टी आर का मीनिंग क्या लिखोगे, N C R minus one, सीधा रेशियो लिखना है केवल। तो N C R minus one, X की पावर समथिंग, तो ओनली कोफिशिएंट कितना आएगा N C R minus one, और इसका कितना आ गया एन सी आर, और नेक्स्ट का आ गया N C R plus one. ये जो रेशियो है ये कितना गिवन है, फाइव, सॉरी कितना गिवन है बोलो, टू रेशो फिफ्टीन रेशो सेवेंटी। तो आपसे क्या पूछा गया है, इन कोफिशिएंट का एवरेज पूछा गया। तो सिंपल सी बात है, इसमें एन और आर की वैल्यू को सबसे पहले क्या करोगे, फाइंड आउट करना अपन को। तो चलो गुणा भाग है करते हैं सोल्व, और क्या है। तो देखो सबसे पहले क्या करो, मैं दिस अपॉन दिस रेशियो क्या आएगा fifteen by two, X X ratio Y ratio Z है ना, तो वाई बाई एक्स क्या लिख सकता हूं मैं, N C R upon N C R minus one, कितना आ गया बोलो fifteen by two. Similarly next ratio क्या आएगा, this upon this, N C R plus one upon N C R. ये रेशियो आ गया आपके पास सेवनटीन अपॉन फिफ्टीन, मतलब वाई वाई एक्स कर दिया, जेड वाई वाई कर दिया। अब पता है मैंने ऐसा ही क्यों किया है, मैं करने को तो दिस अपॉन दिस कर सकता हूँ ना, थर्ड बाय फर्स्ट, इसलिए किया गया क्योंकि सिंपल सा फॉर्मूला होता है अपने पास N C R upon N C R minus one, ये दोनों प्रीफिक्स सेम है और ऊपर वाला प्रीफिक्स एक ग्रेटर होना चाहिए। तो देखो इसमें भी ये ग्रेटर है ना, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है याद है, N minus R plus one upon R. क्या होगा, N minus R plus one upon R. तो अपन को टी आर, तो इन तीनों का sum this plus this plus this का एवरेज फाइंड आउट करना अपन को, N C R minus one. तो इनका देखो एवरेज क्या होगा, साइड में लिख देते पहले इसको, इनका एवरेज क्या होगा बोलो, N C R minus one plus N C R plus N C R plus one upon three. इसको चलो बाद में सोल्व करेंगे अपन, एन और आर की वैल्यू को क्या करते हैं फाइंड आउट। तो पहले बताओ इसमें डाउट है क्या, क्वेश्चन में मेंशन किया गया था कि जो कॉन्जिक्यूटिव थ्री टर्म्स है इनमें एक्स के कोफिशिएंट का रेशियो गिवन है, तो एक्स का कोफिशिएंट भी इसमें बाइनोमियल कोफिशिएंट ही होगा क्योंकि बना रहा है ना साथ में, हाँ इसलिए। तो क्या आ गया एन सी, मैंने इसके थ्री कॉन्जिक्यूटिव कोफिशिएंट कंसिडर करे, T R, T R plus one, T R plus two. तो क्या आ गया N C R minus one, N C R, N C R plus one का रेशियो गिवन है। तो आपने सेकेंड अपॉन फर्स्ट क्या लिखा फिफ्टीन बाई टू, और थर्ड अपॉन सेकेंड लिखा सेवनटीन बाई फिफ्टीन। अब चलो उसको अपन क्या करते हैं सोल्व करते हैं, बहुत सिंपल है, सोल्व हो जाएगा आराम से। तो ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला क्या गया, N minus R plus one upon R equal to आ गया फिफ्टीन बाई टू। बोलो कोई डाउट है क्या? क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्या आ गया two N minus two R और इक्वल टू फिफ्टीन आर, इधर आके क्या आ गया माइनस के सेवनटीन आर इक्वल टू ये टू और ये फिफ्टीन, तो माइनस के टू आ गया। इसमें बोलो कोई दिक्कत, सही चल रहे हैं अपन? हाँ। उसके बाद इसका क्या होगा देखो, एन माइनस आर, आर की जगह लिखना है आर प्लस वन न्यूमीटर वाला, plus one upon R plus one equal to, ये कितनी बार कैंसिल हो रहा फाइव से, चौदह पंजे सत्तर, फोर्टीन बाय थ्री। इसको सोल्व करो देखो क्या गया, थ्री से मल्टीप्लाई थ्री एन माइनस, देखो सब ढंग से देखना, माइनस वन से प्लस वन तो कैंसिल हो गया, माइनस के थ्री आर और माइनस के फोर्टीन प्लस के फोर्टीन आर, इधर आके अगेन क्या हो गया माइनस के सेवनटीन आर, और इक्वल टू में देखते हैं क्या आ गया, इधर तो कांस्टेंट टर्म है नहीं ना क्योंकि वन से वन, इक्वल टू आ गया फोर्टीन, कितना आ गया बोलो फोर्टीन। इसमें किसी को डाउट है क्या? उसके बाद देखो आप सेकंड में से फर्स्ट को सेपरेट करोगे, सेकंड में से फर्स्ट को सेपरेट, तो एन इक्वल टू क्या आ गया फोर्टीन माइनस माइनस प्लस, तो एन इक्वल टू आ गया सिक्सटीन।
क्या आ गया एन इक्वल टू, सेकंड में से आप क्या कर दो फर्स्ट को माइनस, एन को 16 लोगे आप, चलो एन को 16 किसमें पुट करें, इसमें पुट करते हैं, सोलह इंटू टू बत्तीस, इधर दो चौंतीस सत्रह, तो आर आ गया 2। बोलो कोई डाउट? सिंपल क्वेश्चन हो गया, एन तो 16 आ गया और आर आ गया 2। चलो तो इनकी एवरेज में कितना आ गया 16, आर एन को लेना है 16, two minus one C one plus sixteen C two plus sixteen C three upon three. इसको अपन को फर्दर सॉल्व करना है। बोलो किसी को डाउट है क्या? तो चलो करते हैं सॉल्व, और क्या है, सिक्सटीन सी वन तो सिक्सटीन आ गया ना, सिक्सटीन सी टू की वैल्यू क्या होगी सोलह पंद्रह बाई टू, सोलह पंद्रह आठ एक सौ बीस, तो सोलह प्लस एक सौ बीस प्लस कितना देखो बच्चों, सिक्सटीन सी थ्री का meaning factorial sixteen upon factorial three factorial thirteen, तो सोलह पंद्रह फोर्टीन और सिक्स, सिक्स से कैंसिल करो, तीन बार चला गया तो पांच दो सात, पैंतीस गुणा सोलह आ गया, क्या आ गया थर्टी फाइव इंटू सिक्सटीन। बोलो कोई डाउट? अब देखो कैसे सॉल्व करना है, जल्दी से देखो सब, इक्वल टू वन ट्वेंटी प्लस, जब सिक्सटीन एल सी लूंगा तो कितना आ गया, फर्स्ट और थर्ड में से सिक्सटीन कॉमन लोगे तो पैंतीस और एक छत्तीस इंटू सिक्सटीन बाय थ्री, अब थ्री से कर दो डिवाइड पहले, तो चालीस प्लस बारह इंटू सोलह, तो बारह को सोलह से मल्टीप्लाई करने पे कितना आता है बोलना, चलो कर देते हैं, सोलह दूना बत्तीस तीन वन नाइन्टी टू, सही है ना, और वन नाइन्टी टू में जब फोर्टी ऐड करोगे तो कितना गया टू थर्टी टू हो जाएगा शायद, है क्या ऑप्शन में देखना है टू थर्टी टू, हाँ तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप थ्री कॉन्जिटिव क्या लिखो Binomial कोफिशिएंट, तो आपने क्या लेट किया T R, T R plus one, T R plus two, तो ये रेशियो आ गया। उसके बाद आपने क्या किया, सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड करके रेशियो लिखा फिफ्टीन बाई टू, और थर्ड को सेकंड से डिवाइड करके रेशियो लिखा सेवनटीन बाई फिफ्टीन। ये क्यों लिखा है, क्योंकि अपन को एक फॉर्मूला पता है N C R upon N C R minus one, उसका यूज करोगे तो एन और आर में टू इक्वेशन मिली, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने से एन और आर की वैल्यू को फाइंड आउट करोगे। आफ्टर that उन तीनों कोफिशिएंट का क्या निकालना था, एवरेज, तो तीनों का सम बाई थ्री करना था। उसके बाद अपन देखते हैं बेटा next question is, if the coefficient of x square and x cube are both zero in the expansion of the expression of this part, मतलब this part के एक्सप्रेशन में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो करना है एंड एक्स क्यूब का कोफिशिएंट भी क्या करना है बेटा, zero. Then the ordered pair A comma B, मतलब आपको सिंपल सी बात है ए और बी की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो चलो करते हैं क्वेश्चन को, सिंपल क्वेश्चन है। तो देखो एक्सपेंशन क्या गिवन है, देखो बेटा one plus A x plus B x square, आपको इन दोनों के मल्टीप्लाई में taking the coefficient of x square and taking the coefficient of x cube. तो सबसे पहले क्या करो, आप इसका एक्सपेंशन कर दो। तो fifteen C zero one minus fifteen C one three x plus, क्योंकि ऑल्टरनेट क्या आएगा plus minus, fifteen C two three x का स्क्वायर is nine x square और next is minus of fifteen C three nine x का क्यूब आ गया ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब। अब इसके बाद लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्यों? क्योंकि आपको ओनली एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट इसमें से फाइंड आउट करना है। देखो इधर आओ सभी, सबसे पहले करते हैं अपन क्या, इसने बोला है क्वेश्चन में कि coefficient of x square equal to zero. सबसे पहले आप क्या करोगे, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को जीरो करो। तो देखो बेटा सभी कैसे करना है, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट के लिए देखो क्या कर सकते हैं, ये जो कांस्टेंट टर्म है वन, इस वन को तो मल्टीप्लाई करो आप एक्स स्क्वायर से, तो आपको किसका कोएफिशिएंट मिलेगा बोलो, एक्स स्क्वायर का। वन को जब आप जिस पार्ट से मल्टीप्लाई करोगे तो कोएफिशिएंट किसका होगा, एक्स स्क्वायर का। तो कितना आ गया फिफ्टीन सी टू, कितना आ गया बोलो fifteen C two into nine. ये तो वन के साथ बात हुई। आफ्टर दैट क्या करना है देखो बेटा, ए एक्स को किससे मल्टीप्लाई करें कि अगेन आपके पास क्या आना चाहिए, एक्स स्क्वायर। तो ए एक्स की टर्म को जब आप एक्स की टर्म से क्या करोगे मल्टीप्लाई, तो अगेन किसका कोएफिशिएंट मिलेगा आपको, एक्स स्क्वायर का। तो ए एक्स को मल्टीप्लाई करना है किससे, दिस पार्ट से। तो इसको मल्टीप्लाई करने पे क्या आ गया coefficient, minus of fifteen C one, fifteen into three forty five, एक second, minus forty five into a, एक ये पार्ट आ गया। मतलब कांस्टेंट को करना है एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई, ए एक्स को करना है एक्स के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई, और सिमिलरली इस बार आप एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करोगे, कांस्टेंट टर्म से, तो कितना जाएगा बोलो, बी एक्स स्क्वायर, तो प्लस बी क्या आ गया, plus b equal to zero. ये लो एक इक्वेशन तो अपने पास ये आ चुकी है, आपको कुछ नहीं करना है, ए और बी को फाइंड आउट करना है। तो ए और बी में टू इक्वेशन फाइंड आउट करेंगे अपन सबसे पहले। आफ्टर दैट क्या करना है आपको, अगेन अगेन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या बोला गया है, coefficient of x cube equal to zero. X cube के कोएफिशिएंट को भी क्या करना है बेटा, जीरो। तो देखो एक्स क्यूब के कोएफिशिएंट के लिए क्या करना पड़ेगा इस बार देखें आप, One plus a x plus b x square, ये तो क्या था फिफ्टीन, ये थ्री था, ठीक है ना। हाँ, अब देखो नेक्स्ट क्या करना है आपको, एक्स स्क्वायर के लिए क्या करोगे, सबसे पहले इस कांस्टेंट टर्म को आपको मल्टीप्लाई करना है एक्स क्यूब से। जब कांस्टेंट को एक्स क्यूब की टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो किसका कोएफिशिएंट मिलेगा आपको, एक्स स्क्वायर का, ठीक है, एक्स क्यूब का, सॉरी। तो देखो कैसे करोगे, ये फिफ्टीन था, ध्यान रखना थोड़ा। तो इससे करने पे क्या जाएगा बोलो, minus fifteen C three into twenty seven, आगे एक्स क्यूब का। सिमिलरली इस ए एक्स को, ए एक्स को किससे मल्टीप्लाई करोगे अगेन, एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट से। आपको एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट इसमें से फाइंड आउट करना है, तो कांस्टेंट को मल्टीप्लाई किया आपने इसके एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई। सिमिलरली ए एक्स को मल्टीप्लाई किससे करना पड़ेगा इस बार बेटा, एक्स स्क्वायर के टर्म से। किससे करोगे बोलो, एक्स स्क्वायर की टर्म से, ये एक्स स्क्वायर ध्यान रखना। तो कितना जाएगा बोलो, fifteen C two nine plus fifteen C two nine, fifteen C two nine into a लिखना ध्यान रखना, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट, तो a into this part, this part आ गया। और लास्ट इज इस बार देखो वन को आपने एक्स क्यूब के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया, ए एक्स को मल्टीप्लाई किया एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से। सिमिलरली आप इस बार बी एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करोगे एक्स के कोएफिशिएंट से, तो कितना आ गया बोलो, फिफ्टीन और थ्री फोर्टी फाइव बी माइनस के forty five b equal to zero. चलो इसको प्रॉपर लिखता हूं मैं एक बार, माइनस के forty five b equal to zero, equation number second. तो देखो ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड, इस इसमें भी ए और बी का रोल है बेटा, इसमें भी ए और बी का रोल है। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को यूज करके ए और बी की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो आप एक काम करना, सिंपल मेथड है, मैं आपको समझा देता हूं कैसे करना है। आप कुछ मत करो, फर्स्ट इक्वेशन से बी की वैल्यू फाइंड आउट करोगे क्या, b equal to forty five a minus fifteen C two nine. इस बी की वैल्यू को इसमें पुट कर दो, तो जब आप सॉल्व करोगे फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन को, क्या करना है, solving first and second, solving equation first and second we get, क्या करना है बोलो, फर्स्ट इक्वेशन से b की वैल्यू को फाइंड आउट करके सेकंड में रिप्लेस करें तो आप a की वैल्यू फाइंड करोगे, तो उसको सॉल्व करने पे a की वैल्यू आती है शायद 28 आती है, क्या आती है 20। अभी आप खुद करना बेटा, थोड़ा सा लेंथी पड़ेगा। A की वैल्यू को आप कुछ भी मत करो, फर्स्ट से b की वैल्यू को सेकंड में पुट करो तो सॉल्व करने से a आ गया 28, और इस a की वैल्यू को जब आप फर्स्ट इक्वेशन में पुट करोगे तो इससे b आ जाएगा बेटा थ्री वन फाइव, कितना जाएगा बोलो, थ्री वन फाइव। ये आप खुद करना अपने अकॉर्डिंग, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, कैलकुलेशन करनी है आपको बस और कुछ नहीं करना इसके बाद। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, हाँ रीड करो। The smallest natural number n such that, smallest natural number n such that the coefficient of x in the expansion of this part is N C twenty three. क्या बोला गया है कि जो आपको ये एक्सपेंशन गिवन है इसमें x का कोफिशिएंट एन सी ट्वेंटी थ्री है, तो बताओ n की स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होगी। तो चलो सबसे पहले तो एक काम करो भाई, सिंपल सी बात है, मैंने आपको एक क्वेश्चन में बताया था कि जब कभी भी बाइनोमियल एक्सपेंशन के अंदर x की टर्म फाइंड आउट करनी हो या एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब या इंडिपेंडेंट टर्म ऑफ x और इरेशनल टर्म या रेशनल टर्म, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, इसके लिखोगे T R plus one term. सबसे पहले इसकी क्या लिखोगे, T R plus one term. तो देखो बेटा इसकी T R plus one term क्या होगी, देखो T R plus one equal to कितना, N C R x square की पावर क्या, एन माइनस आर, क्या आ गया, n minus r into one upon x cube की पावर आर, मतलब ये आ गया एक्स की पावर माइनस थ्री आर. तो फाइनली इसको जब आप सोल्व करोगे तो क्या करना है, मैंने आपको बताया था पहले कि T R plus one term लिखने के बाद एक्स की ऑल पावर को आपको एक साथ रिटर्न करना है। तो देखो क्या आ गया एनसीआर, तो एक्स की पावर क्या जाएगी बोलो, टू एन, टू से multiply two n minus two r, और बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड कर सकते हो, तो आ गया two n minus five r आ गया। ये आपके पास क्या है, इसकी T R plus one term. अब आपको क्या करना है, दी कोफिशिएंट ऑफ एक्स, आपको क्या लिखना है, एक्स का कोफिशिएंट, तो ये वैल्यू क्या होनी चाहिए, वन के इक्वल। तो इसको जब आप वन के इक्वल करोगे तो क्या आ गया बोलो, two n minus five r equal to one, then इससे आर आ गया अपने पास कितना, two n minus one upon five. ये आपके पास आर की वैल्यू मिल चुकी है। तो अब बताओ कुछ इसके अकॉर्डिंग कोफिशिएंट क्या आएगा उसका, एक्स का coefficient of x equal to क्या होगा, एन सी आर की जगह two n minus one by five. ये अपने अकॉर्डिंग आपने क्या किया, जो एक्सपेंशन गिवन था बाइनोमियल एक्सपेंशन, उससे एक्स का कोफिशिएंट क्या किया बेटा, फाइंड आउट। अब ये क्या बोला गया क्वेश्चन में कि जो एक्स का कोफिशिएंट है वो कितना गिवन है क्वेश्चन में, एन सी ट्वेंटी थ्री। तो देखो इन दोनों के प्रीफिक्स तो एन सेम है, तो ये वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए, ट्वेंटी थ्री के इक्वल। क्या होनी चाहिए, ट्वेंटी थ्री के इक्वल। थोड़ा समझना ढंग से इसको, क्या होनी चाहिए बोलो। तो फर्स्ट केस तो क्या लिखना है कि two n minus one upon five equal to twenty three. तो ये आ गया टू एन इक्वल टू, हाँ भाई ट्वेंटी थ्री को इससे मल्टीप्लाई करो तो कितना आ गया पंद्रह, एक सौ पंद्रह, और एक इधर चला गया तो एक सौ सोलह। तो इसको सोल्व करने पे एन आ गया दस, फिफ्टी एट, क्या आ गया एन इक्वल टू, तो देखो इसमें ऑप्शन में दे भी रखा है 58। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इसमें गलती हो जाती है बच्चों से। अब एन 58 आ गया, उसके बाद एक काम और करना है। देखो यार ये अपन सबने पढ़ा हुआ है कि N C R equal to क्या होता है, N C N minus R. तो इस जो क्वेश्चन में कोफिशिएंट गिवन है एन सी ट्वेंटी थ्री, इसको मैं लिख सकता हूं N C N minus twenty three. इसको क्या लिख सकते हो बोलो, N C N minus twenty three. या तो इसको लिख सकते हो या फिर इसको लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो आपने फर्स्ट केस में तो क्या किया कि जो x का कोफिशिएंट था उसका जो सफिक्स था उसको 23 के इक्वल किया, तो उससे n आ गया बेटा 58। सिमिलरली अब आप क्या करोगे, ये जो n C two n minus one by five, ये जो सफिक्स है इसको अगेन किसके इक्वल करना है, एन माइनस ट्वेंटी थ्री के। तो इससे सेकंड केस और लिख देता हूं मैं। सेकंड केस में क्या लिखोगे बोलो, two n minus one upon five equal to n minus twenty three. तो देखो इससे क्या आ गया, फाइव एन, टू एन चला गया तो थ्री एन आ गया इक्वल टू, इधर आओ फाइव और ट्वेंटी थ्री को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया एक सौ पंद्रह, उधर जाके एक सौ चौदह। तो इसको सोल्व करोगे तो एन क्या आ गया नौ अड़तीस आ गया, इससे एन क्या आ गया थर्टी एट, इससे एन आ गया थर्टी एट। तो देखो आपने डायरेक्ट किया कि एनसीआर को यूज करके तो एन फिफ्टी एट आ गया, और एनसीआर को पहले लिखा N C N minus R, तो एन कितना आ गया थर्टी एट, और ऑप्शन में आपको दोनों गिवन है, थर्टी एट भी गिवन है और फिफ्टी एट। बट क्वेश्चन ने क्या बोला गया है कि दी स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर, क्या फाइंड करना है, स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर। तो उसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, सेकंड। ये ध्यान रखना, बच्चों से जल्दीबाजी में गलती हो जाती है इससे कि भाई क्वेश्चन में बोला गया स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर, इसका पे ध्यान दो आप कि इसका मीनिंग एन की वैल्यू मोर देन वन हो सकती है, तो उसके बाद आपको सोचना था, ठीक है। तो ठीक क्वेश्चन था ये, थोड़ा ध्यान रखना था। चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के, अदरवाइज सिंपल था क्वेश्चन। सबसे पहले आपने T R plus one term लिखी, उस T R plus one term लिखने के बाद एक्स का कोफिशिएंट आपने फाइंड आउट किया, तो उसको आपको क्या मिली, coefficient of x, N C this part. अब ये जो कोफिशिएंट है आपका, ये क्वेश्चन में गिवन है एन सी ट्वेंटी थ्री, तो इनका प्रीफिक्स तो सेम है, तो एक बार तो आपने सफिक्स को क्या किया ट्वेंटी थ्री की इक्वल, तो एन आ गया फिफ्टी एट। नेक्स्ट क्या किया आपने कि ये एक फॉर्मूला पड़ा हुआ है अपन ने कि N C R is equal to N C N minus R, तो आपने अगेन इस सफिक्स को किसके इक्वल किया एन माइनस ट्वेंटी थ्री, तो उससे एन क्या आ गया थर्टी एट। और आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि दी स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा थर्टी एट, सेकंड ऑप्शन। उसके बाद देखते हैं बेटा next question, the coefficient of x की power 18 in the product of this part is, मतलब इस तीनों के मल्टीप्लाई में आपको x की पावर 18 का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है। अच्छा क्वेश्चन तो देखो कैसे करना है, सिंपल है क्वेश्चन।
E equal to, इसको एक्सपेंशन लिख दिया। देखो सुनो, ये तो कर नहीं सकते कि इधर से कांस्टेंट का लो, इधर से कांस्टेंट का, तो इधर से थर्टी एक्स की पावर एटीन का लो, फिर जीरो वन सेवनटीन, तो बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा ये। तो अपन क्या करते हैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इसको ट्राई करते हैं ओनली बाइनोमियल एक्सपेंशन में कन्वर्ट करने की। बाइनोमियल का meaning only a plus B की पावर एन में। तो इधर देखो बेटा, ये पावर नाइन है ना, ये सबने पढ़ा होगा। एक second, one minus x cube का एक फॉर्मूला क्या होता है, a cube minus b cube, a minus b, a square plus b square plus a b, ठीक है ना। तो देखो क्या करो, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, one plus x, one minus x, one minus x, one plus x plus की पावर नाइन। ये देखो समझो थोड़ा ढंग से, जो वन माइनस एक्स की पावर टेन था उसमें से एक वन माइनस एक्स को सेपरेट किया और जो पावर नाइन है इसको इसके साथ एडजस्ट किया आपने। तो देखो क्या बन गया क्वेश्चन, ये तो आ गया वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है बेटा। और ये किसका फॉर्मूला बन गया बोलो, a cube minus b cube का, तो this is one minus x cube की पावर नाइन। अब आपको इसमें से लेना कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर एटीन, ये सॉल्व करना था। अब तो सिंपल हो गया। देखो इन दोनों के मल्टीप्लाई में आपको एटीन का कोफिशिएंट लेना है, तो वन के साथ तो एटीन का लोगे और एक्स स्क्वायर के साथ एक्स की पावर सिक्सटीन का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना। तो एक काम करते हैं अपन, इसकी जनरल टर्म क्या होगी, T R plus one term, बोलो T R plus one equal to बोलो बेटा nineteen C R minus x cube की पावर are. तो ये फाइनली कितना आ गया बेटा, nine C R minus one की पावर are into x की पावर थ्री are. बोलो यस और नो। अब सुनो, आपको क्या लेना, coefficient of x square, sorry x की पावर एटीन इक्वल टू, देखो क्या आने वाला है, इस वन को अपन किसके साथ मल्टीप्लाई करें कि x की पावर एटीन का क्या आना चाहिए कोफिशिएंट। तो कांस्टेंट टर्म को जब आप x की पावर एटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा x की पावर एटीन का कोफिशिएंट। तो इसके केस में r को क्या लेना पड़ेगा, सिक्स, तो सिक्स इंटू थ्री आ गया ना एटीन। तो जब r को आप सिक्स लोगे तो किसका कोफिशिएंट मिलेगा, x की पावर एटीन का। तो ये तो वन है ना, तो one into nine C six minus one की पावर सिक्स, मतलब ओनली आ गया नाइन सी सिक्स। क्या आ गया, ओनली नाइन सी सिक्स। ये लो, चलो उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट, एक्स स्क्वायर के लिए क्या लाओगे, एक्स की पावर सिक्सटीन, बट ये थ्री आर एक थ्री का मल्टीपल है, तो इससे एक्स की पावर सिक्सटीन का कोफिशिएंट कभी मिल ही नहीं सकता, इससे तो ओनली एटीन, फिफ्टीन, ट्वेल्व, नाइन, सिक्स का मिल सकता है, ठीक है। तो ओनली क्या आंसर आ गया नाइन सी सिक्स। चलो इसको सोल्व कर दो फुर्ती से, factorial nine factorial six into factorial three, तो क्या आ गया देखो nine eight seven upon six, six को कैंसिल करोगे तो ये फोर टाइम्स आ गया, ये थ्री टाइम बारह into three, sorry three into four twelve into seven 84 आ गया। क्या आ गया? 84। तो उसमें x की पावर 18 का जो कोफिशिएंट है वो क्या होगा? 84। तो उसका करेक्ट ऑप्शन होगा फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था ये, बट आपको पहले इस जो प्रोडक्ट गिवन था इसको ओनली a प्लस बी की पावर n में कन्वर्ट, ये तो सिंपल हो गया ना, 1 के साथ x की पावर 18 का कोफिशिएंट लेना था और x स्क्वायर के साथ x की पावर 16 का, बट इसमें x की पावर 16 का कोफिशिएंट तो डज नॉट प्रेजेंट, तो ओनली नाइन सी सिक्स आंसर आ गया इसका। ठीक है, चलो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाँ देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, हाँ 22, the term independent of x in the expansion of this part is equal to, simple question है, इन दोनों के मल्टीप्लाई में आपको x से इंडिपेंडेंट टर्म को फाइंड आउट करना है। तो मैंने यही मेथड बताया था आपको, ये सिंपल सी बात है, ये तो एक सिंपल है ना, a माइनस बी। सबसे पहले क्या करोगे, इसकी जनरल टर्म लिखोगे आप टी आर प्लस वन। इसमें क्या करना है, वन बाय सिक्सटीन के साथ तो आप लोगे कांस्टेंट टर्म, और x की पावर एट अपॉन एटीन के साथ क्या लोगे, x की पावर माइनस एट का कोफिशिएंट, दिस पार्ट में से वन बाय सिक्सटीन के लिए तो इसमें से क्या लोगे कांस्टेंट टर्म, और माइनस x की पावर एट अपॉन एट्टी वन के लिए इन दोनों के मल्टीप्लाई में टर्म इंडिपेंडेंट लाने के लिए क्या करोगे, x की पावर माइनस एट का कोफिशिएंट। तो चलो करते हैं। तो सबसे पहले आप लिखोगे इसकी जनरल टर्म, तो T R plus one term क्या होगी बोलो, सिक्स सी आर, क्या होगी बोलो, six C R two x square की power six minus r into minus three upon x square की पावर आर। सबसे पहले क्या लिखोगे जनरल टर्म, उसके बाद मैंने बोला था कि x की ऑल पावर को आपको एक साथ शिफ्ट करना है या अरेंज करना है, तो देखो क्या गया equal to six C R, ठीक है, ये आ गया टू की पावर, कांस्टेंट टर्म को तो सेपरेट कर दो बेटा, टू की पावर आ गया सिक्स माइनस आर, ऐसे इधर से माइनस थ्री की पावर आर, ये तो कांस्टेंट टर्म शिफ्ट हुई। अब x की टर्म क्या होगी, एक्स स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई तो क्या आ गया x की पावर ट्वेल्व माइनस टू आर, और ये आ गया ऊपर जाके अगेन न्यूमरेटर में आ गया x की पावर माइनस टू आर, तो बेस इक्वल तो पावर को ऐड कर सकते हैं, तो फाइनली कितना आ गया ट्वेल्व माइनस फोर आर। ये आपके पास इसकी जनरल टर्म मिल चुकी है। तो अब सुनो अपन को क्या लिखना है, term independent of x, term independent of x equal to, x से क्या लिखनी है, इंडिपेंडेंट टर्म। तो देखो क्या होगी, वन बाय सिक्सटीन को जब आप इसकी कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो दोनों का मल्टीप्लाई क्या होगा, ये कांस्टेंट टर्म। तो देखो क्या आ गया, वन बाय सिक्सटी इंटू, हाँ वन बाय सिक्सटी को किससे मल्टीप्लाई करोगे, इसकी कांस्टेंट टर्म से। तो ये कांस्टेंट कब होगा, जब this part is become zero, तो ये जीरो कब होगा, when r equal to three. X की power twelve minus four r zero कब होगा, when r equal to three, क्योंकि आर को थ्री लेने पे four into three twelve minus twelve zero, x की पावर जीरो आ गया वन। तो आर को इसमें थ्री पुट कर दो ना, तो कितना आ गया बोलो, six C three, six minus three three तो एट, और माइनस थ्री की power three is minus twenty seven. चलो उसको सॉल्व करेंगे बाद में भी, तो एक बार लिख देते हैं। उसके बाद क्या करना है देखो, minus one by eighty one, x की पावर एट है तो उसमें से क्या लगोगे, एक्स की पावर माइनस एट। क्यों, क्योंकि एक्स की पावर एट इंटू एक्स की पावर माइनस एट, एक्स की पावर जीरो, तो अगेन कांस्टेंट मिल जाएगी। तो इसको माइनस एट करोगे तो क्या आ गया, twelve minus four r equal to minus eight, तो twenty equal to four r, तो आर क्या आ गया बेटा फाइव, क्योंकि आर को जब फाइव लोगे तो क्या जाएगा, एक्स की पावर माइनस एट। तो ध्यान रखना आर को क्या पुट करना है इसमें फाइव, तो कितना जाएगा कोफिशिएंट, माइनस के one by eighty one into, चलो आर को क्या पुट करना है फाइव, तो six C five into six minus five is one, तो ओनली टू आ गया। और ये क्या आ गया, माइनस थ्री की पावर फाइव, तो माइनस बारह की, तो इसको क्या कर देगा प्लस इंटू थ्री की पावर फाइव, ये आ गया। अब इसको अपन को फर्दर सॉल्व करना है, चलो तो करते हैं सॉल्व। और क्या है देखो सॉल्व कैसे करोगे, सिंपल है। सबसे पहले तो देखो सिक्स सी थ्री की वैल्यू क्या होगी, factorial six upon factorial three factorial three, तो six five four factorial three, six से सिक्स तो ट्वेंटी आ गए। ये कितना आ गया बोलो ट्वेंटी, ये ट्वेंटी ये सिक्सटी, तो ट्वेंटी बाय सिक्सटी थ्री हो गया ना, और थ्री को इससे कैंसिल करोगे तो माइनस नाइन, तो माइनस नाइन और एट माइनस के सेवेंटी टू, क्या गया बोलो माइनस के सेवेंटी टू। दोबारा सुन लो, सिक्सटी थ्री को ट्वेंटी लेना है, twenty upon sixty is three, three को ट्वेंटी सेवन से कैंसिल करोगे तो माइनस नाइन और एट माइनस के सेवेंटी टू प्लस, क्योंकि प्लस आ रहा है ना बीच में, इधर आओ, ये क्या थ्री की पावर फोर है, क्या बोलो थ्री की पावर फोर, ये थ्री की पावर फोर है, थ्री की पावर फाइव, तो ओनली क्या रह गया थ्री रह गया ना इसमें, ओनली क्या रह गया थ्री। सिक्सटी फाइव का मतलब सिक्सटी वन, तो सिक्स और three into two six, six into six क्या गया थर्टी सिक्स, तो उसको बेटा जब आप सॉल्व करोगे तो क्या आ गया माइनस के थर्टी सिक्स। तो सिंपल हो गया क्वेश्चन। चलो तो देखते हैं इसका कौन सा ऑप्शन होगा करेक्ट। एक सेकंड सॉरी, माइनस के थर्टी सिक्स, इसका सेकेंड ऑप्शन होगा, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था ये। वन बाय सिक्सटीन के लिए सबसे पहले इसकी जनरल टर्म लिखो आप, उसमें x की ऑल पावर को एक साथ लिखें। आफ्टर दैट आपको क्या लिखना है, टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ x। तो वन बाय सिक्सटीन के लिए इसको इसकी कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कांस्टेंट कब होगा, when are is three. तो वन बाय सिक्सटी, आर को थ्री लेने पे आ गया सिक्सटी थ्री, टू की पावर थ्री और माइनस थ्री की पावर थ्री। उसके बाद minus one by eighty one है तो x की पावर एट के लिए क्या लगोगे, x की पावर माइनस एट, तो r क्या आ गया था माइनस, r आ गया था फाइव, तो r को फाइव लेने पे माइनस के one by eighty one, sixty five, two और माइनस थ्री की पावर फाइव, तो माइनस माइनस क्या बना दिया मैंने प्लस। उसके बाद आप सॉल्व करो, चलो ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था ये। उसके बाद बेटा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, twenty three, twenty C one plus two square twenty C two plus three square twenty C three plus dot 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 twenty का स्क्वायर ट्वेंटी सी ट्वेंटी। ये गिवन है आपको ए इंटू टू की power beta, then the ordered pair A comma beta is. चलो देखते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन को करने के दो ऑप्शन है अपने पास, दो मेथड है। तो मैं आपको एक देखो एक मेथड तो क्या है, ये twenty C one twenty C two है, तो आप एक काम करो वन प्लस, ये समझा देता हूं मैं आपको, सोल्व दूसरे मेथड से बताऊंगा आपको। इसका लिखो वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी का एक्सपेंशन, तो क्या आएगा बोलो, twenty C zero plus twenty C one x plus twenty C two x square plus twenty C three x cube plus dot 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 plus twenty C twenty x की पावर ट्वेंटी। अब देखो आपको क्या करना है, सी वन के मल्टीप्लाई में वन लाना है, सी टू के मल्टीप्लाई में टू स्क्वायर लाना है, सी थ्री के मल्टीप्लाई में थ्री स्क्वायर और सी ट्वेंटी के मल्टीप्लाई में ट्वेंटी स्क्वायर। तो सबसे पहले जब भी आपको ये पता है कि बाइनोमियल कोफिशिएंट के मल्टीप्लाई में कुछ कांस्टेंट टर्म लानी है तो अपन करते हैं डिफरेंशिएशन, और अगर डिनोमिनेटर में लेके आनी है कुछ टर्म तो क्या करते हैं इंटीग्रेशन। दो मेथड है, दोनों समझना आप। तो इसमें तो क्या करोगे, इसका डायरेक्ट देखो सिंपल सी बात क्या है, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन तो टू आगे मल्टीप्लाई में, एक्स को करोगे तो थ्री आगे मल्टीप्लाई में, और एक्स की पावर ट्वेंटी का करोगे तो मल्टीप्लाई में क्या आ गया बेटा ट्वेंटी। तो आप डायरेक्ट क्या करो, differentiation with respect to x in both side. तो ये करने के बाद देखो क्या गया, twenty of one plus x की पावर नाइनटीन इक्वल टू इसका तो जीरो हो गया, हटाओ, तो twenty C one plus two dot twenty C two x plus three dot twenty C two sorry twenty C three x square dot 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 plus of कितना ट्वेंटी सी ट्वेंटी एक्स की पावर नाइनटीन। इधर ट्वेंटी लिखना था सॉरी, ये आ गया। अब मतलब आपने क्या किया, वन टू थ्री फोर तो आ गया मल्टीप्लाई में, अब इसकी पावर लानी है अगेन टू स्क्वायर थ्री स्क्वायर। तो इधर सुनो, आपने अगर डायरेक्ट अगेन डिफरेंशिएशन किया तो x का वन हो गया तो टू रह गया ओनली, इधर क्या आ गया थ्री इंटू टू। और एक बात बताओ, इस x की जगह एक्स स्क्वायर हो तो अगेन क्या जाएगा two into two two square, इधर एक्स क्यूब होगा तो three into three three square. तो अब क्या करना है, एक बार इसको क्या करो एक्स से मल्टीप्लाई करो बोथ साइड। तो जब आप इसको एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या गया देखो, ट्वेंटी तो कांस्टेंट है, एक्स वन प्लस एक्स की पावर नाइनटीन इक्वल टू क्या गया देखो, twenty C one x plus two dot twenty C two x square plus three dot twenty C three x cube plus, अब देख लेना बाद में कोई दिक्कत नहीं है, इधर भी x की पावर ट्वेंटी हो जाएगा तो डिफरेंशिएशन से ट्वेंटी का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है ना। कर दिए अपने x से मल्टीप्लाई। अब अगेन क्या करना है, differentiation with respect to x, इसका डिफरेंशिएशन किया। अगेन क्या करोगे, अगेन डिफरेंशिएशन करना आपको, तो ये आ गया फर्स्ट इंटू सेकंड से, लेफ्ट साइड का डिफरेंशिएशन किससे करना, फर्स्ट इंटू सेकंड से। चलो तो करते हैं और क्या है। तो ट्वेंटी ब्रैकेट एक्स का करोगे तो वन, तो ओनली दिस पार्ट आ गया, वन प्लस एक्स की power nineteen plus x as it is, one plus x की पावर नाइनटीन का करोगे तो नाइनटीन मल्टीप्लाई में, और ये आ गया वन प्लस एक्स की पावर एटीन। बोलो यस और नो। इक्वल टू इधर क्या आ गया देखो, twenty C one plus two square twenty C two x plus three square twenty C three x square up to so on. बोलो हाँ है ना, करके देख लो आप। अब आपको कुछ नहीं करना, put both side x equal to one. आप x को वन पुट करोगे तो राइट साइड में तो आ गया अपना क्वेश्चन, x को वन पुट करोगे तो राइट साइड में तो क्या आ गया अपना क्वेश्चन, क्या आ गया twenty C one plus two square twenty C two plus three square twenty C three up to so on. तो राइट साइड में तो अपना क्वेश्चन आ गया, तो क्या आ गया क्वेश्चन इक्वल टू, मतलब क्वेश्चन का जो लेफ्ट पार्ट है वो किसके इक्विवेलेंट आ गया, पुट करो x को वन, तो ट्वेंटी ब्रैकेट में वन प्लस वन टू की पावर नाइनटीन प्लस नाइनटीन डॉट टू की पावर एटीन। इसको प्रॉपर सॉल्व करना एक बार, कितना आता है देखते हैं अभी। देखो इन दोनों में कॉमन आ रहा है टू की पावर एटीन, तो जब आप टू की पावर एटीन कॉमन लोगे तो कितना आ गया देखो नाइनटीन और टू दोबारा सुनो, टू की पावर एटीन कॉमन तो ओनली टू रह गया और इधर नाइनटीन, नाइनटीन और टू ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आ गया forty two zero, four two zero, इक्कीस दूना बयालीस और जीरो, ठीक है। तो अब देखते हैं इसने क्वेश्चन कैसे लिखा हुआ है। हाँ, इसने लिखा हुआ है ए टू की पावर बीटा, ए टू की पावर बीटा, तो इसमें ए तो आ गया फोर ट्वेंटी और बीटा आ गया एटीन। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? ए फोर ट्वेंटी और बी आ गया एटीन, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया फर्स्ट ऑप्शन। इसको ऐसे भी कर सकता है, देखो दोबारा, अभी तो आंसर क्या आ गया, ए तो आ गया फोर ट्वेंटी और बीटा आ गया एटीन। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वो कि इसमें से ओनली टू कॉमन ले सकता हूं मैं आपसे, इसमें से अगर ओनली टू कॉमन लोगे, टू क्या फोर कॉमन आ सकता है ना, इसमें से जब आपने क्या लिया फोर कॉमन, तो फोर कॉमन लेने से देखो क्या आ सकता है, टू की पावर ट्वेंटी इंटू फोर कॉमन लोगे तो वन जीरो फाइव, मतलब ए तो आ जाएगा वन जीरो फाइव और बीटा आ जाएगा ट्वेंटी, बट ऐसा ऑप्शन है नहीं, तो अभी तो अपना करेक्ट आंसर क्या होगा, ए तो आ गया फोर ट्वेंटी और बीटा आ गया एटी। तो एक मेथड तो क्या है कि जब भी बाइनोमियल कोएफिशिएंट समेशन में हो और उनके मल्टीप्लाई में कुछ कांस्टेंट टर्म प्रेजेंट हो, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, वन प्लस एक्स की पावर जो भी प्रीफिक्स है उसका एक्सपेंशन लिखो और उसका क्या करना है डिफरेंशिएशन। कभी कभार तो डायरेक्ट डिफरेंशिएशन से आंसर आ जाता है, कभी कभार उसमें एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ सकता है, एक्स स्क्वायर से अप टू सो ऑन। तो एक मेथड तो हो गया ये। अब एक सेकंड मेथड है, उसको मैं लिख देता हूँ, सिंपल है, उससे भी बहुत जल्दी आंसर आएगा। क्या करना है, देखो ये तो ठीक है, डिफरेंशिएशन जिसको आता है वो कर सकता है, अदरवाइज अपन इसको प्योरली किससे कर सकते हैं, Binomial Theorem से। तो Binomial Theorem से कैसे करना है बेटा, सबसे पहले आप इस लेफ्ट साइड का लिखो सिग्मा, तो देखो इसका सिग्मा क्या होगा, आर इक्वल टू, ये क्या है twenty C R into R square. देख लो ढंग से आप, आर को वन लेने पे फर्स्ट टर्म, टू लेने पे सेकंड टर्म, थ्री लेने पे थर्ड टर्म और आर को ट्वेंटी लेने पे लास्ट टर्म, ये आ गया ना। अब इसको अपन, ऐसा क्वेश्चन कल भी आया था एक, अपने जो स्टार्टिंग में किए थे ना क्वेश्चन, उसमें भी एक ऐसा क्वेश्चन आया था। तो R square twenty C R को कैसे सोल्व करना था, देखो मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, R dot twenty C R, ये आर और इसका सफिक्स अगर सेम है तो उसको क्या लिख सकते हैं, इस पावर को मल्टीप्लाई में लाओ, प्रीफिक्स को मल्टीप्लाई में, और ये आ जाएगा नाइन, एक एक कम कर दो दोनों में से, nineteen C R minus one. तो देखो कैसे करना है बेटा, आर स्क्वायर है तो एक आर को तो बाहर रखना आप, और एक आर को इसके साथ एडजस्ट करोगे तो कितना आ गया, सिग्मा आर इक्वल टू वन से ट्वेंटी आर इंटू कितना, भाई इसको लिखोगे आप R into R dot twenty C R. अब मेरी बात पल्ले पड़ी ना, ऐसे लिखना था इसको, और इसका फॉर्मूला क्या आ गया, twenty nineteen C R minus one. हाँ लिमिट तो वन से हो सकती है स्टार्ट, कोई दिक्कत नहीं है। ये आ गया ना, तो देखो ट्वेंटी तो कांस्टेंट है, अभी भी इसके अंदर आर आ रहा है सिग्मा के अंदर, तो इस आर को देखो कैसे करना है, इधर आओ सभी, Equal to twenty bracket sigma R equal to one से ट्वेंटी, इसका सफिक्स आर माइनस वन है, ये आर की जगह अगर क्या होता है twenty are minus one, R की जगह क्या होता है आर माइनस वन, तो मैं अगेन इस फॉर्मूले का क्या कर सकता था यूज। तो एक काम करो ना, इस आर को आप लिखो बेटा R minus one plus one और twenty C sorry nineteen C R minus one, क्या लिखना है nineteen C R minus one. बोलो अब किसी को डाउट है क्या? इसको तो कर दो इसके साथ मल्टीप्लाई और वन के साथ का कर दो separate multiply. R minus one को मल्टीप्लाई करोगे nineteen C R minus one से और प्लस वन को अगेन मल्टीप्लाई करोगे nineteen C R minus one से, तो देखो क्या आ गया twenty sigma R equal to, अब सुनो मैं डायरेक्ट लिखता हूं उसको, R minus one nineteen C R minus one, तो क्या करते हैं प्रीफिक्स को मल्टीप्लाई में लाओगे इनटू एक एक पावर क्या करते हैं कम, तो सॉरी नाइनटीन में से एक कम करोगे तो क्या आ गया एटीन, तो eighteen C R minus two. अब इसमें लिमिट कहां से स्टार्ट करोगे टू से, टू से लेके ट्वेंटी प्लस सिग्मा, ये तो सेम ही है, आर इक्वल टू वन से ट्वेंटी कितना nineteen C R minus one, वो सेम ही प्रोसीजर है। अब तो देखो अपने क्या किया, सिग्मा के अंदर से जो वेरिएबल पार्ट था आर उसको रिमूव कर दिया, ओनली एन सी आर रह गया इसके अंदर, क्या रह गया, सिंपल सी बात है, सिग्मा लिखने के बाद जो एन सी आर है उसके अलावा वेरिएबल टर्म कुछ भी नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, उसको रिमूव करोगे आप तो हंड्रेड परसेंट जो फॉर्मूले पढ़े थे ना स्टार्टिंग के चार, C zero plus C one plus C two plus C N, two की पावर एन वाला फॉर्मूला, या माइनस या इवन का सम या ऑड कोफिशिएंट का सम, ये फॉर्मूले यूज होते हैं हमेशा क्वेश्चन में। तो देखो कितना आ गया, आर को ये तो नाइनटीन तो कांस्टेंट है, तो कितना आ गया eighteen C zero plus eight, इसका जब सिग्मा ओपन करोगे बेटा क्या करोगे सिग्मा ओपन, तो कितना आ गया बोलो नाइनटीन तो कांस्टेंट है ब्रैकेट के बाहर, तो क्या आ गया eighteen C zero plus eighteen C one plus eighteen C two dot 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 eighteen C eighteen, तो दिस टू की पावर एटीन प्लस आर को वन लेने पे nineteen C zero nineteen C one nineteen C two dot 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 nineteen C nineteen, तो ये आ गया टू की पावर नाइनटीन, ये हो गया सॉल्व। और क्या है, अब आप इसको अगेन सॉल्व कर दो, तो पहले की तरह सॉल्व करना है, टू की पावर एटीन कॉमन लोगे, क्या लोगे टू की सेम ही, देखो आपने जब उसमें एक्स को वन पुट किया तो यही स्टेप आई थी, देखो ढंग से आप, तो सेम प्रोसीजर है बाद में तो, तो एक्स को जब आप सॉरी टू की पावर एटीन कॉमन लोगे तो nineteen plus two twenty one, twenty one को टू से ट्वेंटी वन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ गया फोर ट्वेंटी, तो आ गया ना फोर ट्वेंटी इंटू टू की पावर एटीन, तो अगेन ए तो आ गया फोर ट्वेंटी और बीटा आ गया एटीन, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी मेथड यूज कर सकते हो, और ये मेरे अकॉर्डिंग ठीक है, दोनों ही ज्यादा टफ नहीं इतने, बस चार पांच लाइन का क्वेश्चन है और क्या है, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखते हैं बेटा next question is the greatest positive value, the greatest positive integer k for which 49 की पावर k plus one, fourteen which 49 की power k plus one is factor of sum of this part is. आपको k की ग्रेटेस्ट पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू बतानी है जिसके लिए दिस पार्ट, दिस पार्ट का क्या एक फैक्टर है। क्या है इसका फैक्टर का मतलब इससे ये कंप्लीटली डिविजिबल है, ठीक है ना। तो देखो क्या करना है, सबसे पहले अपन इसको सोल्व करते हैं। इसका मीनिंग यही तो है ना, दिस पार्ट में आप दिस पार्ट से डिवाइड करते हो तो के की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है डिविजिबल के लिए, ठीक है। तो देखो इसको जब आप एक्सपेंशन को सोल्व करोगे तो पता है क्या चीज, देखो ढंग से आप, आप रिवर्स देखो, आप one plus forty nine forty nine square dot dot dot, ये क्या जीपी है जिसकी फर्स्ट टर्म वन है, कॉमन रेशियो फोर्टी नाइन है और नंबर ऑफ टर्म्स क्या देखो ये फोर्टी नाइन की पावर वन है, one two three one twenty five और एक एक्स्ट्रा टर्म क्या है प्लस वन, तो टोटल टर्म क्या है वन ट्वेंटी सिक्स। तो ई क्या आ गया इसका एक्सपेंशन, ए आर की power n minus one upon r minus one, तो ए तो वन है तो ओनली आ गया आर का मतलब फोर्टी नाइन की power one twenty six minus one upon forty eight. ये आपने क्या किया, जो सम गिवन था इसको जीपी के फॉर्मूले से सॉल्व किया है। अब देखो इसको किससे डिवाइड करते हैं अपन, 49 की पावर की प्लस वन से, तो ये कंप्लीटली डिविजिबल होना चाहिए। तो अभी तो दिख ही नहीं रहा ना डिविजिबल, उस अपन को तो क्या लेना है, इसका एक फैक्टर लेके आना 49 प्लस के, फिर ही अपन बोल सकते हैं कि हाँ ये इसका क्या डिविजिबल। तो देखो बेटा इसमें क्या करना है, ई इक्वल टू, ये एक फॉर्मूला बन गया शायद, 49 की पावर 63 का स्क्वायर, देखो यही आता है माइनस वन का स्क्वायर अपन 48। बोलो अरे इसको मैं कुछ नहीं किया, a square minus b square के फॉर्मूले में क्या कर दिया कन्वर्ट। बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये, बस थोड़ा सा आपको सोचना था। तो कितना आ गया देखो, a square minus b square, a minus b और ए प्लस बी, तो ये आ गया 49 की पावर 63 प्लस वन और दिस पार्ट इज 49 की power 63 minus one upon forty eight. बोलो किसी को कोई दिक्कत है क्या, ठीक है ना। उसके बाद देखो क्या करना है, इसको अपन को दिस पार्ट से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले तो 48 हटाना चाहिए। अरे सिंपल सी बात है ना, इससे डिवाइड करोगे आप तो देखो के आप 63 लोगे तो हो गया डिवाइड, बट के को 63 लेने से ये तो कैंसिल हो गया, बट ये 48 भी तो हटना चाहिए इधर से, जब भी तो अपन बोल सकते हैं कि हाँ इससे कंप्लीटली डिविजिबल है। तो इस 48 को रिमूव करने के लिए देखो क्या करना है, ये जो ये क्या है 49, 49 की पावर 63 माइनस वन, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, यही सोचना था इसमें। देखो मैं एक बार लिख के देखता हूं फिर आप बताना। One plus forty nine plus ये देखो, ये जीपी का समय देखो ढंग से, ये जो कंप्लीट पार्ट है ना, देखो ढंग से एक बार अगेन। इतना लिखने के बाद क्या करना था आपको, 49 की पावर के प्लस वन से डिवाइड करना है। तो डिवाइड करोगे आप तो के 63 हो सकता है, बट इस 48 को भी तो रिमूव करना है डिनोमिनेटर से यार, कंप्लीट डिविजिबल के लिए। तो इसको देखो आप, ये जो ये वाला पार्ट है 49 की पावर 63 माइनस वन अपॉन फोर्टी ये क्या चीज है देखो, ये 1 प्लस 49 प्लस 49 का स्क्वायर डॉट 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 49 की पावर 62, इसका समेशन है। ये जीपीए देखो, इसकी फर्स्ट टर्म 1 है, कॉमन रेशियो 49 है और नंबर ऑफ टर्म क्या 63। तो ए का मीनिंग 1, आर 49 की power 63 minus 1 upon R minus 1, बोलो हाँ है ना। तो ये क्या आ गया, क्या आ गया देखो, E इक्वल टू कितना, 49 की पावर 63 प्लस 1 इंटू ये क्या है बोलो, 1 प्लस 49 प्लस 49 का स्क्वायर डॉट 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 49 की पावर 62। इस जीपी का जब सम लिखोगे तो ये वाला पार्ट है जो मैंने अभी ये डार्क किया है, ठीक है ना। चलो तो अब अपन इसको किससे डिवाइड करेंगे, ये कभी भी 49 की पावर के प्लस वन से क्या नहीं हो सकता, डिवाइड हो ही नहीं सकता, सिंपल सी बात ये है, ठीक है ना। तो के क्या होगा मैक्सिमम 63, के को जब आप 63 लोगे तो ये वाला पार्ट कंप्लीटली ये के की मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल क्या, ये स्टेप इसमें क्रिटिकल थी, ये वाली, ये मेन स्टेप थी इसमें, इतना तो कर दोगे आप, ए स्क्वायर माइनस बी। इसके बाद इसको देखना था कि इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको दिस पार्ट लिखना था जीपी के फॉर्मूले से, ठीक है। चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन इज 25, रीड करो सभी। The number of ordered pair R comma K for which this part where K is an integer, मतलब आपको आर और के में एक रिलेशन गिवन है, तो आपको आर और के के ऑर्डर्ड पेयर फाइंड आउट करने हैं। Number of ordered pair R comma K for which six into fifteen thirty five C R equal to K square minus three thirty six C R plus one. ये मतलब आर और के के वो ऑर्डर्ड पेयर लेने आपको जो इस कंडीशन को क्या करते हैं सेटिस्फाई, और उसमें के बोला गया के इज एन इंटीजर, के क्या है एक इंटीजर नंबर है, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन मेरे को याद है आईआईटी के अंदर आ चुका 2005 या 4 में एग्जैक्ट, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन था वो, उसमें के का इंटरवल पूछा गया था। चलो अब देखते हैं इसमें क्या करना है, इधर आओ सभी।
सॉल्व करने से पहले एक बात सुन लो, ये 35 सी आर है या 36 सी आर प्लस वन है, तो इसमें आर की वैल्यू 35 से क्या नहीं हो सकती, ग्रेटर नहीं हो सकती। तो फर्स्ट कंडीशन तो लिख देता हूं मैं, r is less than equal to 35, और आर की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है इसमें, माइनस वन। क्वेश्चन बोला कि कुछ आर के लिए, नो, आर की वैल्यू मिनिमम, सॉरी इधर देखो ना, आर की वैल्यू मिनिमम क्या हो सकती है, जीरो। तो बस ध्यान रखना है कि आर लाइज बिटवीन जीरो से 35, एक कंडीशन तो ये यूज करनी है। उसके बाद रहो, ये वाला पार्ट एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, ये वाला पार्ट भी पॉजिटिव। मेरी बात सुनो, six into fifteen thirty five C R, ये कैसी वैल्यू होगी, पॉजिटिव, क्योंकि N C R is always positive, और ये भी एनसीआर तो ये भी क्या ऑलवेज पॉजिटिव, तो पॉजिटिव और ये पॉजिटिव, तो K square minus three is always positive. तो मैं लिख सकता हूं K square minus three is greater than zero, then K square greater than three, then mod K greater than equal to, जब भी स्क्वायर रूट लेते तो क्या लगाते हैं, मोड। मोड के की वैल्यू क्या होगी, रूट थ्री से ग्रेटर, मतलब ये इसमें के या तो रूट थ्री से ग्रेटर होगा या माइनस रूट थ्री से लेस होगा। ये टू कंडीशन है जिनको अपन को रिमेंबर दिस। अब अपन इसको पहले सॉल्व करते हैं, तो चलो इसको सॉल्व करो सभी, तो क्या आएगा, six into factorial thirty five upon कितना, factorial thirty five minus R into factorial, ठीक है, इक्वल टू इधर क्या आना है बोलो, K square minus three thirty six का फैक्टोरियल अपॉन कितना, फैक्टोरियल दिस माइनस दिस, तो thirty five minus R into factorial R plus one. तो देखो ये वाला पार्ट तो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, इसको लिख सकते हैं thirty six into factorial thirty five, तो इससे ये वाला पार्ट कैंसिल हो गया, और इसको लिख सकते हैं R plus one into factorial R, इसको क्या लिखोगे, R plus one into factorial R, तो इससे ये वाला पार्ट कैंसिल, इसको क्या लिखोगे, thirty six into factorial thirty five, तो इससे कौन सा वाला पार्ट कैंसिल, ये वाला पार्ट, तो थर्टी सिक्स और सिक्स है, तो ओनली इधर क्या आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है, मतलब फाइनली क्या आ गया, ये तो सारा पार्ट कैंसिल हो गया लेफ्ट में, तो one equal to six into K square minus three upon R plus one, ये इससे फाइनली आ गया, ठीक है। अभी देखते हैं क्या करना है इसमें। इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या, इसमें के और आर को सेपरेट करते हैं अपन, आर प्लस वन को इससे मल्टीप्लाई कर दो और सिक्स से डिवाइड कर दो, तो देखो फाइनली कितना आ गया, K square minus three equal to कितना, R plus one upon six, क्या आ गया, R plus one upon six. और दिस पार्ट आने के बाद आप एक काम कर सकते हो, इस थ्री को भी उधर शिफ्ट कर सकते हो, थ्री को उधर शिफ्ट करोगे तो क्या आ गया, के स्क्वायर इक्वल टू ये प्लस थ्री तो अठारह और एक उन्नीस, मैंने सीधा एलसीएम भी ले लिया है, के स्क्वायर इक्वल टू आ गया r plus nineteen by six. अब अपन को इसको देखो फर्दर सॉल्व करना है कि कैसे करोगे, इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या। अब अपन को के और आर की इंटीग्रल वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। के आपका इंटीजर है, नेगेटिव पॉजिटिव हो सकता है। तो देखो सभी ये कर दोगे सभी। सबसे पहले आपने आर को लिखा जीरो से थर्टी फाइव, क्यों? क्योंकि आर की मैक्सिमम वैल्यू थर्टी फाइव हो सकती है और मिनिमम वैल्यू जीरो। फिर ये वाला पार्ट पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, तो k square minus three is also positive, तो मोड के आ गया रूट थ्री। अब इधर देखो इसमें क्या करना है, ये सब प्लस में है ना, आर की मिनिमम वैल्यू क्या है जीरो, तो ये मिनिमम आ गया नाइनटीन बाय सिक्स। क्या आ गया मिनिमम नाइनटीन बाय सिक्स। और आर की मैक्सिमम वैल्यू क्या है थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव में नाइनटीन ऐड करोगे तो कितना आ गया थर्टी फाइव और nine forty four, fifty four by six, मतलब नाइन आ गए। तो के स्क्वायर की जो रेंज है वो क्या मिलेगी, अरे आर की मिनिमम वैल्यू जीरो पुट करोगे तो के स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू आई है नाइनटीन बाय सिक्स और मैक्सिमम वैल्यू क्या मिली आपको नाइन। तो चलो मैं ये लिखता हूं फिर आपको समझाता हूं, ठीक है ना। इधर आओ सब, ये हटा देते इधर से, अपन लिख सकते हैं इक्वेशन फर्स्ट से, in first and second equation क्या k square is lies between कितना नाइनटीन बाय सिक्स से नाइन। अब सुनो के आपका इंटीजर है तो के स्क्वायर, के स्क्वायर भी क्या होगा इंटीजर। के अगर इंटीजर है तो के स्क्वायर भी क्या होगा इंटीजर। तो नाइनटीन बाय सिक्स का मीनिंग तो कितना है थ्री पॉइंट समथिंग, कितना बोलो थ्री पॉइंट समथिंग। तो थ्री पॉइंट समथिंग से जस्ट ग्रेटर इंटीजर कौन सा होगा फोर, तो four less than equal to k square less than nine. तो इसको जब फर्दर सोल्व करोगे आप तो क्या गया mod k belongs to two से थ्री, बोलो हाँ है ना। और अब बताओ मोड के आपका टू से थ्री आ गया तो के क्या आ गया माइनस थ्री से माइनस टू एंड टू से थ्री। और क्वेश्चन में बोला गया के इज इंटीजर, तो के आपका इंटीजर है, तो बताओ के की वैल्यू क्या हो सकती है, या तो के हो सकता है प्लस माइनस टू या फिर के हो सकता है प्लस माइनस थ्री। और आपसे यही तो बोला था ना mod k greater than root three, हाँ तो के को टू लेने पे two greater than one point seven और three greater than one point seven, तो के क्या आ गया plus minus two and k equal to plus minus three. अब सिंपल सी बात क्या है, के को प्लस माइनस टू और प्लस माइनस थ्री लेने पे आर भी क्या आना चाहिए इंटीजर आना चाहिए ना, क्योंकि अपन से आर कॉमा के का नंबर ऑफ ऑर्डर्ड पेयर पूछे। तो एक काम करते हैं अपन इस इक्वेशन से आर की वैल्यू चेक करते हैं फटाफट। तो देखो आर को टू लोगे वैसे आ रहा है ना, बस सिंपल सी बात है, आर पॉजिटिव आना चाहिए। आर को टू लेने पे देखो क्या गया, या के स्क्वायर को सीधा टू लो ना, के स्क्वायर कितना आ गया फोर, प्लस टू लो या minus two, k square is four, four लोगे तो six into four twenty four, twenty four में से नाइनटीन माइनस करोगे, हाँ तो आर इंटीजर आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। सिमिलरली के को प्लस माइनस थ्री लोगे तो nine into six fifty four minus nine r आ गया थर्टी फोर, हाँ तो सही है भी, आर की वैल्यू जीरो से ग्रेटर आ रही है इसमें और थर्टी फाइव से लेस आ रही है। इसका मीनिंग जब के को प्लस टू लोगे तो आर की वन वैल्यू मिलेगी, माइनस टू लेने पे भी सेकंड वैल्यू मिलेगी, ना ना गलत बोल गया मैं, आर के को प्लस माइनस टू लेने पे आर की सिंगल वैल्यू मिलेगी, बट ऑर्डर्ड पेयर तो दो ही हुए ना, टू कोमा आर और minus two comma r, r दोनों में सेम है। ऐसे ही के को प्लस माइनस थ्री लोगे तो आर की एक single value, but ordered pair कितने होंगे, इसके भी रेस्पेक्ट में दो ऑर्डर्ड पेयर और इसके रेस्पेक्ट में भी टू ऑर्डर्ड पेयर, तो टोटल ऑर्डर्ड पेयर कितने होंगे फोर, ठीक है। तो इस टाइप से आपको एक कंडीशंस को इसमें यूज करना था, अदरवाइज सिंपल था क्वेश्चन तो, ठीक है। As it is question JEE में आईआईटी के अंदर आया हुआ टू थाउजेंड फाइव या फोर में, ठीक है। चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सभी पढ़ो, the coefficient of x की power seven in the expansion of this part is, इसके एक्सपेंशन में आपको x की पावर सेवन का क्या फाइंड आउट करना है, कॉफिशिएंट। तो देखो क्या करना है इसमें। अब देखो अगर आप नॉर्मली करोगे तो देखो क्या करोगे, इसमें से x की पावर सेवन का कोफिशिएंट फाइंड आउट करोगे, इन दोनों के मल्टीप्लाई में, इन दोनों के मल्टीप्लाई में अप टू सो ऑन, तो इसके मल्टीप्लाई में तो क्या आएगा ten C seven plus x आ रहा तो सिक्स का लोगे तो नाइन सी सिक्स आ गया, प्लस इधर क्या लोगे एक्स स्क्वायर आया तो eight C five dot dot dot. तो देखो इसके अंदर हो क्या रहा है, इसके अंदर प्रीफिक्स भी चेंज हो रहा है, आपको इस ये इसका कोफिशिएंट आ गया ना, और उसका मीनिंग क्या है कि जब बाइनोमियल कोफिशिएंट समेशन में हो तो अपन generally C zero C one C two वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, बट इसमें तो देखो क्या है इसके, हाँ ये तो ठीक है, ट्वेंटी सी सेवन को लिख सकता हूँ मैं twenty C three N C R equal to N C N minus R, ये आ गया nineteen C nine C three और ये आ गया एट सी थ्री, ये फाइव है ना भाई। आपने क्या किया, दिस पार्ट में x की पावर सेवन का कोफिशिएंट टेन सी सेवन, इन दोनों के मल्टीप्लाई में सेवन का तो उसमें से सिक्स का तो nine C six, x square है तो फाइव का लोगे तो eight C five dot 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 up to so on. इसमें तो क्या प्रीफिक्स और सफिक्स बोथ आर चेंज, इनमें तो सफिक्स और प्रीफिक्स दोनों क्या हो रहे चेंज। तो आपने इसमें क्या किया, एन सी आर को यूज किया, N C N minus R. तो इसमें क्या हुआ, इनके सफिक्स तो सेम है बट इनके प्रीफिक्स क्या हो रहे चेंज। तो अगर आप ऐसे लिखोगे समेशन तो अब इसको सॉल्व कैसे करोगे, इसको सॉल्व कैसे करोगे, तो इसको सॉल्व करने का एक अलग मेथड है। तो जो मेथड इसका अलग है सॉल्व करने का, इसको भी क्या करते हैं, इसको लिख सकते हैं अपन वन प्लस एक्स की power ten plus one plus x की power nine plus one plus x की power eight, taking the coefficient of x की पावर थ्री। ये मेथड है। तो जब इसी को सॉल्व करना है तो फिर क्यों ना अपन पहले समेशन को सॉल्व कर देना। ये जो एक्सप्रेशन गिवन है ये क्या है, देखो ढंग से, ये एक जीपी है, ये जो समेशन गिवन है क्या है, जीपी। कैसे देखो, इसको इससे डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, x upon one plus x. Third को सेकंड से डिवाइड करोगे तो अगेन क्या आ गया, x upon one plus x, ठीक है ना। तो ये जीपी है जिसकी फर्स्ट टर्म तो क्या है, वन प्लस एक्स की पावर टेन, और कॉमन रेशियो क्या है बेटा, x upon one plus x. और नंबर ऑफ टर्म्स देखो इधर क्या आ रहा है, इधर एक्स की पावर वन है, टू है, इधर टेन है, तो one two ten, ten term और एक ये टर्म, तो टोटल टर्म कितनी इसमें, इलेवन। तो समझ में आ गया, फर्स्ट टर्म आपके पास क्या है, वन प्लस एक्स की power ten, common ratio x upon one plus x और नंबर ऑफ टर्म्स is eleven. तो चलो इस एक्सपेंशन का समेशन क्या आएगा, वन प्लस एक्स की पावर टेन, मतलब फर्स्ट टर्म ब्रैकेट में क्या लिखोगे, r x upon eleven minus one upon क्या, x upon r minus one, taking the coefficient of x की पावर सेवन। चलो इसको सॉल्व कर देते हैं अपन फर्दर। तो देखो क्या करना है, आओ इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, माइनस वन माइनस एक्स, तो एक्स एक्स कैंसिल, तो ये आ गया माइनस वन अपॉन, इसको फाइनली सॉल्व करने पे क्या आ गया बेटा, माइनस के one upon one plus x. ये वन प्लस एक्स जब न्यूमीटर में आएगा तो कितना हो जाएगा ये इलेवन, वन प्लस एक्स न्यूमीटर में आएगा तो क्या आएगा, वन प्लस एक्स की पावर इलेवन। और देखो ब्रैकेट में क्या आने वाला है, ये माइनस है ना, तो इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये रिवर्स हो जाएगा, उल्टा कर दो, माइनस एक्स की power eleven upon one plus x की पावर इलेवन। ये मैंने इसको फाइनली सॉल्व कर दिया। इसमें से लेना taking the coefficient of x की पावर सेवन। बोलो कोई डाउट किसी को? इतना आने के बाद वन प्लस एक्स की पावर इलेवन से इसको ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई भी कर दो साथ के साथ। तो उसको जब ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करोगे बेटा तो देखो क्या आ गया है, वन से करने पे तो क्या आ गया, वन प्लस एक्स की पावर इलेवन माइनस ये इलेवन से इलेवन पावर कैंसिल, तो ओनली आ गया एक्स की पावर इलेवन। इन दोनों के सब्ट्रैक्शन में लेना है एक्स की पावर सेवन का कॉफिशिएंट। बोलो कोई डाउट है क्या? आपने पहले जीपी के फॉर्मूले से इसका समेशन लिखा ए ब्रैकेट में आर की power n minus one upon r minus one, इसको सॉल्व करने पे आ गया माइनस के one upon one plus x. ये वन प्लस एक्स जब न्यूमेटर में कन्वर्ट करोगे आप तो ये वाल, ये वाली पावर हो जाएगी इलेवन।
और ये माइनस को रिमूव करने के लिए इसको कर दो इंटरचेंज, तो दिस, और अगेन वन प्लस एक्स की पावर इलेवन से क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करने पे आ गया दिस पार्ट। अब इसमें से आपको लेना है एक्स की पावर सेवन का कोफिशिएंट, तो इधर से तो कुछ मिलना ही नहीं कोफिशिएंट, क्यों, क्योंकि तो पावर इलेवन है ना, तो ओनली इससे क्या मिलेगा, एक्स की पावर सेवन का कोफिशिएंट, और वो कितना होगा इलेवन सी, आपको क्या लेना है एक्स की पावर सेवन का कोफिशिएंट, तो ये पावर इलेवन है तो इसमें तो सेवन होगा ही नहीं ना, तो इस के एक्सपेंशन में आपको लेना ओनली एक्स की पावर सेवन का कोफिशिएंट, तो वो क्या होगा इलेवन सी सेवन। इसको सोल्व करते हैं अपन, तो factorial eleven upon factorial seven factorial four, चलो इसको कर दो सोल्व, क्या है, तो आ गया eleven ten nine eight upon factorial four का मतलब ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को एट से डिवाइड करोगे तो थ्री आ गया ना, थ्री को नाइन से करोगे तो three, three into eleven thirty three into ten three three zero, correct option third हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था। सबसे पहले जीपी का देखो इसको कौन सी सीरीज है, डायरेक्ट सॉल्व करने पे क्या आ गया, जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट का समेशन था उसमें सफिक्स तो सेम था बट प्रीफिक्स चेंज हो रहा था। और ये ध्यान रखें जब भी सफिक्स सेम हो और प्रीफिक्स चेंज हो तो अपन को दोबारा सीरीज से सॉल्व करना है उसको, किससे सॉल्व करना है, सीरीज से। और जब सीरीज से सॉल्व करना है तो क्यों ना पहले क्वेश्चन में जो सीरीज गिवन है उसी को सॉल्व कर दो ना, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इज 27, पढ़ो सभी क्या क्वेश्चन है। If A comma B and C are the greatest value of 19 CP comma 20 CQ and 21 CR respectively, then मतलब आपको एबीसी का रेशियो बताना और क्या है, एबीसी का रेशियो क्या है। एबीसी का मीनिंग क्या है इसमें, ये जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट है एनसीआर, इनकी मैक्सिमम वैल्यू लिखनी है। क्या लिखनी है, मैक्सिमम वैल्यू। तो अब एक बात बताओ, बाइनोमियल कोएफिशिएंट की वैल्यू मैक्सिमम कब होती है, तो ये सबको पता होना चाहिए, मैं आपको बता देता हूं। एनसीआर इज मैक्सिमम, तो इसमें टू केसेज हैं, if n belongs to odd और एक केस हो जाएगा इफ एन बिलोंग्स टू, ये अपन के स्टार्टिंग में आया हुआ था एक क्वेश्चन में कि जो मिडिल टर्म है ना, जो बाइनोमियल एक्सपेंशन है किसी का, एक्स वाई की पावर एन का जो एक्सपेंशन है उसमें जो middle term has the maximum binomial coefficient, middle term का जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट है उसकी वैल्यू ऑलवेज क्या होती है बेटा, मैक्सिमम, ठीक है ना। तो देखो एन अगर आपका इवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी, ऑड। जैसे लेट एन आपका इवन 20 मान लिया तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी, 21। तो नंबर ऑफ टर्म्स अगर आपकी 21 है तो ओनली इसकी सिंगल मिडिल टर्म होगी और वो कौन सी होगी, n by two plus one. क्या होती है, T n by two plus one. और जो मिडिल टर्म होगी उसी का कोएफिशिएंट क्या होगा, मैक्सिमम। तो एन आपका इवन है तो ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या होगा, n C n by two. क्या होगा, n C n by two. और एन अगर ऑड है तो ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या होगा, एन सी। एन अगर ऑड है, जैसे एन आपका 19 है तो नंबर ऑफ टर्म 20, तो नंबर ऑफ टर्म्स आपकी 20 है, तो उसके केस में 2 क्या होंगे, मिडिल टर्म, और दो मिडिल टर्म कौन कौन सी होंगी, n plus one by two और n plus three by two. N plus one by two, ये मैं अभी टर्म लिख रहा हूं उसके अंदर, इसमें ये तो क्या है, इसकी जनरल टर्म है T R plus one term, कि इसका जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट है वो मैक्सिमम होगा, और ये क्या आएगा T N plus one by two या N C N plus three by two, ये दोनों इसी के पार्ट है, ध्यान रखना। आ गया, ये जनरल टर्म है, not greatest term. Greatest term तो उसकी टर्म लेनी है आपको एन सी आर वाली, ठीक है। तो अब देखो इसमें यूज करते हैं अपन, तो इसके अकॉर्डिंग देखो ए क्या आ गया, ए इक्वल टू, हाँ ये 19 है, 19 कैसा नंबर है, ऑड नंबर, एन ऑड है, तो टर्म लिखो क्या होगी, 19 प्लस वन एन सी, एन का मीनिंग क्या है, नाइनटीन सी टेन या नाइनटीन सी इलेवन, ये टर्म है। तो अपन को तो T R plus one term का मीनिंग क्या होगा, मेरी बात दोबारा सुन लो, ये जो पार्ट है ये इसकी मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट है, क्या है मिडिल टर्म, तो मिडिल टर्म कौन सी है, T R plus one term है, तो आर एक कम लेना ना उसमें, तो एन को जब आप 19 लोगे, या सिंपल सी बात क्या है, इसमें से पहले 1 माइनस कर दो तो वो आपकी ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट हो जाएगा। इसमें 1 माइनस करोगे तो क्या आ गया, ये टर्म है आपकी T R plus one term, और आपको डायरेक्ट लिखना है ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट, तो एन इवन है तो ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट आएगा N C N by two, और इसमें क्या करना है, दोनों में से माइनस वन करोगे तो इसमें से माइनस वन करोगे तो क्या आएगा N C N plus one by two, और इसमें से करोगे तो क्या जाएगा बोलो, एक तो आ गया N C N plus one by two और N C N minus one by two, और दोनों की वैल्यू हमेशा सेम होती है। क्यों? क्योंकि एन सी आर को जब N C N minus R use करोगे ना तो बोथ आर इक्वल. तो चलो अपन अब करते हैं, एन आपका 19 है, एन मतलब ऑड है, तो एक काम करो इसमें पुट कर दो 19, तो 19 सी टेन, तो ए तो आ गया 19 सी टेन, वैसे फॉर्मूले पता होना चाहिए। बी के लिए क्या करोगे, इसमें एन 20 का मतलब इवन है, एन अगर इवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स ऑड होंगी, तो इसमें पुट करो इस बार, तो ट्वेंटी सी टेन क्या आ गया बोलो, एन को 20 लेने पे क्या आ गया ट्वेंटी सी टेन, और last is C equal to क्या होगा बोलो, 21 है, तो अगेन इसमें पुट करोगे ना तो twenty one C, twenty one और one, twenty two by two, twenty two by two कितना हो गया, इलेवन हो गया ना, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन सी इलेवन। आप इसमें भी पुट करके देख लेना, दोनों वैल्यू सेम आती है। इसमें पुट करने पे अगर नाइनटीन सी टेन आया था तो इसमें पुट करने पे आएगा नाइनटीन सी नाइन, और नाइनटीन सी टेन और nineteen C nine both are equal. बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? तो जो आपकी बाइनोमियल एक्सपेंशन में मिडिल टर्म है has the greatest binomial coefficient, ठीक है। चलो तो ध्यान रखना सभी। अब इसको तो हटा देते और क्या है। अब देखो क्वेश्चन को सोल्व कैसे करना है। कुछ नहीं, आपसे ए बी सी का रेशियो पूछा है ना, ये रेशियो ही एक तरीके से, तो ए बी सी का रेशियो, तो देखो नाइनटीन सी टेन का मीनिंग फैक्टोरियल नाइनटीन upon factorial ten factorial nine, और बी के लिए फैक्टोरियल ट्वेंटी अपॉन कितना, फैक्टोरियल टेन इंटू फैक्टोरियल टेन, और next thing is factorial twenty one upon factorial eleven factorial ten. तो देखो एक फैक्टोरियल टेन तो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। इसको क्या लिखोगे, ट्वेंटी इंटू फैक्टोरियल नाइनटीन, इसको क्या लिखोगे, ट्वेंटी वन ट्वेंटी फैक्टोरियल नाइनटीन, तो तीनों से फैक्टोरियल नाइनटीन क्या हो गया, कैंसिल। तो ये आ गया वन अपॉन, इधर नाइन है फैक्टोरियल, तो इसको क्या लिखोगे, एक टेन को नाइन इंटू फैक्टोरियल टेन, तो ये फैक्टोरियल टेन कैंसिल, नाइन कैंसिल, तो ये तो वन बाई वन आ गया, ये ट्वेंटी आ गया अपॉन फैक्टोरियल नाइन से फैक्टोरियल नाइन कैंसिल, तो ये टेन आ गया, और इधर क्या आ गया था ट्वेंटी वन ट्वेंटी अपॉन कितना, फैक्टोरियल इलेवन के लिए क्या लिखोगे, इलेवन टेन फैक्टोरियल नाइन, तो ये आ गया इलेवन इंटू टेन। बोलो इसमें किसी को कोई भ्रांति है क्या? कर देते हैं सोल्व इसमें, अब क्या है, आ जाओ सभी इधर सोल्व कर देता हूं मैं आपको। तो देखो ये एलसीएम आ रहा है, टेन करोगे तो एक टेन इधर चला गया, मतलब सिंपल सी बात ये, इसको टेन इंटू इलेवन से मल्टीप्लाई कर दो, किससे, टेन इंटू इलेवन से, तो कितना आ गया बोलो, A ratio B ratio C, ten into eleven क्या आ गया एक सौ दस, रेशो कितना आ गया बोलो, या फिर एक काम करो ना यार, ये एक टेन तो कैंसिल हो गया, हटाओ उसको, ये लो लफड़ा ही खत्म हो गया और सिंपल हो गया। तो ओनली इलेवन से मल्टीप्लाई करना, ओनली किससे मल्टीप्लाई करना बोलो, इलेवन से, तो eleven ratio eleven into two twenty two ratio forty two, ठीक है। तो eleven ratio twenty two ratio forty two, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा देखो, A upon eleven, B upon twenty two, C upon forty, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा फोर। तो बस आपको तो मिडिल टर्म का फॉर्मूला यूज करना था, जिससे क्या फाइंड आउट करते हैं ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट, उसके बाद तो कैलकुलेशन करनी थी, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ 28 देखो सभी क्या कह रहा है, 28 क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है, तो ऐसा क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है। If alpha and beta are the coefficient of x की power 4 and x square respectively in the expansion of this part, then मतलब इसमें x की पावर 4 का कोफिशिएंट तो क्या बोला गया अल्फा, और x स्क्वायर का जो कोफिशिएंट इसको बोला गया बीटा। तो आपको ऑप्शन में ही देखना था कि अल्फा प्लस बीटा या अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू कौन सी करेक्ट होगी। तो चलो कर देते सिंपल क्वेश्चन। ये देखो ढंग से क्या है, ये एज इट इज क्वेश्चन था, x प्लस उसमें x क्यूब माइनस वन था, ठीक है ना, रूट में शायद शायद। ये क्या है, इसमें पावर 6 है तो टोटल टर्म क्या होंगी 7, मतलब अरे ये बताया था ना, ये इसमें a है, ये इसमें b है, तो ये क्या है a माइनस बी। तो इसमें तो टर्म क्या होंगी T one plus T two plus T three plus, ये होंगी ना इसमें प्लस में, और इसमें क्या होंगी टी वन सॉरी प्लस है minus T two plus T three minus T four plus T five minus T six plus T seven. तो देखो ये माइनस वाली टर्म क्या हो जाएंगी इसमें कैंसिल आउट, तो क्या हो जाएगा ट्वाइस ऑफ कितना T one plus T three plus T five plus T seven, बोलो आया ना। तो क्या आ गया ट्वाइस ऑफ टी वन का meaning T zero plus one, तो सिक्स सी जीरो एक्स की power six plus T three का मीनिंग क्या लगोगे सिक्स सी टू दिस की पावर फोर, तो दिस की पावर फोर करने पे क्या आ गया एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, क्योंकि रूट है ना, प्लस ये तो आ गया T one T three, T five का मीनिंग क्या होगा टी फोर प्लस वन, तो सिक्स सी फोर, हाँ इसमें थोड़ी गलती हो चुकी है, सिक्स सी टू था ना, एक सेकंड मैंने गलत लिख दिया इसको, एक मिनट को सॉरी, क्या यार देखो जरा आओ सभी, सिक्स सी टू एक्स की power four into x square minus one, क्योंकि इधर पावर जो आर है यही पावर इस पे लगाते बाद वाले पे, ठीक है। नेक्स्ट क्या जाएगा six C four sorry six C five का meaning T four plus one, तो टी फोर प्लस वन लोगे तो कितना आ गया बोलो बेटा सिक्स सी फोर बाद वाले की पावर फोर, और ये आ गया x square into x square minus one का होल स्क्वायर, और लास्ट इज टी सेवन का मीनिंग सिक्स सी सिक्स और ये एक्स की पावर जीरो, और next is x square minus one की पावर थ्री। ये इसका एक्सपेंशन आ गया। बोलो किसी को डाउट है क्या? टी वन का meaning six C zero x की power six plus T three का meaning six C two x की पावर फोर और बाद वाले के रूट पे स्क्वायर, तो स्क्वायर से रूट हट गया। नेक्स्ट टी फाइव का meaning six C four x square, बाद वाले के रूट की पावर फोर, तो रूट से फोर हटाओगे तो टू आ गया। और लास्ट सिक्स सी सिक्स रूट की पावर सिक्स, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन की पावर आ गया थ्री। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? अब इसमें आपको क्या बोला गया है, एक्स की पावर को फोर का जो कोफिशिएंट है वो तो अल्फा है और एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो क्या है, बीटा। तो चलो अपन इसको सोल्व करते हैं बेटा, ये हटा दे इसमें सब, इसको मैं प्रॉपर लिख देता हूं एक बार। टी वन टी थ्री और ठीक, हाँ क्या लिखना है, एक्स की पावर फोर का कोफिशिएंट और एक्स स्क्वायर का। तो इसको एक बार फर्दर और सोल्व कर दो सभी। तो E equal to twice of six C zero तो वन हो गया ना, x की पावर सिक्स प्लस सिक्स सी टू का वैल्यू क्या होती है, six five by two fifteen, तो फिफ्टीन एक्स की पावर सिक्स माइनस फिफ्टीन एक्स का स्क्वायर, बोलो आए ना, सॉरी फिफ्टीन सी फोर को फिफ्टीन एक्स की पावर फोर से करोगे तो सिक्स और ये आ गया फोर, प्लस इधर देखो सिक्स सी फोर की वैल्यू अगेन सिक्स सी टू के इक्वल, तो ये भी फिफ्टीन आ गया ना, तो क्या हो गया फिफ्टीन एक्स स्क्वायर। ये क्या आ गया फॉर्मूला बोलो, एक्स की पावर फोर प्लस वन, मैंने साथ ही साथ इसको सॉल्व भी कर दिया, और इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर से, तो कितना आ जाएगा प्लस फिफ्टीन एक्स की पावर सिक्स प्लस फिफ्टीन एक्स की पावर फोर, ठीक है, और माइनस सॉरी सॉरी इससे करने पे तो सिक्स आ गया और इसको इससे करने पे टू आएगा, एक सेकेंड कितना आएगा, पावर टू आने वाली है। और दिस पार्ट को दिस पार्ट से करने पे कितना आ गया, फिफ्टीन इंटू टू माइनस के थर्टी एक्स की पावर फोर, ये करेक्ट है। प्लस लास्ट थिंग इज, ये तो वन हो गया ना, इसका क्यूब करो, ए माइनस बी का क्यूब, इसको प्रॉपर लिखना, एक्स की power six minus one plus three a square b, तो कितना जाएगा माइनस थ्री एक्स की power four plus three x square, ये आने वाला है इससे, ठीक है, ये आ गया आपका कंप्लीट एक्सपेंशन। अब इसमें क्या बोला गया था देखो सभी, एक्स फोर का मीनिंग क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स फोर क्या, अल्फा। तो चलो पहले अल्फा की बात करते हैं, कोफिशिएंट तो ट्वाइस ऑफ, अरे टू तो लिखने लिखना है सबको, एक्स फोर का कोफिशिएंट कितना है इसमें, माइनस फिफ्टीन, माइनस थर्टी और माइनस थ्री, तो पंद्रह और तीन अठारह और तीस फोर्टी एट, तो अल्फा आ गया माइनस के टू इंटू फोर्टी एट, मतलब अल्फा आ गया माइनस के नाइनटी सिक्स। सिमिलरली बीटा की बात करोगे आप तो ट्वाइस ऑफ बीटा का मीनिंग क्या था बोलो सभी, coefficient of x square. Beta का मीनिंग क्या, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो चलो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या होगा इस बार, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट किससे मिलेगा, एक तो फिफ्टीन आ गया, एक फिफ्टीन है और एक प्लस का थ्री है, बाकी तो कुछ है नहीं ना एक्स स्क्वायर। तो पंद्रह और तीन अठारह, तो अठारह दूना छत्तीस, तो बीटा क्या आ गया थर्टी सिक्स, तो माइनस के नाइनटी सिक्स और ये थर्टी सिक्स। तो देखो एक बार तो इन दोनों का समेशन बताओ कितना आएगा, ऐड करोगे तो माइनस जीरो सिक्स, और अल्फा में से बीटा जब माइनस करोगे तो माइनस छह और छह बारह एक नौ तीन बारह तेरह। देखना कोई ऑप्शन वेप्शन है क्या इसमें ऐसा, अल्फा प्लस बीटा आ रहा माइनस सिक्सटी और अल्फा प्लस बीटा क्या आ रहा है माइनस सिक्सटी आ रहा है, और नेक्स्ट अल्फा माइनस बीटा कितना आ रहा है माइनस थर्टी टू। तो इसने तो अल्फा प्लस बीटा सिक्सटी बोला है और अल्फा माइनस बीटा माइनस के थर्टी टू, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा बेटा, सेकंड, ठीक है ना। तो सिंपल क्वेश्चन था। हाँ, उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, in the expansion of x upon cos theta plus one upon x sin theta की power sixteen, if L one is the least value of term independent of x when theta pi by eight से पाई फोर। इसका मीनिंग क्या है कि एल वन का मीनिंग क्या है, इसके एक्सपेंशन में x से इंडिपेंडेंट टर्म की लीस्ट वैल्यू है when theta belongs to this part, and L2 is the least value of term independent of x when theta equal to this part. Same meaning L2 का भी, L2 का मीनिंग भी क्या है कि इसके एक्सपेंशन में x से इंडिपेंडेंट टर्म की लीस्ट वैल्यू बतानी है जब थीटा आपका पाई बाय सिक्सटीन से क्या हो pi by eight, then the ratio L two by L one. तो सिंपल क्वेश्चन है, चलो करते हैं इसको सॉल्व। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इसकी लिखनी है इंडिपेंडेंट टर्म। तो जब भी अपन को क्या लिखनी हो इंडिपेंडेंट टर्म, तो सबसे पहले क्या करते हैं इसकी जनरल टर्म लिखोगे T R plus one term. तो देखो बेटा इसकी T R plus one term क्या आने वाली है, T R plus one term क्या होगी, देखो सिक्सटीन सी आर कितना एक्स अपॉन कॉस थीटा की पावर सिक्सटीन माइनस आर. इसको थोड़ा प्रॉपर लिखते हैं इधर, ये थोड़ा लेंथ ही है, देखो इधर लिख देते हैं। टी आर प्लस वन कितना आ गया बोलो, sixteen C R x upon cos theta की पावर सिक्सटीन माइनस आर और one upon x sine theta की पावर आर. इतना आने के बाद मैंने बोला ही था आपको इसको प्रॉपर सिंप्लीफाई करो, x की सारी पावर को एक साथ, तो सिक्सटीन सी आर क्या आ गया one upon cos theta sine, sorry one upon कॉस थीटा की पावर तो कितनी है 16 माइनस are, और 1 अपॉन साइन थीटा की पावर क्या है आर, और x की पावर क्या है देखो इधर तो x की पावर है, x की पावर 16 माइनस आर और इधर है x की पावर माइनस आर, तो अगेन बेस इक्वल तो पावर को ऐड कर सकते हैं, तो ये आ गया x की पावर 16 माइनस टू आर। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि L1 and L2 both are independent term of x, तो x से इंडिपेंडेंट टर्म कब, कब होगी, when this part equal to 0, तो इसे r इक्वल टू क्या आ गया 8। तो इंडिपेंडेंट टर्म ऑफ x के लिए r को क्या पुट करना है 8, तो r को जब आप इसमें 8 पुट करोगे तो लिख सकते हैं अपन term independent of x is क्या टी आर प्लस वन, क्या लेना r को 8 लेना है, तो सीधा 9 हो गया ना ये टी नाइन, इसकी इंडिपेंडेंट टर्म कौन सी है टी नाइन, तो टी नाइन की वैल्यू क्या होगी बोलो सिक्सटीन सी एट, क्या sixteen C eight, sixteen minus eight eight मतलब वन अपॉन कॉस थीटा की पावर एट और again one upon sine theta की पावर एट, तो दोनों की पावर सेम है तो इनके बेस को मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना, तो ये आ गया one upon sine into cos की पावर एट, और साइन इंटू कॉस की पावर एट है तो साइन इंटू कॉस है ना, तो टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो किसका फॉर्मूला बन गया साइन टू थीटा का। बोलो कोई डाउट है कि ये कार्यक्रम मैंने एक साथ कर दिया इसमें, ठीक है ना। चलो अब देखो एल वन की बात की इसने, इसमें कोई डाउट है क्या? टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स की बात की है तो आप सबसे पहले लिखो इसकी जनरल टर्म। उस जनरल टर्म में क्या करो, एक्स की ऑल पावर को एक साथ लिखने के बाद उस पावर को क्या करना है जीरो, तो उससे आर आ गया आपका एट, और आर को जब आप एट पुट करोगे जनरल टर्म के फॉर्मूले में तो आपको टर्म क्या मिलेगी इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, और वो कितनी है sixteen C eight into one upon sine cos की पावर एट। तो वन अपॉन साइन कोस को एक साथ लाने के लिए मैंने क्या किया टू से मल्टीप्लाई डिवाइड, तो आ गया two upon sine two theta की पावर एट। बोलो इसमें किसी को डाउट है क्या? अब देखो अपन को क्या लिखना है L two by L one, तो सीधा मैं पहले एल टू की बात करता हूं। ये लोग इसमें एल टू का मीनिंग क्या है, इस कांस्टेंट टर्म की क्या लेनी है minimum value when theta this part. तो देखो थीटा आपका जब पाई बाय सिक्सटीन से पाई बाई एट है तो टू थीटा कितना आएगा इसमें, इसके अकॉर्डिंग टू थीटा क्या आएगा बोलो सभी, पाई बाई फोर से पाई बाई एट, मतलब पाई बाई एट का मतलब हो गया साढ़े बाईस और ये पैंतालीस डिग्री। टू थीटा जब ट्वेंटी टू एंड हाफ से फोर्टी फाइव डिग्री है तो देखो सभी साइन टू थीटा आपका कितना है ट्वेंटी टू एंड हाफ से फोर्टी फाइव डिग्री। साइन कैसा फंक्शन है दिस इंटरवल में इंक्रीजिंग, क्योंकि जीरो से नाइनटी में साइन थीटा कैसा फंक्शन है इंक्रीजिंग। तो सिंपल सी बात क्या देखो आपको एल टू को लाना है मिनिमम, तो इस जो इंडिपेंडेंट टर्म है इसकी वैल्यू मिनिमम कब होगी, when this part is maximum. जब ये वाला पार्ट आपका क्या होगा मैक्सिमम, तो टी नाइन क्या होगा मिनिमम। भाई सिंपल सी बात क्या है, टू थीटा आपका ट्वेंटी टू एंड हाफ से फोर्टी फाइव डिग्री है, और ट्वेंटी टू एंड फोर्टी फाइव से ट्वेंटी टू एंड हाफ से फोर्टी फाइव के बिटवीन साइन थीटा कैसा फंक्शन है, इंक्रीजिंग। कैसा फंक्शन है बोलो, इंक्रीजिंग। और ये फंक्शन अगर इंक्रीजिंग है और टी नाइन को लाना है आपको मिनिमम, तो साइन टू थीटा को क्या लेना पड़ेगा मैक्सिमम। क्यों? क्योंकि डिनोमीटर में जब मैक्सिमम टर्म होगी तो कंप्लीट पार्ट कैसा बन जाएगा मिनिमम। तो साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, when two theta equal to pi by four. तो इसको जब पाई बाई फोर लोगे तो क्या आ गया वन बाई रूट टू, क्या आ गया बोलो वन बाई रूट टू। तो वन बाई रूट टू तो रूट टू इधर आ गया ना, तो कितना आ गया सिक्सटीन सी एट, टू की पावर एट और रूट टू की पावर एट, तो रूट टू की पावर एट कितना आ गया बोलो सिक्सटीन। तो एक तो आ गया दिस पार्ट, ठीक है ना, समझो ढंग से इसको। सिमिलरली अब एल वन का मीनिंग क्या बोलेगा ये भी देखो सभी। एल वन के लिए क्या करना है, इस बार थीटा कितना है पाई बाई फोर से, सॉरी पाई बाई एट से पाई बाई फोर, तो अगेन टू थीटा की वैल्यू क्या होगी बोलो, पाई बाई फोर से पाई बाई टू, क्या होगी बोलो टू थीटा की वैल्यू। इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे आप तो टू थीटा क्या आ गया पाई बाई फोर से पाई बाई टू। तो अगेन पाई बाई फोर से फोर्टी फाइव से नाइनटी डिग्री के between sine theta increasing function है, तो अगेन इसको मिनिमम लाना है, तो अगेन साइन टू थीटा की कौन सी वैल्यू पुट करोगे मैक्सिमम। तो टू थीटा को जब आप नाइनटी लोगे तो ये वाला पार्ट क्या होगा मैक्सिमम, तो टू थीटा को नाइनटी लेने पे क्या आ गया वन, तो अगेन एल टू एल वन कितना आ गया सिक्सटीन सी एट टू की पावर एट। आपको क्या फाइंड आउट करना था L two ratio L one, तो L two ratio L one करोगे तो ये वाला पार्ट तो कैंसिल आउट हो गया, तो L two ratio L one क्या आ गया सिक्सटीन रेशो वन। सिंपल क्वेश्चन था ये, बोलो किसी को डाउट है क्या? तो देखना इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, सिक्सटीन रेशो वन है ना, फर्स्ट फोर्थ ऑप्शन आ गया इसका, तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका फोर्थ ऑप्शन। ठीक है बेटा, चलो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी, पढ़ो सभी। If the sum of the coefficient of all even power of x in the product of this part into this part, इन दोनों के प्रोडक्ट में आपको क्या फाइंड आउट करना है, if the sum of coefficient of all even power of x, x की जो इवन पावर है उनके कोफिशिएंट का सम गिवन है आपको 61, then n is equal to, simple question, दोनों के मल्टीप्लाई में आपको x की जो इवन पावर है टोटल उनमें उसका क्या लेना है कोफिशिएंट का सम, और उसको किसके इक्वल करना है 61 के इक्विवेलेंट। तो चलो करते हैं इसको अपन सोल्व बेटा। देखो सुनो, तो जो ये प्रोडक्ट गिवन है इसको मैं प्रॉपर फॉर्मेट में लिखता हूं, E इक्वल टू, ये क्या गिवन है देखो एक बात बताओ, ये जो प्रोडक्ट है, sorry one plus x plus x square, इसमें नंबर ऑफ टर्म कितनी है, ये वन है ना, तो two n plus one term है टोटल, कितनी है बोलो, टू एन प्लस वन। और दिस पार्ट में भी नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है बोलो, टू एन प्लस वन। और इसमें दो टाइप की टर्म है, x की पावर जीरो टू फोर सिक्स, ये सारी पावर तो कैसी है इवन, और x, x cube, x five, ये सारी पावर कैसी है और। तो मैं देखो उनको सेपरेट करके लिख रहा हूं उसके अंदर, तो आप जब सेपरेट करके लिखोगे तो देखो क्या आ गया, ई इक्वल टू, समझना carefully, one plus x square plus x four dot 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 x की पावर टू एन प्लस, और ऑड पावर क्या है, x, x cube, x five dot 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 x की पावर कितना, टू एन माइनस वन। ये तो सारी इवन पावर है, तो ये नंबर ऑफ टर्म कितनी है, n plus one, two four two n, तो एन और एक वन, और ये टर्म कितनी है आपकी एन, क्योंकि total term two n plus one है ना। ये तो बात हुई फर्स्ट ब्रैकेट की। सिमिलरली सेकंड ब्रैकेट में क्या है, बस इनके साथ तो प्लस और बाद वालों के साथ क्या माइनस। तो मैं एक काम करता हूं, इसको दोबारा ले देता हूं, इनके साथ तो प्लस ही है ना, तो ये भी टर्म कितनी है एन प्लस वन, और इनके साथ क्या माइनस, और ये टर्म कितनी है बोलो एन। दोबारा नहीं लिखना पड़ेगा मेरे को, इसमें बोलो किसी को डाउट है क्या, दोबारा सुन लो सभी। आपने इस ब्रैकेट में से पहले लिखी x की इवन पावर, तो one plus x square plus x four dot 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 x की पावर टू एन प्लस और टर्म क्या है जिसमें x की पावर क्या और, तो x plus x cube plus x five dot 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 x की पावर टू एन माइनस वन। तो ये टोटल टर्म तो क्या है बेटा एन प्लस वन, और ये टर्म है एन, तो आगे total two n plus one. Similarly जो नेक्स्ट ब्रैकेट है उसमें क्या है, ये तो x की कौन सी पावर है इवन पावर, तो ये तो सारी समेशन वाली, मतलब एज इट इज पावर है, ये समेशन वाली है। और माइनस कॉमन लोगे और पावर में से तो क्या आएगा x प्लस एक्स क्यूब, तो इसमें भी नंबर ऑफ टर्म्स एन है और इसमें नंबर ऑफ टर्म्स क्या है एन प्लस वन। अब आप देखो ढंग से, आपको इन दोनों के मल्टीप्लाई में क्या लेना कॉफिशिएंट। अब एक बात सुन लो, सबसे पहले देखो बेटा सबके आगे वन वन आ रहा है, जो भी x की पावर है उन सबका कॉफिशिएंट क्या है वन है, तो आप किसी को किसी से मल्टीप्लाई करोगे ना तो कॉफिशिएंट तो हमेशा वन ही आना है, सीधी बात है। आपने वन को किसी से करो तो वन कॉफिशिएंट, इसका भी वन। तो अब देखो करना कैसे क्वेश्चन, ये सारी x की इवन पावर है भाई, इसको आप इससे मल्टीप्लाई कर सकते हो, इसको इससे मल्टीप्लाई कर सकते हो, दिस पार्ट को दिस पार्ट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और दिस पार्ट को दिस पार्ट से मल्टीप्लाई। तो इस इवन पावर को x की इवन पावर से मल्टीप्लाई करोगे तो बताओ दोनों का मल्टीप्लाई x की इवन पावर होगी ना। सिमिलरली जब x की ऑड पावर को आप ऑड पावर से मल्टीप्लाई करोगे तो अगेन पावर क्या होंगी इवन है। क्यों? क्योंकि जैसे x cube into x five तो x की पावर एट आ गया। तो और इवन पावर को अगर आप ऑड पावर से मल्टीप्लाई करोगे तो x की पावर कैसी मिलेंगी ऑड, बट अपन को तो ओनली क्या लेना है all even power of x। तो एक बात बताओ, इस वन को इस सबके साथ करोगे तो कितना कोफिशिएंट आ जाएगा, एन प्लस वन। क्यों? क्योंकि वन को वन से करोगे तो वन आ गया, वन को एक्स स्क्वायर से करोगे तो अगेन वन, मतलब वन को करने से आगे total n plus one coefficient होंगे। वन कितनी बार आएगा, एन प्लस वन टाइम। ऐसे ही एक्स स्क्वायर के लिए भी कितनी बार आएगा, एन प्लस वन टाइम, और लास्ट वाले के लिए भी कितना आएगा, एन प्लस वन। तो सिंपल बात ये है, ये total term n plus one है और ये टोटल टर्म कितनी है, एन प्लस वन। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल नंबर ऑफ टर्म क्या होंगी, एन प्लस वन का स्क्वायर, दिस इंटू दिस। तो जितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं उतनी उनके कोफिशिएंट होंगे वन वन वन। तो कितना आ गए, एन प्लस वन का होल स्क्वायर, इवन को इवन से मल्टीप्लाई किया, प्लस माइनस है तो माइनस, अगेन जब ऑड टर्म को x की ऑड पावर को x की ऑड पावर से मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई में क्या होगा, x की पावर क्या होगी, इवन। तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स n है, इसमें भी नंबर ऑफ टर्म्स n है, तो ये कितना जाएगा, एन स्क्वायर। ये गिवन है आपको 61। तो a square minus b square, तो a प्लस बी करने पे तो कितना आ गया, टू एन प्लस वन, और माइनस करने पे तो वन आ गया, तो हटाओ उसको, तो एन कितना आ गया, थर्टी। बोलो कोई डाउट है क्या? तो सिंपल क्वेश्चन था, बस करने का वे आना चाहिए कि करना कैसे क्वेश्चन, ठीक है। तो उसने यही पूछा था कि if the sum of all coefficient of all even power of x in the product of this part is 61 then n equal to, तो इसमें n कितना आ गया, 30। क्या आ गया बेटा, n इक्वल टू 30। चले उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्म, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 31 पढ़ो सभी। द कोफिशिएंट ऑफ x की power 4 in the expansion of 1 plus x plus x square की पावर 10, मतलब दिस पार्ट के एक्सपेंशन में आपको क्या फाइंड आउट करना है, x की पावर 4 का कोफिशिएंट। तो देखो कैसे करोगे बेटा इसको, सिंपल क्वेश्चन है ये। देखो ट्राइनोमियल है, ध्यान रखना, ये अगर बाइनोमियल होता तो मैं क्या करता, सीधा टी आर प्लस वन की टर्म लिखता, T R plus one term का फॉर्मूला लिखो और उसमें x की सारी पावर को किसके इक्वल कर दो, 4 के इक्वल, तो आपको क्या मिल जाता, आर। बट ये ट्राइनोमियल है, तो देखो अब देखो अपने सिलेबस में ट्राइनोमियल नहीं है, बट इस सिंपल क्वेश्चन है, इसको अपन बाइनोमियल से कर सकते हैं, इसलिए दे दिया उन्होंने एग्जाम में, ठीक है। तो देखो कैसे करोगे इसको, तो आप कंसिडर करो फर्स्ट टर्म ए और इसको कंसिडर करो सेकंड टर्म बी। ऐसा क्यों किया गया है, क्योंकि ऐसा करने से x की जो पावर है ना वो सब एक साथ रहेंगी प्लस में। अगर इसमें इसके साथ कर दिया ना वन प्लस एस को ए लेट किया और इसको बी, तो फिर थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा क्वेश्चन। अभी देखना आप, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, E equal to expansion E equal to one plus x plus आपको क्या पूछा गया है, x की पावर फोर का कोफिशिएंट। तो देखो मैं कैसे लिखता हूं, इसका लिखो आप एक्सपेंशन। अभी अब आपको लग रहा होगा यार टोटल इसकी पावर टेन है तो नंबर ऑफ टर्म्स इलेवन, तो इलेवन टर्म्स लिखनी पड़ेंगी ना, बट ऐसा नहीं है इसमें आपको ओनली x की पावर फोर फाइंड आउट करनी है, तो आप उतना ही लिखना जिसमें x की पावर फोर, मैक्सिमम x की पावर फोर क्या हो प्रेजेंट। तो देखो इधर आओ, टेन सी जीरो प्लस ये तो वन है ना, टेन सी वन एक्स का meaning x plus x square plus next is ten C two कितना x plus x square की power two plus ten C three x plus x square की power three plus ten C four x plus x square की पावर फोर प्लस, अब इतना ही क्यों लिखा है मैंने, देखो आप इसमें से x कॉमन लोगे तो बाहर आएगा x की पावर फोर, तो ब्रैकेट में से क्या लेंगे कांस्टेंट टर्म, और इधर लिखोगे तो क्या आएगा ten C five x plus x की पावर फाइव, तो x की पावर फाइव बाहर कॉमन आ गया, मतलब इसमें तो x की मिनिमम पावर ही फाइव है, बट आपको तो क्या फाइंड आउट करना है x की पावर फोर का, तो उसका यूज ही नहीं आगे वाली टर्म का, ठीक है। तो इसलिए आपको ओनली स्टार्टिंग की क्या लिखनी है, फिफ्थ टर्म। तो देखो अब क्या करना है, एक्स फोर का कोएफिशिएंट चाहिए तो ये कांस्टेंट है, इसमें मैक्सिमम एक्स स्क्वायर है तो ये भी कोई यूजफुल नहीं है आपका। हाँ इसकी जब स्क्वायरिंग करोगे तो हाँ इससे मिलने वाला आपको x की पावर फोर का कोएफिशिएंट। तो चलो मैं इसकी स्क्वायरिंग कर ही देता हूँ ना इधर, प्लस टेन सी टू कितना जाएगा, x four plus x square plus two x cube plus ten C three a plus b का क्यूब। आप ए प्लस बी का क्यूब भी कर सकते हो, या फिर एक काम करो और सिंपल करना हो तो देखो क्या करना चाहिए, सिंपल मेथड, इसमें से एक एक्स कॉमन लोगे तो क्या आ गया एक्स क्यूब, और ये आ गया वन प्लस एक्स की पावर थ्री, बोलो आया ना। तो जब ये क्यूब आ रहा है तो इसमें से किसका लोगे, एक्स की पावर वन का, तो कितना जाएगा वो थ्री सी वन, कितना जाएगा बोलो थ्री सी वन। सिमिलरली इधर क्या लिखोगे टेन सी फोर एक्स की पावर फोर, एक्स कॉमन लेने पे, और ये आ गया अगेन वन प्लस एक्स की पावर फोर। तो जब इधर एक्स की पावर फोर है तो इस ब्रैकेट में से किसका कोएफिशिएंट लोगे, जीरो का, जब भी तो एक्स की पावर फोर इंटू एक्स की पावर जीरो एक्स की पावर फोर होगा ना, क्योंकि आपको क्या फाइंड आउट करना है एक्स की पावर फोर का कोएफिशिएंट। तो इधर कांस्टेंट टर्म क्या होगी फोर सी जीरो। देखो कितना सिंपल हो गया। तो अपन लिख देते हैं अब कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर इक्वल टू, ये वाली टर्म तो आप दोबारा लिख देना ई इक्वल टू में। बोलो किसी को डाउट है क्या, करें सॉल्व। इन दोनों में कुछ नहीं मिला आपको। इधर x की पावर फोर का कोएफिशिएंट क्या है टेन सी टू, सब कुछ प्लस में है। इधर x की पावर फोर के लिए देखो क्या करोगे, टेन सी थ्री लिखना ही लिखना है अपन को, ये टेन सी थ्री आ गया, ये एक्स क्यूब है तो इसके एक्सपेंशन में से क्या लोगे, x का, तो x का कितना आएगा थ्री सी वन, कितना आएगा बेटा थ्री सी वन प्लस इसमें देखो x की पावर फोर है तो कांस्टेंट टर्म क्या होगी फोर सी जीरो वन, तो ओनली आ गया टेन सी फोर। तो ये इस कंप्लीट पार्ट में आ गया x की पावर फोर का कोफिशिएंट। अब चलो उसको करते हैं सॉल्व। हाँ भाई टेन सी टू की वैल्यू क्या होगी, ten into nine into two, ten upon two five, तो nine into five forty five आ गया, तो क्या आ गया forty five plus three C one का मीनिंग थ्री। हाँ भाई टेन सी थ्री की वैल्यू देखो क्या होती है, अलग से सॉल्व कर देते हैं इसको। तो factorial ten factorial three factorial seven, तो कितना आ गया ten nine eight six, six से कैंसिल करोगे तो चार बार चला गया और ये तो वन ट्वेंटी आ गया। कितना आ गया बोलो, सिक्स को थ्री से कैंसिल तो थ्री और ये टू और फोर, तो चार तीन बारह, एक सौ बीस आ गया। कितना आ गया वन, हाँ ये वन ट्वेंटी को थ्री से करोगे तो one twenty into three, three sixty, सीधा लिख दो तीन सौ साठ प्लस, हाँ ये कितना है टेन सी फोर। हाँ भाई टेन सी फोर की वैल्यू क्या होती है इसको भी देख लो और क्या है, तो factorial ten upon factorial four factorial six, तो सीधा लिख देता हूं मैं इसको, कितना जाएगा देखो टेन नाइन एट सेवन चौबीस फैक्टोरियल फोर, तो तीन बार चला गया, ये तीन बार इक्कीस, दो सौ दस आ गया, कितना आ गया टू टेन आ गया। करो उनको सबको ऐड, तो देखो थ्री सिक्सटी में फोर्टी फाइव ऐड करोगे तो क्या आ गया चार सौ पांच प्लस दो सौ दस, सही है क्या, तो कितना आ गया फाइव वन सिक्स, छह सौ पंद्रह। तो x की पावर फोर का कोएफिशिएंट कितना है इसमें सिक्स वन फाइव, ठीक है। चलो तो सिंपल क्वेश्चन था, बट करना इसको ऐसे था क्योंकि ये क्वेश्चन किसका ट्राइनोमियल का। अब इसका एक फॉर्मूला भी है बट उस फॉर्मूले से तो लेंथ ही पड़ेगा वो, ये ज्यादा सिंपल है मेरे अकॉर्डिंग। उसके बाद देखो थर्टी टू क्वेश्चन है, देखो सी आर का मीनिंग बोला है इसने ट्वेंटी फाइव सी आर, मतलब ये जो प्रीफिक्स है इसका क्या लेना है ट्वेंटी फाइव लेना है, बस ध्यान रखना इस बात को। एंड सी जीरो मतलब twenty five C zero, five dot twenty five C one, nine dot twenty five C two dot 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 one zero one, twenty five C twenty five, ये वैल्यू गिवन है टू की power twenty five into K, then K equal to. तो अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे ट्राई करना है, अच्छा क्वेश्चन है। अब इसके भी वही दो मेथड हैं, या तो आप इसको समेशन से सॉल्व कर सकते हो या डिफरेंशिएशन से कर सकते हो। क्यों? क्योंकि बाइनोमियल कोएफिशिएंट के समेशन में कौन आ रहा है, इनके कोएफिशिएंट के मल्टीप्लाई में आ रहा है कुछ कांस्टेंट टर्म। तो जब भी कांस्टेंट टर्म मल्टीप्लाई में हो समेशन या सब्ट्रैक्शन के साथ, तो आप डिफरेंशिएशन से करोगे, और डिनोमिनेटर में हो तो किससे करते हैं, इंटीग्रेशन से।
अब देखो ये 159 आ रहा है, क्या आ रहा है? 159, 159 कोफिशिएंट। तो 159 देखो किसमें, एपी में है ना, किसमें? एपी में। तो एपी में है तो इसकी जनरल टर्म देखो क्या लिखोगे, दोनों मेथड है मैं बताता हूं आपको। Sigma R equal to zero, ये तो लिखना ही लिखना है आपको, ट्वेंटी फाइव सी आर, चलो अभी लिख देते हैं ट्वेंटी फाइव सी आर। और ये क्या लिखोगे, 1 लाने के लिए मेरे हिसाब से आना चाहिए फोर आर प्लस वन, क्या आना चाहिए बोलो, फोर आर प्लस वन। क्यों? क्योंकि आर को जीरो लोगे तो twenty five C zero, one लेने पे twenty five dot twenty five C one, बोलो हाँ है ना। और आर की मैक्सिमम वैल्यू क्या लेनी है, ट्वेंटी फाइव, क्योंकि मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव पुट करोगे तो एक सौ एक ट्वेंटी फाइव सी ट्वेंटी फाइव। कर दो सोल्व, सिंपल। क्या करना है देखो, सिग्मा अलग अलग कर दो दोनों पे, तो four R dot this part कितना आ गया, फोर तो कांस्टेंट है ना, sigma R equal to zero से ट्वेंटी फाइव कितना, ट्वेंटी फाइव सी आर, और इंटू में आर लगाना है, प्लस सिग्मा आर जीरो से ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव सी आर, बोलो हाँ है ना। देखो ये तो सीधा हो गया ना, twenty five C zero plus twenty five C one dot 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 twenty five C twenty five, जैसे टू की पावर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। चलो इसको सोल्व करते हैं अपन। ये अभी थोड़ी देर पहले आया था फॉर्मूला, कौन सा, R dot N C R. R dot N C R को क्या लिखते हैं, N dot N minus one C R minus one. तो अब इसकी लिमिट कहां से स्टार्ट कर देना, वन से, ठीक है। और प्लस ये तो कितना आ गया था बोलो, टू की पावर ट्वेंटी फाइव, और इतना आने के बाद देखो ये क्या आ गया, पच्चीस इंटू चार तो हंड्रेड हो गया, बोलो यस और नो। और ब्रैकेट में अब देख लो जल्दी से, ट्वेंटी फोर, वन लेने पे C zero, C one, C two, twenty four, C twenty four, this is two की पावर ट्वेंटी फोर प्लस टू की पावर ट्वेंटी फाइव। तो जब आप इसमें देखो, इसको एक काम करना कि फिफ्टी हंड्रेड में से टू इसके साथ ले जाना, तो कितना जाएगा, फिफ्टी इंटू टू की पावर ट्वेंटी फाइव। क्यों? क्योंकि अपन को टू की पावर ट्वेंटी फाइव इसमें कॉमन भी लेना था। तो जब आप इसमें टू की पावर ट्वेंटी फाइव बेटा कॉमन लोगे तो क्या आएगा, फिफ्टी वन इंटू टू की पावर ट्वेंटी फाइव। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फाइव कॉमन लेने पर आ गया fifty plus one is fifty one. तो उसने क्या पूछा है, देन के इक्वल टू, तो क्या आंसर आ गया फिफ्टी वन। बोलो हो गया, सिंपल मेथड है। सबसे पहले लिखो सिग्मा, और सिग्मा लिखने के बाद उसके अंदर जो वेरिएबल है एनसीआर के अलावा जो भी वेरिएबल आ रहा है आर, उसको पहले एलिमिनेट करोगे using formula R dot NCR से। यही फॉर्मूला है आर डॉट एनसीआर। हाँ, डिनोमिनेटर में तो एक अगला फॉर्मूला और है एनसीआर अपॉन आर का, उसको यूज कर सकते हो आप, ठीक है। तो एक तो मेथड ये और ये सिंपल मेथड है, इसमें ज्यादा कुछ करना नहीं था। अब एक दूसरा मेथड क्या है वो मैं आपको ओनली समझा देता हूं, करना कैसे वो देखना आप।
आपको वन फाइव नाइन लाना है ना, तो देखो एक काम कर सकते हो उसमें, आपने अगर ये लिखा, समझ लो अच्छा क्वेश्चन है कि वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी फाइव का लिख दो एक्सपेंशन, तो क्या आएगा इससे twenty five C zero plus twenty five C one x, ये सेकेंड मेथड है इसको करने का, this part plus twenty five C two x square. अब एक बात खुद बताओ भाई, ट्वेंटी फाइव सी वन के साथ तो फाइव लाना है, तो उसको एक्स फोर से आप सोचोगे नहीं यार एक्स फोर से मल्टीप्लाई कर दो, एक्स फोर से करोगे तो उसके साथ फोर आ गया ना डिफरेंशिएशन पे, बट इसके साथ तो वन लाना है मेरे को, तो ये कभी नहीं हो सकता इससे सॉल्व। तो देखो इसमें क्या करना है, यही मेन था इसमें बेटा, आपको लिखना पड़ेगा वन प्लस एक्स, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी फाइव का एक्सपेंशन। तो देखो इससे क्या आएगा, C zero plus C one x की power four plus C two x की power eight plus C three x की पावर ट्वेल्व और लास्ट टर्म कितना, सी ट्वेंटी फाइव एक्स की पावर हंड्रेड। बोलो हाँ है ना। और अब देखो इसके बाद इसको जब आप एक्स से मल्टीप्लाई करोगे बोथ साइड, तो सी जीरो एक्स, तो सी जीरो आ गया differentiation, C one x five, five dot C one x four, nine तो आ गया मल्टीप्लाई नाइन, और हंड्रेड एंड वन तो आ गया हंड्रेड एंड वन मल्टीप्लाई में, ठीक है। ये इसका एक्सपेंशन लिखना है, ठीक है, तो कर देना इसके बाद तो सिंपल है, एक्स से मल्टीप्लाई करो, फिर उसके बाद डिफरेंशिएट करो विद रेस्पेक्ट टू एक्स, और बहुत साइड पुट करोगे एक्स को वन। बोलो किसी को डाउट है क्या? तो इसी के साथ ये सारे क्वेश्चन खत्म होते हैं। Thank you बेटा।